हेलो स्टूडेंट्स, मैं रवि रंजन आप लोगों का स्वागत करता हूं Magnet Brains Hindi में, जो आपको प्रोवाइड करता है छठी से बारहवीं कक्षा तक के सभी विषयों के कंप्लीट वीडियो कोर्स, और वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। ऐसा नहीं कि भाई एक चैप्टर या दो चैप्टर फ्री, आपको पूरा कंप्लीट कोर्स यहाँ फ्री मिलेगा, बिल्कुल अरेंज फॉर्म में, बिल्कुल सिस्टमैटिक तरीके से। तो करें सेशन को स्टार्ट, तो करते हैं इसमें। तो यहाँ पर हम पढ़ने वाले हैं आज दो चरों वाले रैखिक समीकरण, जो कि कक्षा नौवीं का पार्ट चार है, और इसका करेंगे कंप्लीट चैप्टर रिवीजन। यानी कि आज के इस सेशन में पूरे चैप्टर को बिल्कुल ही रिवाइज कर डालेंगे, जिसमें हम इसके सारे कॉन्सेप्ट, यानी जितने भी फॉर्मुलेज होते हैं इसके, या फिर इस चैप्टर के बारे में इस टॉपिक में कौन कौन से रूल रेगुलेशन लगनी है, सबको बिल्कुल डिस्कस करेंगे, बिल्कुल कहते हैं ना बेसिक से लेकर एडवांस लेवल तक। और उसके बाद हम करेंगे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की प्रैक्टिस यहाँ पे, जिससे कि ये पूरा चैप्टर यहाँ पर कंप्लीट हो जाएगा। यानी अगर मान लो कि आपका, मान लो कल ही एग्जाम है, आप चाहते हो कि भाई आज आ, कोई एक ऐसी वीडियो मिल जाए जिसमें पूरा चैप्टर कवर हो जाए, तो भाई ये वीडियो बिल्कुल आपके लिए है। बस ये एक वीडियो देखिए और इसमें ये पूरा चैप्टर खत, खत्म, ठीक है, कहते हैं ना खलास, बिल्कुल। तो उस तरह से खलास हो जाएगा। और यहाँ से इस चैप्टर से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन आ जाए, हर क्वेश्चन बिल्कुल चुटकियों में करोगे आप। तो करें सेशन को स्टार्ट, तो करते हैं सेशन को स्टार्ट और देखते हैं भाई आज के चैप्टर में क्या क्या पढ़ने वाले हैं। तो यहाँ पर हमारे पास सबसे पहले हम देख रहे हैं परिचय यानी इंट्रोडक्शन। भाई इस चैप्टर में क्या क्या चीज़ें उसका इंट्रोडक्शन देखेंगे। तो यहाँ की बात करें तो इसमें हमें टॉपिक क्या क्या पढ़ने हैं, तो सबसे पहले हम पढ़ेंगे दो चरों वाले रैखिक समीकरण की भूमिका, यानी फर्स्ट ऑफ ऑल सबसे पहले जानेंगे जो चैप्टर का नाम है दो चरों वाला रैखिक समीकरण, इसकी भूमिका क्या है, इसका मतलब क्या है। पहले तो सबसे पहले टॉपिक का मीनिंग देखेंगे, डन। उसके बाद आएंगे भाई रैखिक समीकरण का हल क्या होता है, कोई भी जो रैखिक समीकरण होती है उसके हल कैसे निकाले जाते हैं, उसका सॉल्यूशन कैसे निकाला जाता है, भाई वो चीज़ देखेंगे। उसके बाद नेक्स्ट हमारे पास है दो चरों वाले रैखिक समीकरण का आलेख, यानी इसका आलेख कैसे खींचा जाएगा, यानी इसके ग्राफ जो बनाते हैं वो किस तरीके से बनाए जाते हैं, उसमें क्या क्या चीज़ें हमें ध्यान रखनी होती है, उस चीज़ों को देखेंगे। चलो भाई उसके बाद नेक्स्ट है हमारे पास एक्स अक्ष और वाई अक्ष के समांतर रेखाओं के समीकरण, यानी कोई भी समीकरण अगर एक्स के सम, एक्स अक्ष के समांतर है या फिर वाई अक्ष के समांतर है तो उसके समीकरण क्या होंगे, वो किस कंडीशन से देखे जाते हैं, उस चीज़ को डिस्कस करने वाले हैं। तो ये मेनली चार टॉपिक्स हैं जो आज हम पढ़ने वाले हैं, जो कि इस पूरे चैप्टर को कवर करता है। डन। तो भाई करते हैं सेशन को स्टार्ट और देखते हैं कैसे होगा। तो यहां पर सबसे पहला टॉपिक जो था हमारे पास दो चरों वाले रैखिक समीकरण की भूमिका, जो कि है introduction of linear equation in two variable, ये चीज है हमारे पास। तो भाई इसमें हम देखने वाले हैं सबसे पहले इसका मतलब, यानी सबसे पहले इसने कहा है दो चर, भाई दो चर, तो दो चर में क्या है, पहले चर पता होना चाहिए। तो पहले भाई मुद्दा यह है कि चर क्या होता है, भाई चर क्या होता है, तो चर का मतलब यह होता है कि ऐसा मान जिस जो कि बदलता रहे, जो कि बदलता रहे। जैसे कि बात करें हमारे पास x है, y है, z है, तो ये सारे क्या हैं, तो ये जब भी किसी समीकरण में आते हैं तो इसका मान हम कुछ भी रख देते हैं। X का मान दो हो गया, चार हो गया, दस हो गया, तो यहाँ पर क्या हो गया, तो x का मान बदलता जा रहा है, यानी कि चर है। और चर की बात करें, चर नॉर्मली देखते हो ना, गाय चरती चली जाती है, तो चरती हुई एक जगह आती है क्या, चरते चरते चली जाती है, मतलब उसका अपने स्थान बदलती रहती है। तो फिलहाल वही चीज़ है। यहाँ पर क्या है, तो यहाँ पर किस कोई भी ऐसा मान जो बदलता रहता है उसे चर कहा जाता है। तो यहाँ पर हम चर की बात कर रहे हैं, तो इससे भी रिलेट कर सकते हो, बाकी आपकी मर्जी, आप जैसे रिलेट करो। बस मेन बेसिक मुद्दा आपको पता होना चाहिए कि चर होता है जिसकी मान बदलते रहते हैं। डन, चलो ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट आता है अचर। उसके बाद आ गया हमारे पास अचर। अब अचर का मतलब दिख रहा है भाई अचर मतलब जो नहीं चरेगा, मतलब कि जो नहीं बदलेगा, जो बिल्कुल फिक्स रहेगा, उसे अचर कहा जाता है। ये चर का भाई अचर है, इसे आपको पता होना चाहिए। और इस मान की बात करें तो जैसे कि दो है, अब ये दो पहले समीकरण में दो लिखा हो, चाहे किसी और क्वेश्चन में दो लिखा हो, चाहे किसी थर्ड क्वेश्चन में दो लिखा हो, कहीं भी दो लिखा हो, दो का मान तो दो ही रहेगा, वो तो नहीं बदलेगा। लेकिन x का मान कहीं तो हर जगह अलग अलग वेरी करता है, बदलता है वो, ठीक है भाई। X का मान तो बदलता है, जो चर है, जो वेरिएबल्स हैं, इसे वेरिएबल्स भी कहते हैं, तो ये क्या होता है, ये वेरी करता है, बदलता रहता है हर जगह। लेकिन ये दो क्या कहीं बदलेगा, तो ये दो तो नहीं बदलेगा, हर जगह दो का मान दो ही होता है, उससे बदलाव नहीं होगा। और वही चीज़ यहाँ पर दो की जगह मैं आठ लिख दूँ, माइनस दस लिख दूँ, ये चीज़ हो गई, ठीक है। और नॉर्मली तुम्हें बताऊं कुछ इसके कैरेक्टर्स भी होते हैं जो कि ए बी सी डी के तौर पर लिखा जाता है, उसको भी हम मोस्टली हम हमेशा अचर ही मानते हैं। तो वो क्या होता है, तो भाई A B C, A B C अगर कहीं लिखा लिखा मिल जाए तो ये भी आप उसको अचर ही मान लेना, ठीक है। और ये चर तब होता है, ये भी चर हो सकता है, लेकिन वो तब होगा जब स्पेशली इसको कहा जाए कि ए को चर माना गया है, ऐसा कहा जाए तब उसको चर मानना। अदरवाइज ए बी सी भी अचर होता है, क्योंकि जो भी आपके समीकरण दिखती है वो कुछ इस फॉर्म में दिखती है, ए एक्स प्लस में बी वाई बराबर में सी। तो यहाँ पर एक्स वाई तो चर है, लेकिन ए बी सी जो है वो अचर होता है, ठीक है। ऐसा इसका फॉर्मेट बनाया हुआ है। डन, ठीक है। वैसे बेसिक जो नॉलेज है वो क्या है कि भाई अचर वह संख्या होती है जिसमें कोई बदलाव नहीं होता, जो फिक्स वैल्यू होती है उसे अचर कहा जाता है, और जिसका मान बदलता रहता है उसे चर कहा जाता है। डन, चलो ठीक है, ये चीज हो गया हमारे पास। अब इसके बाद क्वेश्चन में क्या कहा था, तो सबसे पहले कहा था दो चरों, तो हम तो चर को समझ चुके हैं कि चर क्या होता है, चर को हम समझ चुके हैं भाई, भाई चर, अब तो चर में कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। उसके बाद है भाई दो चर वाले रैखिक समीकरण। रैखिक क्या होता है, तो रैखिक का मतलब होता है एक, जिसकी घात एक होती है उसे रैखिक कहा जाता है। यानी पहले कहा दो चर, मतलब एक मैंने एक्स लिखा और एक मैंने वाई लिखा, ठीक है। उसके बाद इसने कहा रैखिक समीकरण, यानी इसको अगर मैंने जोड़ दिया और इसकी घात एक कर दें तो जुड़े घटे कुछ भी हो जाए कोई दिक्कत नहीं, लेकिन इनकी घात एक होनी चाहिए। अगर इनकी घात एक है तो ये रैखिक होगा, ठीक है। और समीकरण का मतलब क्या होता है, देखो हम मुद्दे पे पहुंच चुके हैं, चर हमें पता चल गया है, रैखिक हमें पता चल गया है, और समीकरण का मतलब होता है जिसमें जिसमें समानता का आभास हो उसे समीकरण कहा जाता है। और समानता मतलब जिसके बराबर में कुछ हो, तो बराबर में मान लो मैंने सी लिख दिया, ठीक है, तो ये क्या हो गया, ये एक समीकरण बन गई। यानी जिसमें भी अगर बराबर आपको दिख जाए तो बराबर का मतलब वो समीकरण बन जाएगा, समानता का आभास हो रहा है मतलब वो समीकरण बन गया। डन, चलो ठीक है। अब इसका एक व्यापक रूप लिखते हैं तो ए एक्स और बी वाई बराबर में सी लिख दिया, भाई ये हो गया। ये आपका दो चर वाला और रैखिक समीकरण हो गया। और रैखिक क्यों है, क्योंकि भाई इनकी घात एक है, ठीक है, इसलिए रैखिक समीकरण हो गया। तो यही क्या चाहिए था हमें कि भाई दो चर वाले रैखिक समीकरण, तो ये हमारा बन चुका है। डन। तो अब आपका पूरा कॉन्सेप्ट यहां पर क्लियर हो चुका है कि ये जो हमारा टॉपिक है वो किस बारे में बात कर रहा है। तो इस टॉपिक में हमारे पास है दो चर यानी एक्स और वाई, और रैखिक समीकरण मतलब घात एक है, यानी इस पूरे चैप्टर में कहीं भी आपको स्क्वायर नहीं मिलेगा, हर जगह एक्स की घात एक ही मिलेगी। स्क्वायर दो पावर जो घात दो होती है, तीन होती है, चार होती है, ये सब आपको नहीं मिलने वाले। ओके, चलो भाई ये चीज़ यहाँ पर कंप्लीट होती है। ये हमने इसके सबसे बेसिक चीज़ों को समझा है। उसके बाद चलते हैं नेक्स्ट पर। नेक्स्ट क्या है हमारे पास, अगला हमारे पास है रैखिक समीकरण का हल, मतलब सॉल्यूशन ऑफ linear इक्वेशन। जो आपका रैखिक समीकरण है उसके सॉल्यूशंस कैसे होते हैं, उनका हल कैसे निकाला जाता है। अब हल की बात की जाए तो जैसे कि मैंने लिख दिया भाई x प्लस में दो वाई बराबर में चार लिख दिया, भाई ये लिख दिया हमने, ये भी तो एक रैखिक समीकरण है क्योंकि इसकी घात एक है, इसकी घात एक है, ये दो चर है, दो चर वाला रैखिक समीकरण है, ठीक है। अब क्वेश्चन में कहा गया इसके हल बताइए। अब हल की बात करें तो क्या होगा, तो हल में क्या होता है, हल का मतलब यह है कि x और y का वह मान जिस पर यह समीकरण संतुष्ट कर जाए उसे हम कहते हैं इस समीकरण का हल। डन। भाई दोबारा बोल रहा हूं, x और y का वह मान जिस पर यह समीकरण संतुष्ट कर जाए उसे कहते हैं x समीकरण का हल। अब वो कैसे निकाला जाएगा, तो हम क्या करते हैं इसमें कोई भी मान रख देते हैं अपनी तरफ से। जैसे कि मैंने y का मान जीरो रख दिया, अगर मैं y को जीरो रखता हूं, ठीक है, अगर y को जीरो रखूं तो x क्या आएगा, x तो x आएगा, ये तो पूरा जीरो हो गया और बराबर में चार आ गया। यानी कि अगर मैंने y को जीरो रखा तो x का मान चार आ गया, यानी इसका जो हल आ गया वो चार और जीरो आ गया, ठीक है। तो अब बोलोगे सर क्या ये एक ही हल हो सकता है, मतलब ये रैखिक समीकरण इसका एक ही हल होगा कि और भी बहुत सारे हल होंगे? तो इसमें आपको मैं बता दूं कि जब भी कोई रैखिक समीकरण होता है उसके हल की बात की जाए तो उसके अनंत हल होते हैं। अनंत हल मतलब जितने मर्जी उतने हल निकल सकते हैं। और वो कैसे निकलेंगे, तो आपने अभी जीरो रखा, आप कुछ और रख लो ना, आप जो रखोगे उस पर अलग आंसर आएगा। जैसे कि मैंने मान लो मैंने जीरो की जगह एक रख दिया, तो भाई अगर मैंने y का मान एक रखा है तो x प्लस में दो गुने में एक बराबर में चार आएगा। भाई y की जगह एक रखा है यहाँ पे, अब दो एकम दो है उस साइड जाके घट जाएगा, यानी x का मान हम क्या कह सकते हैं, तो भाई ये आ जाएगा चार माइनस दो हो जाएगा और इसे कहा जाता है दो।
भाई x का मान दो आ गया, भाई x का मान दो आ गया, यानी हम यहां पर देख पा रहे हैं कि अगर हमने दो रखा, दो x है तो y एक होगा, यहाँ पे देख लिया। अब वैसे ही अगर मैं यहाँ पर y की जगह दो रखूं तो दो दूनी चार आएगा, उधर जाके घट जाएगा, यानी जीरो आएगा, यानी हम कह सकते हैं y दो है तो x जीरो होगा भाई, यानी कि मैं अगर कहूं तो ये जीरो और दो ये भी आ रहा है। इस तरह से बहुत सारे इसके हल निकल सकते हैं, बहुत सारे इसके हल निकल सकते हैं। और हल का मतलब मैं दोबारा बताता हूं, x और y का वह मान जिस पर यह समीकरण पूरी संतुष्ट होती है, आप इसको रख के देख लो, ये संतुष्ट हो जाएगा। कैसे संतुष्ट हो जाएगा? जैसे कि मैं x का मान चार और y का मान जीरो रखता हूं तो भाई x का मान चार रखा और y का मान जीरो रखा तो जीरो हो गया बराबर चार, क्या ये बराबर आ रहा है? तो भाई बिल्कुल आ रहा है। अगर मैं वही दो और एक को रखता हूं तो x का मान रखा दो और y का मान रखा एक, एक मतलब दो गुने में एक हो जाएगा, तो ये कितना आ रहा है? क्या चार के बराबर आ रहा है? चार के बराबर आ रहा है, तो ये बिल्कुल आ रहा है, मतलब ये भी है। इसकी बात करें तो x का मान जीरो रखा और इसका मान दो रखा, क्या ये चार के बराबर आ रहा है? तो ये बिल्कुल आ रहा है, यानी यहाँ पर ये तीनों इस समीकरण के हल हैं। तो अब आपको कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए कि भाई कोई भी रैखिक जो समीकरण होता है उसके हल कैसे निकाले जाए और हल होता क्या है, अब तो कोई डाउट नहीं है। चलो भाई ठीक है, अब आते हैं नेक्स्ट पे और अगला देखते हुए अगला क्या है। हाँ जी, अगले की बात करते हैं तो इसमें लिखा हुआ है दो चरों वाले रैखिक समीकरण का आलेख खींचना है। भाई आलेख कैसे खींचा जाता है? अब आलेख की बात करें, आलेख में चीजें होती क्या क्या है, तो आलेख की बात की जाए तो यहां पर मैं कहूंगा सबसे पहले ये होता है एक्स अक्ष और ये होता है वाई अक्ष। भाई ये दो अक्ष होते हैं आपके भाई, जिसमें कि हम इसे x कहते हैं और ये x डैश हो जाता है, ये y हो जाता है और ये y डैश हो जाता है। इसमें हम कहते हैं क्या भाई, ये आ रहा है भाई एक दो तीन और चार है। इसकी बात करें तो भाई एक दो तीन और चार है। इधर देखा जाए तो भाई माइनस एक माइनस दो माइनस तीन और माइनस चार है। इधर भी हमारा माइनस एक माइनस दो माइनस तीन और माइनस चार है। भाई ये चीज हो गया हमारे पास, डन। तो हमने यहां पर देख लिया भाई क्या चीज हो गया भाई, ये हमारा x जो होता है राइट साइड में प्लस होता है, लेफ्ट साइड में माइनस होता है। Y जो होता है वो ऊपर प्लस होता है और नीचे माइनस होता है। और यहां पर इसको देखा जाए तो ये ओरिजिन है, मतलब जीरो जीरो है, ठीक है। ये क्या है, ओरिजिन मतलब जीरो जीरो, यानी मूल बिंदु जिसे कहते हैं। भाई इसमें x भी जीरो है यहाँ पर और y भी जीरो है। ये तो हमारे हो गए निर्देशांक, ठीक है। अब इसमें हम कोई भी जो रैखिक समीकरण का आलेख कैसे खींचते हैं वो चीज हमें देखनी है, ठीक है। अब आलेख कैसे खींचा जाए, एक छोटा सा एग्जांपल लेते हैं, उसके अकॉर्डिंग आलेख खिंच जाएगा। अब यहां पर मैंने लिख दिया क्या कि भाई x प्लस में दो वाई, जो अभी लिखा ही था वही चीज लिख देते हैं, कोई दिक्कत नहीं, बराबर में चार कर दिया, ठीक है। अब भाई इससे हमने अभी जो बनाए थे, इसके जो सॉल्यूशन बनाए थे, पहले x का मान y का मान जीरो रखा था। देखो y का मान इसमें अभी थोड़ी देर पहले ही निकाला, आप पीछे क्या कहते हैं, पीछे थोड़ा सा वीडियो करके आप देख सकते हो, जिसके तीन हमने सॉल्यूशन निकाले थे। पहले हमने निकाला था भाई y को जीरो रखा था तो x हमारा चार आ गया था, ठीक है। दूसरा हमने y को एक रखा था तो x हमारा दो आ गया था, और तीसरा हमने y को दो रखा था तो x जीरो आ गया था। भाई ये तीन पॉइंट्स आ गए थे, ठीक है। और आपको ऐसे पॉइंट मत लिखना, आप लिख लेना इस तरीके से पॉइंट, इस तरीके से ये बॉक्स आ गया आपके पास, ये x और y आ गया। भाई जैसे देख सकते हो x हमेशा याद, हमेशा एक चीज याद रखना बिल्कुल हमेशा कि पहला x होता है और दूसरा y होता है, इसमें सब में पहला x है और दूसरा y है। डन। भाई x वाला चार है तो चार लिखा, y जीरो है जीरो, x दो और ये एक और x जीरो और ये दो, ये तीन मूल बिंदु, तीन बिंदु आ चुके हैं, ठीक है, जो कि इस रेखा के क्या हैं, आपके हल हैं। भाई ये जो रैखिक समीकरण इसके ये तीन हल है। क्वेश्चन में ये था हमारे पास, मतलब हम हम यहाँ कॉन्सेप्ट पढ़ने वाले हैं कि भाई जो दो चर वाला रैखिक समीकरण होता है उसका आलेख कैसे खींचते हैं। तो आलेख खींचने के लिए सबसे पहले इसके तो हल निकालो, कितने, कम से कम दो, और आप चाहते हो कि बिल्कुल ही करेक्ट हमारा आंसर आए तो भाई तीन, तीन लाओगे तो भाई बिल्कुल करेक्ट आएगा, गलती के चांस ही नहीं होंगे। ओके, और वो कैसे, तो यहाँ देखिए भाई यहाँ पर क्या है, जैसे x चार और y जीरो है, यानी हमने देखा x तो चार पर गया और y पे कितना गया जीरो, मतलब y पे ऊपर चला ही नहीं है। भाई y तो जीरो यहीं पर है, ऊपर चलते y बढ़ेगा, नीचे बढ़ चलते y घटेगा, माइनस में आ जाएगा, लेकिन y तो जीरो है, यानी वो चला ही नहीं, यानी सिर्फ x चला है y नहीं चला है। तो x चलते चलते यहाँ पर चला आया चार पे, तो हम यहाँ पर आ जाते हैं भाई, ये आ गया यहाँ पर चार पे आ गया, ठीक है भाई, ये चार पे आ चुका है यहाँ पे। ओके, अब उसके बाद नेक्स्ट क्या है हमारे पास, x दो है और y एक है, यानी x पर तो हम दो पे गए और y पे एक पे चले गए, मतलब यहाँ बिंदु चले गए भाई, ये हो गया। x से यहाँ पर दो पे गए और y के लिए ऊपर जाएंगे, ऊपर जाएंगे तो एक जाएगा, तो ये आ गया भाई दो एक आएगा, और ये कितना आ गया तो चार जीरो आ गया भाई, ये हो गया। तीसरे की बात करें तो x जीरो है, यानी x पे नहीं चला, यहां से बिल्कुल से x पे नहीं चला कहीं भी, लेकिन y पर दो चला है, तो y पर दो मतलब यहां पर चला गया भाई, ये आ गया, तो इसको लिख सकते हैं क्या हो जाएगा, ये जीरो और दो हो जाएगा भाई, ये हमारे पास आ गया जीरो और दो। डन। तो हमने क्या किया, इस रैखिक समीकरण से जो तीन मूल बिंदु आए थे उसको हमने इस निर्देशांक में जमा दिया, मतलब कि दर्शा दिया, ठीक है। चलो भाई, अब उसके बाद हम क्या करेंगे, तो उसके बाद इस तीनों बिंदुओं से एक रेखा खींचेंगे, तो यहां पर एक रेखा खींच दी, ये रेखा हमारी खींच चुकी है, ठीक है। तो यहां पर हम देख पा रहे हैं अब कि भाई ये जो रेखा थी उसका हमने एक रैखिक समीकरण, जो रैखिक समीकरण थी उसका हमने एक आलेख खींच दिया है, और आलेख में क्या है, तो यहां पर इस पे इक्वेशन भी लिखनी होगी, जो कि x प्लस में दो वाई बराबर में चार है। यानी देखो इसके अंदर आपको क्या क्या चीजें करनी है और कहां कहां आपके मार्क्स करते हैं वो भी बता देता हूं मैं, ठीक है। यहां पर सबसे पहले जब भी आप x और y, x और y x बनाओगे तो भाई इसके अंदर ये जो आपके पास गैप है सारे गैप बराबर होना चाहिए, यानी कि ये एक का है तो ये भी इतना, ये भी इतना, ये नहीं कि एक यहाँ पे कर दिया एक दूर में एक दूर में, नो, हर जो गैप होंगे वो बराबर होंगे। आपके पास स्केल होगा, फुट्टा होगा, उससे आप इसको मेजर करके नाप के एक एक सेंटीमीटर चाहे जो भी होता है बराबर हिस्सों में लिखना है, इसको भी बराबर में करना है। चलो भाई ठीक है, ये चीज हो गया। उसके बाद दोनों साइड एरो होने जरूरी है, ठीक है भाई। उसके बाद ये जो बिंदु है उनको दर्शा दिया है, और अगर तीन बिंदु आपने लिखे हैं तो तीन बिंदु का मतलब ये है कि वो एक ही रेखा पर तीनों बिंदु आएंगे। अगर कोई सा एक बिंदु ऊपर या नीचे आ गया, यानी आप कहीं गलती कर रहे हो, आपकी गलती पकड़ी गई है और अब आप उसको ठीक कर सकते हो। इसलिए मैं आपको कहता हूं कि तीन बिंदु करके ही सॉल्व करना है, ठीक है। आपको तीन बिंदु लिखने हैं, इसके तीन बिंदु बनाने हैं, उन तीनों को यहां पर जब दर्शाओगे तीनों एक ही रेखा में आगे आ जाएंगे। जैसे यहां पे दिख रहे हैं भाई, एक ही रेखा पर दिख रहे हैं तो भाई बिल्कुल दिख रहे हैं एक ही रेखा पर। जब एक ही रेखा पर तीनों बिंदु दिख रहे हैं तो इसका मतलब यह है कि हमने इसका जो आलेख है वो बिल्कुल सही बनाया है। उसके बाद क्या करना है, तो यहां हर एक बिंदु पर उसके निर्देशांक लिखने हैं कि भाई एक्स और वाई कितना है, जो बिंदु है उस पर लिखने हैं। उसके बाद जो ये रेखा खींची है उस पर दोनों तरफ एरो डालना है, ये जो तीर का निशान है वो लिखना है। उसके बाद आपको लिखना है इस रेखा पर उस समीकरण का समीकरण, पूरी समीकरण को ही लिखनी है। समीकरण x प्लस दो वाई है बराबर चार, इसको लिखना है। तो ये आपका पूरा कंप्लीट क्वेश्चन होगा। और अब आपको इसको जितने भी क्वेश्चन नंबर के क्वेश्चन आएगा, दो का आएगा या तीन का आएगा, उसके उसमें आपको पूरे कंप्लीट मार्क्स मिलेंगे। डन। तो ये चीजें बिल्कुल साफ सुथरी होनी चाहिए। और यहां पर हमने अब सीख लिया है कि भाई कोई भी जो दो चरों वाले रैखिक समीकरण होता है उसका आलेख कैसे खींचते हैं। डन। चलो भाई ठीक है, इसके बाद हम आते हैं नेक्स्ट पे और अगला क्या है वो देखते हैं। अगला हमारे पास है भाई एक्स अक्ष और वाई अक्ष के समांतर रेखाओं के समीकरण। भाई एक्स अक्ष है और वाई अक्ष है, इन दोनों के समांतर जो रेखाएं होती है उसके समीकरण कैसे होते हैं। तो इसकी बात की जाए तो यहां पर मैंने ये खींचा फिर से, भाई ये हो गया हमारे पास एक्स और ये हो गया एक्स डैश, ये वाई और ये वाई डैश, ये फिर से एक दो तीन, भाई एक दो तीन, माइनस एक माइनस दो और माइनस तीन, भाई यहाँ देखा माइनस एक माइनस दो और माइनस तीन, भाई ये चीज आ गई। डन। अब इसमें क्वेश्चन में ये कहा गया है, क्वेश्चन क्या है, इस कॉन्सेप्ट में ये कहा गया है कि भाई एक्स अक्ष और वाई अक्ष के समांतर रेखा खींचनी है, मतलब इसके समांतर मुझे एक रेखा खींचनी है। तो अगर मैं इसके समांतर एक रेखा ऐसे खींच दूं, भाई ये मैंने समांतर रेखा खींच दी है, ठीक है। तो इस जो जो हमारे पास रेड वाला है जो हमने समांतर एक्स के खींचा है, इसकी समीकरण क्या होगी, तो इसके बारे में देखा जाए। इसमें आप देखोगे तो यहां पर x जब जीरो है तो y का मान दो है, ठीक है भाई। x जब एक है तब भी y का मान दो है, x जब दो है तब भी, जैसे मैं इस बिंदु की बात करूं तो यहां पर x दो है और y का मान एक है। अगर मैं x के मान तीन पे जाऊं तब भी y का मान एक है। यानी आप यहां देख रहे हो कि x का मान चाहे जितना बढ़ा लो चाहे जितना कम कर लो, हर वक्त y का मान दो ही आएगा। भाई हर वक्त y का मान दो आएगा। अब इसका मतलब क्या होगा, कैसे समीकरण लिखेंगे, तो यहां से एक चीज हमें कंफर्म होती है कि x का तो कोई फर्क ही नहीं पड़ रहा, x चाहे जो मर्जी रख दो y पे कोई फर्क नहीं पड़ रहा, ठीक है, y पर कोई फर्क नहीं पड़ना, बस y का मान लिखा हुआ है, y का मान कितना है, तो y का मान है दो।
Y का मान दो है, भाई y का मान दो है, x का मान चाहे कुछ भी रख लो, y का मान दो ही रहेगा, ठीक है। तो इस कंडीशन में एक चीज याद रखना अब कि ये रेखा जब x के समांतर है तो इस कंडीशन में जहां भी y का मान है वही इसकी समीकरण होगी, मतलब y बराबर दो, ये इस रेखा के समीकरण बन गए, ठीक है भाई, इस रेखा के समीकरण बन गई जो कि x अक्ष के समांतर है। डन। अब याद रहेगा x अक्ष के समांतर अगर कोई रेखा होती है तो उसमें x नहीं होता, सिर्फ y के बराबर जो भी नंबर है वो आएगा, जहां पर भी वो y अक्ष को काट रहा है वो आएगा। डन, चलो ठीक है। सेम कंडीशन किसमें होगा, जब कोई भी समीकरण जो होगी वो y अक्ष के समांतर रखी जाए, यानी मैं कहूं कि भाई यहां पर हम्म यहां पर माना जाए कि मैंने इस तरह से रेखा खींच दी, एक मिनट, इस तरह से चीज चल रही है, ठीक है। अब यहां पर आप देखोगे ये जो रेखा मैंने खींची है ये आपके y अक्ष के समांतर है, ठीक है, और y अक्ष के समांतर तो यहां पर मैं मान रखता हूं कि भाई x का मान अगर जीरो, सॉरी y का मान अगर जीरो रखेंगे तो x तीन है, अगर y का मान एक रखेंगे तब भी x तीन है, अगर y का मान दो रखेंगे तब भी x तीन है, और y का मान तीन रखेंगे तब भी x तीन है, और y का मान माइनस तीन रखेंगे तब भी x तीन है। भाई यहां पर जाने के लिए x का मान तो तीन ही जा रहा है ना हर बार, यानी आप इसमें y का कोई भी मान रख देते हो तो उस पर कोई फर्क नहीं पड़ता, उसमें x हमेशा तीन ही रहता है। यानी कि इस रेखा की समीकरण आ गई x बराबर में तीन, यानी इससे आप समझ गए अगर कोई भी रेखा y अक्ष के समांतर है तो उसमें y नहीं होगा और सिर्फ x का मान जो होगा वही होगा, ठीक है, और वो भी कौन सा मान होगा, जहां पर वो x को काट रहा होगा वही मान होगा, ठीक है। तो ये x का तीन हो गया और ये y का दो हो गया, ये दोनों समीकरण हो गए हैं। तो यहां पर हम कह सकते हैं कि भाई x अक्ष, भाई लिख देते हैं x अक्ष के समांतर, x अक्ष के समांतर और y अक्ष के समांतर, भाई x अक्ष के समांतर और y अक्ष के समांतर, इन दोनों की बात करें तो यहां की बात करें तो x अक्ष के समांतर की समीकरण होती है कौन सी वाली, तो ये होता है y इक्वल टू में a लिख दिया मैंने, a क्यों लिखा, a कोई नंबर है, जरूरी नहीं दो रहेगा, वो तीन भी तो हो सकता है, एक भी हो सकता है, कहीं भी अगर हो सकता है। तो यहाँ इसके लिए मैंने a लिख दिया है, a का मान कुछ भी हो सकता है, जो कि क्या है इसमें हम बदल सकते हैं, ठीक है, जो कि एक फिक्स वैल्यू रहेगी। तो यहाँ y इक्वल टू ए, यानी कोई भी समीकरण जो होगा वो y इक्वल टू ए की फॉर्म में होगा, और अगर y के समांतर होता है, y के समांतर होता है तो x बराबर तीन है, यानी मैं इसमें भी लिख देता हूं x बराबर में a आएगा, या फिर b लिख दिया, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। तो यहां से आप समझ पाओगे कि भाई कोई भी समीकरण, कोई भी समीकरण अगर x के समांतर है तो भाई y का ही मान होगा, उसमें x नहीं होगा, और अगर कोई समीकरण y x के समांतर है तो उसमें y नहीं होगा, सिर्फ x होगा। डन, ये बात बिल्कुल कंप्लीट होती है। चलो भाई ठीक है, इसके बाद हम आते हैं नेक्स्ट पे और करते हैं इसके क्वेश्चंस को स्टार्ट।
और क्वेश्चन को स्टार्ट करने से पहले हम कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट जो है, महत्वपूर्ण बिंदु जो है उसको भी डिस्कस कर लेते हैं। वो क्या क्या चीज़ें हैं, वैसे हमने इनको पढ़े हैं और यहाँ पर देखते हैं भाई लिखित रूप में क्या क्या चीज़ें हैं हमारे पास। तो सबसे पहले हम बात करते हैं एक चर में रैखिक समीकरण क्या है। भाई एक चर में रैखिक समीकरण, देखो हमारे पास थे दो चर में रैखिक समीकरण, फिलहाल ये एक चर की बात कर रहा है। तो एक चर का मतलब है y नहीं होगा x होगा, बस इतनी सी बात है। तो ठीक है भाई, तो यहां पर एक चर में रैखिक समीकरण एक समीकरण जिसमें हम ax प्लस बी बराबर में जीरो लिखेंगे, यानी इसका जो व्यापक रूप है, इसका जो जनरल फॉर्म है वो क्या आ रहा है भाई, ax प्लस में बी। और यहां पर आप देख पा रहे हो भाई x तो है y नहीं है, भाई x है y नहीं है, और जब x है y नहीं है तो इसके अंदर एक ही चर है और इसकी घात भी एक है, तो ये एक चर वाला रैखिक समीकरण हो गया। और याद रखना इसमें a का मान जीरो नहीं होता, और a का मान जीरो क्यों नहीं होता, क्योंकि अगर आपने a को जीरो रख दिया तो भाई x तो वो भी गायब हो गया, भाई जीरो के साथ x गुना होगा वो भी शहीद हो जाएगा, भाई जीरो के साथ जो भी गुना होता है वो शहीद हो जाता है। शहीद का मतलब यह है कि वो भी खत्म हो जाता है। तो इसलिए कहा जाता है भाई ऐसे गंदे लोगों के साथ भी मत रहें जिसके साथ आप रह के खत्म हो जाएं, ठीक है, ऐसा ना करें। आप अच्छों के साथ रहोगे तो अच्छा ऊपर बढ़ोगे। और वैसे ही ये बेचारा गंदे बच्चे के साथ अगर रह गया, यानी अगर जीरो के साथ रह गया तो ये तो अपने आप को खत्म कर देगा, और यहां पर एक्स रहेगा ही नहीं तो क्या ये एक चर में रैखिक समीकरण बच पाएगा? तो नहीं बच पाएगा। तो यहां की बात करें तो ये एक्स तो बच ही नहीं पाएगा, मतलब एक चर नहीं बच पाएगा, इसलिए एक चर में रैखिक समीकरण नहीं होगा, इसलिए ये पॉसिबल नहीं है। एक बराबर जीरो नहीं होना चाहिए, डन। अगर एक जीरो के बराबर नहीं है तब सब कुछ ठीक है। ओके, तो चलो भाई ठीक है, ये कंडीशन बहुत अच्छी दी है कि ए जीरो के बराबर नहीं होना चाहिए। और ए और बी क्या होते हैं, एक वास्तविक संख्या होते हैं के रूप में लिखे जा सकते हैं, एक चर में रैखिक समीकरण कहलाते हैं। ठीक है भाई, अगर ए और बी एक वास्तविक संख्या है और वो ए जीरो नहीं है तो ये रैखिक समीकरण है, डन। चलो ठीक है, उसके बाद सेकंड जो हमारे पास है दो चर में रैखिक समीकरण जो हम पढ़ रहे थे अभी तक, तो उसके अंदर हमारे पास आएगा दो चर आएंगे, ठीक है, एक्स और वाई आ गया, और ये एक समीकरण, ये इसका जनरल फॉर्म यानी कि एक व्यापक रूप इसका बन गया है। ठीक है, कि भाई नॉर्मली जनरली इसको हम ऐसे ही लिखते हैं, जो हमारे पास दो चरों में रैखिक समीकरण है वो A X plus B Y plus C बराबर जीरो, इसको हम इस तरीके से भी लिख सकते हैं, A X plus B Y बराबर में सी भी लिख सकते हैं, इसको उधर भेजा तो आप बोलोगे सर माइनस सी आएगा, कोई बात नहीं, रहेगा तो कोई अचर संख्या है, ठीक है, तो भाई बराबर में सी भी लिख सकते हैं, डन। चलो ठीक है, तो ये चीज हमारे पास आ गई। तो यहां पर क्या है, दो चरों में रैखिक समीकरण का व्यापक रूप है जो इस तरीके का है, जो जनरल फॉर्म है वो ऐसा है, और इसके अंदर ए और बी सी जो होते हैं ये वास्तविक संख्या होते हैं। ठीक है, ये क्या होते हैं, वास्तविक संख्या होते हैं। वास्तविक संख्या मतलब सारे नंबर आ गए वास्तविक में, ठीक है, चाहे पॉइंट में हो जाए, चाहे रूट में हो जाए, चाहे बटे में हो जाए, चाहे माइनस में हो जाए, जो भी नंबर आ रहे हैं सारे के सारे वास्तविक संख्या यहाँ पर आ रहे हैं, डन। ठीक है, उसके बाद क्या चीज है, इसमें ए और बी जीरो नहीं होना चाहिए, और इसमें भी बिल्कुल सही बात है, ए और बी जीरो नहीं होना चाहिए, क्योंकि अगर यह यहाँ पर मान लो ए ज़ीरो हो गया, बी को छोड़ो, ए सिर्फ़ ज़ीरो हो गया। अगर ए ज़ीरो हो गया तो ये तो हो गया खत्म, तो ये तो बचा बी वाई बराबर सी, और जब बी वाई बराबर सी बचा, बचा इसका मतलब ये क्या बना, तो ये एक चर में रैखिक समीकरण बन गया, क्योंकि एक चर तो हो गया गायब, भाई एक चर तो शहीद हो गया, गायब हो गया। तो इसीलिए कहा जाता है कि ए और बी ज़ीरो नहीं हो सकते, नहीं तो ये ये दो चरों में रैखिक समीकरण नहीं बन पाएगा। डन, चलो भाई ठीक है। तो यानी कि ये इस फॉर्म में होना चाहिए, ये नहीं होना चाहिए। अगर ऐसा है तो के रूप में लिखा जा सकता है, मतलब दो चर के रैखिक समीकरण के रूप में लिखा जा सकता है, और ये दो चर का रैखिक समीकरण कहलाता है। डन, चलो ठीक है। तो उसके बाद नेक्स्ट है भाई, एक चर में रैखिक समीकरण का केवल एक ही हल होता है, यानी कि जो हमारे पास एक चर में रैखिक समीकरण है इसके हल कितने होते हैं, तो सिर्फ एक होते हैं। और वो कैसे, तो जैसा कि यहां दिया हुआ है ए एक्स प्लस बी बराबर में जीरो, तो उस कंडीशन में एक्स का मान इतना आ रहा है। भाई देख लो, ए एक्स प्लस में बी बराबर में जीरो है, तो भाई ए एक्स तो यहां रखा और बी को उस साइड भेजा तो माइनस बी हो गया, और एक्स को यहीं रखा और ये हो जाएगा भाई माइनस बी बटे में ए आ जाएगा, क्योंकि ए जो गुना में है नीचे भाग में आ जाएगा, और ये एक्स का सिर्फ एक ही मान आ रहा है जो कि माइनस बी बटे में है, भाई एक ही मान है, तो एक ही मान है, इसका मतलब इससे याद रखना, ध्यान रखना हमेशा बिल्कुल कि अगर एक चर में रैखिक समीकरण है तो उसका सिर्फ एक ही हल होता है, ठीक है। तो वही यहाँ पर एक चर में रैखिक समीकरण के केवल एक ही हल होते हैं, ठीक है, डन, चलो भाई ठीक है। उसके बाद क्या है, दो चर में रैखिक समीकरण के अपरिमित रूप से अनेक हल होते हैं, यानी दो चर में रैखिक समीकरण है उसके अनंत हल होते हैं, जैसा कि मैंने थोड़ी देर पहले जो फर्स्ट कंसेप्ट में भी बताया था, जो इसकी भूमिका इसके हल के बारे में बता रहा था दो चरों के रैखिक समीकरण के, तो उसमें हमने पढ़ा था कि भाई दो चर का जो रैखिक समीकरण होता है उसमें अनंत हल होते हैं, दुनिया भर के हल हो सकते हैं। मतलब एक्स का मान जितना रखोगे वाई उतना ही बदल के आ जाएगा, वाई का मान जितना अलग रखोगे एक्स उतना ही बदल के आ जाएगा, भाई ऐसे ही होगा, ठीक है। तो यहां पर क्या है, दुनिया भर के मतलब अनंत हल होते हैं, तो वही यहां पर क्या रखा है कि अपरिमित रूप से अनेक हल होते हैं। डन, चलो ठीक है। उसके बाद है दो चर में रैखिक समीकरण का आलेख एक सीधी रेखा ही बनाता है, यानी याद रखना जब भी कोई रैखिक समीकरण का आलेख खींचा जाए, चाहे वो एक चर में हो चाहे दो चर में हो, ठीक है, अगर जब भी कोई रैखिक समीकरण का आलेख खींचा जाए तो वो हमेशा सीधी रेखा बनती है, याद रखना एक सीधी रेखा ही बनती है। रैखिक मतलब सीधा, मतलब स्ट्रेट लाइन बनेगी। जैसा हमने अभी थोड़ी देर पहले एक आलेख खींचा था उसमें हमने देखा था एक लाइन सीधी बनी थी, ठीक है। जो हमने देखा था x बराबर में तीन था, y बराबर में दो था, इस तरह से हमने बनाया था, तो ये भी एक सीधी रेखा बन रही थी, क्योंकि रैखिक है तो सीधी ही बनेगी। डन, चलो ठीक है, ये भी यहां पर समाप्त होता है। उसके बाद आगे चलते हैं। आगे हमारे पास है भाई रेखा पर प्रत्येक बिंदु रेखा के समीकरण को संतुष्ट करती है, जैसे कि हमने पहले में ही डिस्कस किया था कि भाई यहां पर कोई भी रैखिक समीकरण है, जैसे कि मैंने लिखा x बराबर x प्लस में दो वाई बराबर में चार है, और इसको मैं लिखता हूं y जीरो है और x चार है, तो ये इसका हल है और ये इसको संतुष्ट करेगा ही करेगा। अगर इसका हल है तो संतुष्ट करेगा। वही बात यहां कह रहा है कि रेखा पर प्रत्येक बिंदु रेखा के समीकरण को संतुष्ट करती है, यानी हमने जब इसका ग्राफ बनाया था, याद हो अभी थोड़ी देर पहले, तो कुछ ऐसा ग्राफ बनाया था और इसी पर तीनों बिंदु थे, इसी पर तीनों बिंदु हैं। और अगर इसी रेखा पर कोई भी बिंदु उठाते हो, इस तीन के अलावा और भी कहीं से कोई भी बिंदु उठाते हो, तो वो बिंदु जो होगी वो इस रैखिक समीकरण को संतुष्ट करेगी ही करेगी, क्योंकि जो ये बिंदु हम निकालते हैं वो इन रेखाओं पर ही होता है। डन। तो भाई यहां से हम एक चीज समझ पा रहे हैं कि रेखा के प्रत्येक बिंदु जो होते हैं वो रेखा को संतुष्ट करते हैं, समीकरण को संतुष्ट करते हैं। डन, ठीक है। उसके बाद क्या है, समीकरण का प्रत्येक हल रेखा पर स्थित एक बिंदु दर्शाता है। यानी क्या कहना चाह रहा है, समीकरण के जितने भी हल हैं, प्रत्येक हल हैं, वो बिंदु को, मतलब जो बिंदु है हमारा उसको दर्शाता है। ठीक है भाई, क्योंकि हम देख पा रहे हैं जो ये चीज आई है, इसका हल आया था, ये इसके ऊपर का बिंदु ही तो दर्शाएगा, क्योंकि इसी बिंदु के अनुसार ही तो हमने रेखा खींची है। तो वही बात यहां पर कह रहा है कि समीकरण के जो प्रत्येक हल होते हैं, प्रत्येक हल रेखा पर ही स्थित होते हैं, तो रेखा का एक बिंदु दर्शाता है। इस प्रकार दो चर में रैखिक समीकरण का आलेख रूप एक रेख, एक रेखा होगी जिसका प्रत्येक बिंदु उसका हल होगा। यानी हम यहां पर देख पा रहे हैं ये एक रेखा है मान लो इसकी, तो इसमें जितने भी बिंदु आप देखोगे हर एक बिंदु इस रेखा का हल होगा, हर एक बिंदु हल होगा। और इस पे कितने बिंदु लगा सकते हैं, तो भाई अनंत बिंदु लगाए जा सकते हैं, यानी इसके अनंत हल होंगे। डन, चलो ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट है आलेख जो है, जिसे हम ग्राफ कहते हैं, उसमें क्या है, x तथा y के युग्म में वे मान जो दिए गए समीकरण को संतुष्ट करते हैं, जो चर में समीकरण का हल कहलाते हैं। यानी कि जो हम ये ग्राफ बनाते हैं, और यहां पर जब कोई भी मान आता है, जैसे कि हम बात करें ये मान आया जो कि चार और जीरो आया है, ठीक है, ये ग्राफ के अंदर एक बिंदु आया है, और यही चीज कह रहा है कि x और y का युग्म, मतलब ये जो जोड़ा x और y का निकला है जो कि x चार है और y जीरो है, ठीक है, मान जो दिए गए समीकरण को संतुष्ट करती है, तो ये दिए गए समीकरण को संतुष्ट कर रहा है। जैसे इसको मान रखोगे तो बिल्कुल संतुष्ट कर रहा है। तो जो भाई संतुष्ट करता करते हैं दो चर के रैखिक समीकरण के हल कहलाते हैं। मतलब ये इसको अगर संतुष्ट कर रहा है तो ये इसका हल कहलाएगा। डन, चलो ठीक है। उसके बाद जैसे कि उदाहरण में क्या रखा है, उदाहरण कुछ एग्जांपल भी यहां पर दे रखे हैं कि x प्लस चार वाई बराबर में चार है, ठीक है। अब इसके अंदर ये इसके हल क्या रखे हैं, क्या ये इसके हल हैं? तो अगर मैं x का मान जीरो रखता हूं और y का मान चार रखता हूं तो क्या ये चार के बराबर है? तो भाई बिल्कुल है, भाई चार प्लस जीरो चार ही होता है, बिल्कुल बराबर आ रहा है। इसको अगर रखता हूं तो x एक है और y तीन है, क्या ये चार के बराबर है? तो भाई बिल्कुल बराबर है। तो अगर ये संतुष्ट कर रहे हैं, ये बराबर हो रहे हैं, इसका मतलब ये जो पॉइंट हैं, ये जो निर्देशांक हैं, वो इस रैखिक समीकरण के हल हैं। डन, चलो भाई ठीक है, ये चीज भी यहां पर कंप्लीट होती है। फिर हम आते हैं नेक्स्ट पे। हाँ जी, आगे की बात करें तो यहां से अब हम स्टार्ट करने वाले हैं इसके उदाहरण और क्वेश्चंस, जितने भी टाइप के इसके क्वेश्चंस हैं, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है उसको हम यहां पर डिस्कस करने वाले हैं। सबसे पहले हम देखेंगे कि एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन क्या है, और उसके बाद आपके और भी ज़्यादा जो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से जो थोड़े से एक्स्ट्रा क्वेश्चन आते हैं वो भी हम यहाँ पे रखे हुए हैं। तो भाई आखिरी तक बने रहिए, मजा आने वाला है बिल्कुल। ओके, तो भाई देखते हैं भाई क्या क्या क्वेश्चन हैं यहाँ पे। तो सबसे पहला सबसे बेसिक क्वेश्चन, क्योंकि कुछ क्वेश्चन इसमें होते हैं जो थोड़े इजी तरीके से आते हैं। एग्जाम में क्वेश्चन का पैटर्न क्या होता है, कुछ क्वेश्चन बहुत ही ईजी आते हैं और कुछ क्वेश्चन बहुत ही डिफिकल्ट आ जाते हैं। तो यहाँ पर हर लेवल को टच करवाया जाएगा, यानी हर लेवल को करवाया जाएगा, बिल्कुल बेसिक से लेकर एडवांस तक करवाया जाएगा। तो आते हैं पहले क्वेश्चन यहाँ पे। तो यहाँ की बात करें तो यहाँ पे हम देख पा रहे हैं नीचे दिए गए समीकरण को, जो ये समीकरण दे रखे हैं इनको A X plus B Y plus C के रूप में निरूपित कीजिए, सॉरी रूप में लिखिए, और प्रत्येक में स्थिति में ए बी सी का मान हमें ज्ञात करना है। तो जैसे कि मैं फर्स्ट की बात करूं, देखो इसको हमें इस रूप में रखना है, इस रूप में क्या है तो बराबर में जीरो है, तो इसमें भी हमें बराबर में जीरो रखना है। यानी मैं इसको लिख सकता हूं दो एक्स प्लस में तीन वाई, और इसको उठाकर इस साइड ले आते हैं तो माइनस में चार दशमलव तीन सात आ गया, अब बराबर में जीरो आ गया। ठीक है भाई, और इसके अकॉर्डिंग मैं क्या लिख सकता हूं, तो भाई यहां पर हमने देखा x का जो गुणांक होता है वो a कहलाता है, तो x का गुणांक दो है, यानी a का मान तो दो आ गया। ठीक है, y का गुणांक b होता है तो b का मान तो तीन हो गया यहाँ पे। ठीक है, और जो बचा उसे c कहते हैं, तो c का मान माइनस चार दशमलव तीन सात आ गया। भाई ये चीज आ गई हमारे पास, तो ए बी सी हमारा ये आंसर डन हो चुका है। ओके, तो भाई यहाँ पर फर्स्ट पार्ट तो कंप्लीट। अब आते हैं सेकंड पार्ट पे। सेकंड पार्ट क्या है, तो सेकंड पार्ट की बात की जाए तो इसको भी हमें इस फॉर्म में ही दर्शाना है। तो इस फॉर्म में दर्शाएंगे तो पहले तो बराबर में जीरो रखना है, तो हम इस y को उठा के इधर ले आते हैं, ये चीज आ गया हमारे पास। ठीक है भाई, ये प्लस का था, इधर आके माइनस कर दिया हमने। ठीक है, और यहां पर अब देखिए x का गुणांक a होता है, x का गुणांक क्या है, कुछ नहीं, कुछ नहीं मतलब एक होगा। ठीक है भाई, y का गुणांक b है तो कुछ नहीं, y का गुणांक यहां पर कितना है तो b का मान है माइनस में रूट तीन आ गया। ठीक है, और c कितना है तो c एक्स्ट्रा वाला लास्ट वाला आएगा जो कि माइनस चार है, भैया आ गया। यानी यहां से हमने सेकंड पार्ट को भी कंप्लीट कर लिया। उसके बाद थर्ड की बात करते हैं, थर्ड में क्या है, तो थर्ड में मैं यहां पे देख पा रहा हूं इस चार को उठा के इधर भेज देते हैं, तो इधर भेजोगे तो क्या आएगा, तो भाई ये देखा मैंने जीरो बराबर में पांच एक्स माइनस तीन वाई और माइनस में चार, भाई ये चीज आ गया, डन। अब भाई इसमें क्वेश्चन में कहा गया है कि ए बी सी का मान ज्ञात करना है। अब ये क्या इसकी तरह है, अब बोलोगे सर इसमें राइट में जीरो है, इसमें लेफ्ट में जीरो है, भाई कैसे होगा? तो भाई आपको मैं बताऊं, चाहे राइट में जीरो चाहे लेफ्ट में जीरो है तो इसके बराबर जीरो ही, भाई इसके बराबर जीरो है, इसके बराबर भी जीरो, मतलब सब कुछ ठीक है। यानी आप इधर जीरो लिखने की बजाय अगर इसी को उठा के इधर लिख दोगे तो भी कोई दिक्कत नहीं है। ओके, अब आप बोलोगे सर वो तो तब होगा जब इसको उठा के इधर लाएंगे तब तो चीज़ें बदल जाएगी, वो माइनस में हो जाएगी। कोई बात नहीं, माइनस में हो जाएगी तो भी आंसर ठीक है, प्लस में आ रही है तो भी आंसर ठीक है, आप जैसे मर्जी कर सकते हो तब भी हमारा आंसर सेम आएगा। और वो कैसे, चलो मैं वो भी साथ में कर देता हूँ, कहीं आपको थोड़ी बहुत कंफ्यूजन ना हो। तो जैसा कि हमने देखा इसको उठा के इधर भेजा तब तो ये आ रहा है, अगर सॉरी चार को उठा के इधर भेजा तब तो ये आ रहा है। अब इसको उठा के इधर भेजेंगे तो क्या होगा, तो भाई मैंने इसको उठा के इधर भेजा तो ये आएगा माइनस पाँच एक्स, प्लस तीन वाई प्लस में चार बराबर में शून्य। भाई ये चीज आ गई, ये तब आ गया जब मैं इसको उठा के इधर भेज रहा हूँ। डन। अब देखिए भाई यहां से, यहां से अगर मैं ए बी सी का मान निकालूं तो क्या आ रहा है, तो इसमें से ए का मान आ रहा है एक्स का गुणांक यानी पाँच, बी का मान आ रहा है माइनस तीन और सी का मान आ रहा है माइनस चार। इसके अकॉर्डिंग देखा जाए तो ए का मान आ रहा है माइनस पाँच, बी का मान आ रहा है तीन और सी का मान आ रहा है चार। अब बोलोगे सर आंसर तो बिल्कुल अलग है दोनों के, कोई बात नहीं, अलग है तो कोई दिक्कत नहीं, लेकिन गलत कोई भी नहीं है, गलत कोई भी नहीं है, ये भी ठीक है और वो भी ठीक है। अगर उसी को ऐसा बनाना है तो आप ये कर सकते हो, इसमें से अगर मैं माइनस कॉमन ले लूँ, देखो इसी में से अगर माइनस कॉमन ले लिया जाए तो क्या होगा, तो माइनस अगर मैं कॉमन लेता हूँ तो ये माइनस वाला प्लस हो जाएगा, प्लस वाला माइनस हो जाएगा और प्लस वाला माइनस जाएगा बराबर में जीरो। इस माइनस को उधर भेज दोगे तो ये आ जाएगा पाँच एक्स माइनस तीन वाई माइनस चार बराबर शून्य। अब देखिए दोनों समीकरण सेम हो गए, तो अब आंसर भी मैच कर जाएगा दोनों का, तो कोई फर्क नहीं पड़ता, तब था वो भी ठीक था और ये है वो भी ठीक है, आप कंफ्यूज मत होना, हर चीज़ें यहाँ पर सेम हो रही है, ठीक है। तो बस आपको क्या करना है, अपने रूल रेगुलेशन को सही रखना है कि भाई प्लस वाला उधर जाके माइनस होता है, प्लस वाला इधर जाके माइनस होता है, भाई ये चीज़ माइनस वाला प्लस होता है, ये आपको पता होना चाहिए, आपकी गलती कुछ नहीं होगी। ओके चलो भाई ठीक है, यहाँ पर ये थर्ड पार्ट भी कंप्लीट होता है। अब आते हैं इसके फोर्थ पार्ट पे, भाई चौथा पार्ट। चौथे पार्ट की बात की जाए तो ये दो एक्स बराबर में वाई है, ठीक है, ये चीज आ गया है। इसमें क्या है, इसको कैसे समीकरण के रूप में लिखा जाए, तो भाई इस वाई को उठा के इधर ले आए तो दो एक्स माइनस वाई बराबर में शून्य है। आप बोलोगे सी तो है नहीं, कोई बात नहीं, सी नहीं है तो सी तो जीरो हो सकता है, क्योंकि हमने पढ़ा था कि रैखिक समीकरण ए और बी जीरो नहीं हो सकता, लेकिन सी के लिए कोई लॉजिक नहीं था, यानी सी जीरो हो सकता है, तो कोई बात नहीं, सी जीरो है यहाँ पे। तो यहाँ के अकॉर्डिंग देखा जाए तो भाई ए कितना है तो एक्स का गुणांक दो है, बी कितना है तो वाई का गुणांक कुछ नहीं मतलब माइनस एक है, और सी नहीं है तो मतलब जीरो। ये तीन हमारे आंसर हो गए। डन। तो ये चार टाइप के जो क्वेश्चन थे वो यहाँ पर कंप्लीट होते हैं और इस तरह के क्वेश्चन भी आपके पूछे जाते हैं और ये आपको आने चाहिए क्योंकि ये तो बहुत ईजी है, ठीक है। तो आते हैं नेक्स्ट पे और अगले क्वेश्चन को देखते हुए अगला किस टाइप का क्वेश्चन है। हाँ जी, अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो भाई एक नोटबुक की कीमत एक कलम की कीमत से दो गुनी है। भाई ये कुछ कहना चाह रहा है, क्या कहना चाह रहा है कि भाई एक नोटबुक की कीमत एक कलम की कीमत की दो गुनी है। अब यहां पर क्या करते हैं, हम नोटबुक को मानते हैं एक्स, नोटबुक की कीमत जो है उसे एक्स मानते हैं और भाई कलम की कीमत जो है उसे वाई मानते हैं। भाई ये दो मुद्दा है, नोटबुक की कीमत को एक्स माना और कलम की कीमत को वाई माना। अब इसने कहा है एक नोटबुक की कीमत एक कलम की कीमत के दो गुनी है, तो मैंने यहां पर नोटबुक की कीमत लिखी और कलम की कीमत लिखी, ठीक है, और इसको बराबर लिखा। क्वेश्चन में कहा है नोटबुक की कीमत कलम की कीमत के दो गुनी है, यानी अगर कलम की कीमत को दुगना करोगे तब जाके वो नोटबुक के बराबर आएगा। भाई यही कहना चाह रहा है, भाई नोटबुक की कीमत कलम की कीमत के दो गुनी है और वो हमने यहाँ पर लिख दिया है, तो ये एक समीकरण बन चुकी है। डन। क्वेश्चन में कहा था क्या भाई, इस कथन को निरूपित करने के लिए दो चरों वाला रैखिक समीकरण लिखिए, और ये समीकरण हम लिख चुके हैं और ये हमारे पास आ चुका है, ठीक है। यहां पर क्वेश्चन में बकायदा आपको इस तरीके से लिखना होगा कि भाई माना यहां पर क्वेश्चन में हल में जो आएगा इसमें लिखोगे माना नोटबुक की कीमत, इसको मान लिया आपने रुपीज एक्स, इसी तरह से माना कलम की कीमत, इसको मान लिया वाई, भाई ये चीज हो गया हमारे पास। ओके, और इसी के अकॉर्डिंग हमने जैसा भी फॉर्मूला बनाया, मतलब जैसा समीकरण बनाई थी x बराबर में दो वाई, और यही इसका आंसर आ गया। डन। तो ये क्वेश्चन भी यहाँ पर कंप्लीट होता है। अब आते हैं नेक्स्ट पे और अगले को देखते हुए अगला किस टाइप का क्वेश्चन है। हाँ जी, नेक्स्ट में हमें कहा जा रहा है कि निम्नलिखित समीकरण में प्रत्येक के चार हल निकालने हैं। प्रत्येक के चार हल, चार हल की बात की जाए तो यहाँ पर देख पा रहे हैं भाई फर्स्ट पार्ट है जो कि है दो एक्स प्लस में वाई बराबर में सात है। ठीक है भाई, ये चीज आ गया। यहां से हम चार हल निकालेंगे तो वो कैसे, तो y को यहीं रहने दो और इसको उठा के दूसरी तरफ भेज दो, भाई ये आ गया। अब इस अकॉर्डिंग यहां पर एक बॉक्स बनाया हमने, x और y, इसमें चारों हल लिखते जाते हैं। अगर मैं यहां से x का मान जीरो रखता हूं, x का मान जीरो रखें तो y कितना आएगा, तो भाई अगर x का मान जीरो रखा तो y आपका आ गया सात माइनस जीरो यानी सात आ गया। ठीक है भाई, अगर x का मान हम रखते हैं एक, भाई कुछ भी रख सकते हैं हमारी मर्जी, तो एक रख लेते हैं। तो भाई अगर मैं x का मान एक रखता हूं तो y का मान कितना हो जाएगा, तो सात माइनस दो गुने में एक आ जाएगा, यानी कि पाँच आ गया। यानी कि x का मान एक रखा तो y पाँच आ गया। उसके बाद नेक्स्ट है x का मान अगर मैं दो रखता हूं तो भाई y का मान कितना आएगा, तो सात माइनस में दो गुने में दो आएगा, भाई यहाँ सात माइनस दो गुने दो आएगा, यानी कि चार माइनस किया तो तीन आ गया, यानी सात में चार गया तो तीन बचा। और मैं यहाँ पर लिख सकता हूँ x का मान दो है तो ये है हमारे पास तीन है y का मान। डन, चलो ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट क्या है, तो भाई x का मान अगर मैं रखता हूँ चार तीन रखता हूँ, यानी अगर x का मान हम तीन रखते हैं तो उस कंडीशन में y का मान कितना होगा, तो y आएगा सात माइनस में दो गुने में तीन आएगा, और ये कितना आ रहा है दो तिया छः, मतलब कि एक बचा। यानी कि अगर मैंने रखा x का मान तीन, सॉरी हाँ, और y का मान एक आ गया, x का मान तीन रखा तो y का मान एक आ गया। और यहाँ हम देख पा रहे हैं कि चार हल निकल चुके हैं, एक हल, दो हल, तीन हल और चार हल, ये चारों हल आपके ज्ञात हो चुके हैं। डन। तो ये क्वेश्चन भी यहाँ पर समाप्त होता है। उसके बाद हम आते हैं नेक्स्ट पे। नेक्स्ट की बात करते हैं भाई सेकंड पार्ट की। सेकंड पार्ट कैसे सॉल्व होगा, तो सेकंड पार्ट के अंदर क्या है, तो यहाँ पर एक पाई आपको दिख रहा है, तो कोई बात नहीं, इसका आंसर हम पाई में रख लेंगे। भाई ये क्या है, पाई एक्स प्लस में वाई बराबर में नौ है। ठीक है, अब यहां से y का मान लिखेंगे नौ माइनस में पाई एक्स लिखेंगे, और इसमें अगर मैं x के और y के मान बदलता हूं, मतलब रखता हूं, तो भाई यहां पर अगर मैं रखा ये x है और ये y है। अगर मैं x का मान जीरो रखता हूँ, ठीक है, तो y का मान कितना आएगा, नौ माइनस में जीरो यानी नौ आएगा, यानी x का मान जीरो तो y का मान नौ आ गया। अगर x का मान हम एक रखते हैं तो क्या आएगा, तो y बराबर आएगा नौ माइनस में एक पाई, मतलब कि पाई आ जाएगा। यानी अगर मैं x का मान एक रखता हूं तो ये नाइन माइनस पाई आएगा, x का मान दो रखे तो नाइन माइनस दो पाई होगा, और x का मान तीन रखे तो नाइन माइनस तीन पाई होगा। भाई यही चीज होगा, ये पाई का मान बढ़ता जाएगा, x एक रखोगे तो एक पाई, दो रखोगे तो दो पाई, तीन रखोगे तीन पाई, इस तरह से बढ़ता जाएगा। तो ये इसके सारे हो गए कॉन्सेप्ट। तो इसको आपको खुद से पूरा कंप्लीट करना है। यहाँ पर ये मैंने यहाँ पर आंसर बिल्कुल बना के दे दिया है। अब इसके बाद आते हैं नेक्स्ट पार्ट पे और थर्ड पार्ट की बात करते हैं। भाई थर्ड पार्ट में क्या होगा, चलो भाई ठीक। और ये थर्ड पार्ट तो भाई आपको ही करना पड़ेगा, थर्ड पार्ट आपको ही करना पड़ेगा, x बराबर में चार वाई, इसके सारे हल निकालने पड़ेंगे, ठीक है, और वो बड़े आराम से निकलेंगे, बिल्कुल निकलेंगे। और कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करना कि भाई इसका आंसर क्या है, इसके चार हल आपके अकॉर्डिंग क्या है। ओके चलो भाई, इसके बाद हम आते हैं नेक्स्ट पे और अगले पार्ट को देखते हैं भाई अगला क्वेश्चन कैसा है। ठीक, हाँ जी, अगले क्वेश्चन की बात करें तो यहाँ पर हमें बताया गया है कि बताइए निम्नलिखित में से कौन कौन समीकरण इसके हल हैं और कौन हल नहीं है, भाई ये चीज देखना है। तो यहां पर सबसे पहले मैंने लिखा फर्स्ट पार्ट, पहले की बात करें तो यहां पर समीकरण थी x माइनस में दो वाई बराबर में चार है, ठीक है। अगर मैं x जीरो और y दो रखूं, ठीक है, यानी मैंने रखा भाई x जीरो दो पर, ठीक है, तो x का मान जीरो रखा और y की जगह दो गुने में दो रखा, क्या ये चार के बराबर है? तो माइनस चार चार के बराबर नहीं है, तो पहला तो नहीं है, ठीक है। दूसरे की बात करें तो भाई यहां पर मैंने लिखा दो जीरो पर की बात करें तो दो रखेंगे तो दो आएगा, माइनस दो गुने में जीरो और ये चार के बराबर है, तो ये तो जीरो हो गया, दो चार के बराबर नहीं होता, सेकंड सेकंड भी खत्म। तो तीसरा पार्ट हमारे पास दे रखा भाई चार जीरो, तो हमने यहाँ पर चार जीरो रखा और उस पर चेक कर लेते हैं, तो भाई x का मान चार रखा और y का मान जीरो रखा बराबर में चार। अब बताइए क्या ये बराबर है? तो हम देख पा रहे हैं चार बराबर, ये तो जीरो हो गया, चार बराबर चार आ गया, मतलब बिल्कुल ठीक भाई चार बराबर चार आ गया। तो यहां पर हमने देखा थर्ड ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट फिलहाल चल रहा है, मतलब कि इस ये जो बिंदु है ये सेटिस्फाई कर रहा है, यहां पर ये इसको संतुष्ट कर रहा है। चलो भाई ठीक है, उसके बाद हम आते हैं चौथे पार्ट पर। भाई चौथा पार्ट क्या है, तो चौथे पार्ट में हम देखते हैं तो ये लिखा है रूट दो और भाई चार रूट दो है। अब इसको देखते हैं भाई इस पे ये सेटिस्फाई कर रहा है कि नहीं कर रहा, संतुष्ट कर रहा है कि नहीं कर रहा है, ये इसका हल है कि नहीं है, क्योंकि ये तो हल है, क्योंकि ये संतुष्ट कर गया, ये हल है। इसको देखते हैं हम, तो यहाँ पर भाई रूट दो रखा तो रूट दो आ गया एक्स का मान, माइनस दो गुने में चार रूट दो आ रहा है, क्या ये चार के बराबर आ रहा है? तो हमने देखा ये तो रूट दो है, चार दूनी आठ रूट दो है, और बराबर में चार है और ये आ गया माइनस सात रूट दो बराबर में चार। क्या ये बराबर है? तो बिल्कुल नहीं है, तो ये चौथा पार्ट भी नहीं होगा इसका हल। और इसके बाद हम आते हैं भाई किसमें, पांचवें पार्ट में। तो पांचवें पार्ट की बात की जाए तो एक और एक है, तो ये लिखा एक और एक, और यहाँ पर इसको जब मैं रख के देखता हूँ तो क्या आ रहा है ये, तो भाई ये एक्स की जगह एक रखा और माइनस में दो गुने में एक आ गया बराबर में चार, यानी कि हम देखते हैं माइनस एक बराबर में चार आ चुका है। ठीक है भाई, माइनस बराबर चार क्या ही बराबर है? तो भाई बिल्कुल भी बराबर नहीं है, यानी कि इस समीकरण का सिर्फ एक हल है और वो कौन सा है, ये तीसरा पार्ट हल है, ये तीसरा पार्ट जो है वो हल है। तो यहां पर हम लिख सकते हैं इसमें क्या कि भाई चार जीरो, वही लिख देता हूं मैं, चार जीरो समीकरण का हल है। चलो भाई डन, ये चीज हमारे पास हो गया, ये ऑप्शन करेक्ट हो गया, ऑप्शन क्या करेक्ट हो गया, ये वाला थर्ड पार्ट यहाँ पर इसमें इसका हल दर्शा रहा है। डन, तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। फिर हम आते हैं नेक्स्ट पे और अगले क्वेश्चन को देखते हैं भाई अगला मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कौन सा है। चलो भाई बिल्कुल सही, ओके। तो नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन प्रश्न नंबर चार है और इसमें दिया हुआ है भाई के का मान हमें ज्ञात करना है जब x का मान दो है और y का मान एक है और समीकरण हमारे पास ये है। ठीक है भाई, अब यहां पे देखिए भाई x का मान दो और y का मान एक है जो कि इस समीकरण का हल है। भाई इस समीकरण का हल है, हल का मतलब क्या? तो भाई बड़ी देर से हम यही चीज डिस्कस कर रहे थे कि हल का मतलब यह होता है कि x और y का वह मान जिस पर यह समीकरण संतुष्ट होती है, यानी कि सेटिस्फाई करती है, तो उसे कहा जाता है कि भाई ये x और x और y का मान इस समीकरण का हल है। डन। तो भाई इसने तो कहा है ये इसका हल है, अब उसी के अकॉर्डिंग हमें ज्ञात करना है k का मान, और वो कैसे ज्ञात होगा तो इसके हल में हम देखेंगे। भाई जैसा कि हमें क्वेश्चन में दिया हुआ है x का मान है दो, ठीक है, और y का मान है एक, जो कि इस समीकरण का हल है। तो यानी हम लिखेंगे दो एक्स प्लस में तीन वाई बराबर में k हमें दिया हुआ है। अब इस एक्स वाई को यहां पर हम रखेंगे और k का मान निकलेगा, जो कि मैं लिख सकता हूं दो गुने में दो प्लस में तीन गुने में भाई y का मान कितना है एक, तो एक लिखा, x का मान दो है तो हमने दो लिखा, बराबर में k लिख दिया। ठीक है भाई, दो दूनी चार आ गया और तीन एकम तीन आ गया और बराबर में k है। अब ये चार तीन तो सात आ गया, तो भाई यहां पर क्या चीज है, सात आ गया है k का मान। भाई k का मान सात आ चुका है। डन। तो यही इसका आंसर है, ये आप नोट कर सकते हो, ये भी आपके एक या दो मार्क्स के क्वेश्चन में आता ही है। ओके, ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ऐसे क्वेश्चन आपके बनते ही बनते हैं। उसके बाद हम आते हैं नेक्स्ट पे और अगले क्वेश्चन को देखते हैं। भाई इसका आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए। हम आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन क्या है, तो भाई अगले क्वेश्चन की बात करते हैं तो यहाँ हमारे पास है यदि बिंदु एक दो, भाई कोई एक बिंदु है जो कि आपका है एक दो दिया हुआ है, भाई ये तो दे रखा है, तो क्या आप उस रेखा का का समीकरण दे सकते हैं जिस पर वह बिंदु स्थित है, मतलब ये बिंदु किस समीकरण के ऊपर स्थित है, क्या वो आप बता सकते हैं। उसके बाद इस प्रकार के कितने समीकरण हो सकते हैं, तो भाई मान लो कि एक ये कोई बिंदु है जो कि ये बिंदु है, ठीक है, जो कि मैंने मान लिया एक और दो इसका मान है, ठीक है, इससे पास होने वाली ये रेखा होगी भाई, ये रेखा जो है वो इससे पास होकर जा रही है, ठीक है भाई। क्या इसके समीकरण हम दे सकते हैं? तो इसकी बात करें तो यहां पर मैं हल लिखता हूं और जो बिंदु दिया हुआ है भाई, जो बिंदु हमें दे रखा है, ठीक है, बिंदु जो हमें दे रखा है वो है एक और दो, और ये इस रेखा से पास होता हुआ जा रहा है भाई, इस रेखा से ये बिंदु पास होता हुआ जा रहा है। अब भाई इस रेखा से पास जा रहा है, इस रेखा के समीकरण, तो यहां पर आप देखिए x एक है और y दो है, यानी x का दुगना y है। क्या मैं इसमें ऐसा लिख सकता हूं कि भाई y बराबर में दो एक्स, क्या ये लिखा जा सकता है, y बराबर में दो एक्स। अब देखिए क्या ये बिंदु इसको सेटिस्फाई कर रहा है, संतुष्ट कर रहा है? तो भाई मैं अगर यहां पर x का मान एक रखता हूं तो भाई देखो दो गुने में एक, x का मान एक रखा और y का मान दो रखा, क्या बराबर है? तो दो एकम दो और दो बराबर आ रहा है, बिल्कुल आ रहा है, यानी कि जो हमने ये समीकरण रखी है ये बिल्कुल सही है, ठीक है भाई। भाई ये तो आगे, तो इसने पहले क्वेश्चन में कहा था कि ऐसे समीकरण बताइए जो जिससे कि ये बिंदु पास हो रहा है, तो हमने बता दिया कि ये समीकरण है, इससे ये बिंदु पास हो रहा है, ठीक है। उसके बाद क्वेश्चन में कहा है इस प्रकार के कितने समीकरण हो सकते हैं, तो भाई इसी बिंदु से यही देख लो भाई, इस बिंदु से कितनी रेखाएं खींची जा सकती है, तो भाई एक रेखा आप ऐसे खींच दो, एक ऐसे खींच दो, सॉरी ज्यादा नीचे से चली गई है, इसको भाई ऐसे खींच दो, ठीक है, इसको ऐसे खींच दो, ऐसे खींच दो, ऐसे खींच दो, अरे कितनी रेखा हो सकती है, तो दुनिया भर की, मतलब इनफाइनाइट, अनंत रेखाएं खींची जा सकती है इससे, ठीक है, अनंत रेखाएं। तो यहां पर आप कह सकते हो भाई अनंत रेखाएं खींची जा सकती है। अब बोलोगे सर एक आधा एग्जाम्पल तो बताओ, ऐसे थोड़ी बस कह दिया तो कह दिया, एक आधा एग्जाम्पल बताओ, यानी एक समीकरण बनाए एक आधा और समीकरण बना के दिखाओ, तब ना माने कि हाँ भाई हाँ बिल्कुल अलग अलग समीकरण बन सकते हैं। तो भाई यहां देखिए अगर मैं लिखता हूं y बराबर में x प्लस में एक, अब बताइए क्या ये संतुष्ट कर रहा है? भाई मैंने ये भी लिखा कि भाई x से एक ज्यादा है y ज्यादा है, तो मैंने वही लिखा है। अगर मैं x का मान यहां पर एक रखता हूं जो कि यहां दिया हुआ है, प्लस में एक है और y का मान दो है, क्या ये बराबर आ रहा है? तो भाई बिल्कुल आ रहा है। अब उसके बाद मैं नेक्स्ट कर देता हूं क्या कि y बराबर में मैंने कर दिया दो एक्स, दो एक्स क्यों हम तीन एक्स लिख देते हैं, तीन एक्स माइनस में एक लिख सकते हैं, क्या ये इसमें संतुष्ट हो रहा है? तो भाई बिल्कुल हो रहा है। देख सकते हो x का मान जैसे ही मैं इसमें अंदर एक रखूंगा तो तीन गुने में एक माइनस एक बराबर में दो, तो यहां हम देख सकते हैं तीन में से एक गया दो और ये गया दो, मतलब ये भी संतुष्ट हो रहा है। यानी अभी तो मैंने तीन ही एग्जाम्पल दिए हैं, अभी तो बहुत सारे एग्जाम्पल बन सकते हैं इसके। ओके, तो ऐसा नहीं कि आपने ये लिखा पीछे ये आंसर दिया हुआ है तो ये सही है ये गलत है, नो, इसके बहुत सारे आंसर बन सकते हैं। और जैसा कि इसमें पूछा हुआ है इस प्रकार के कितने समीकरण हो सकते हैं, तो हम कह सकते हैं क्या, तो इस तीन को लिखने पे यहां पर मैंने लिख दिया भाई ये फर्स्ट हो गया, ठीक है, ये सेकंड हो गया और ये थर्ड हो गया, और हम कहेंगे इस प्रकार के, इस प्रकार के अनंत समीकरण खींचे जा सकते हैं। ठीक है, डन। ये क्वेश्चन यहां पर समाप्त होता है। ओके भाई, हर कंसेप्ट यहां पर क्लियर हो गया, डन। ठीक है भाई, बहुत बढ़िया। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगले क्वेश्चन देखते हैं भाई, अगला मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन किस टाइप का है। हाँ जी, अगला हमारा क्या है, तो ये उदाहरण का प्रश्न है, प्रश्न नंबर छह, और इसमें कहा गया है x प्लस वाई बराबर सात है, इसका आलेख खींचना है। भाई ये आपको दे रखा है, इसका आलेख खींचना है। अब देखो आलेख कैसे खींचा जाएगा, तो आलेख की बात की जाए तो मैंने यहां पर लिखा भाई x प्लस में y बराबर सात, तो ये तो ठीक है, ये आ गया हमारे पास, जो कि इसके हल में आ रहे हैं। यहां से क्या करो कि x को रहने दो, y को उधर भेज दो, भाई ऐसा कर सकते हैं। भाई आप y को भी रहने दे सकते थे, x को उधर भेज सकते थे, दोनों में से आप कोई भी काम कर सकते हो। ठीक है, हमने फिलहाल y को भेज दिया। ठीक है, अब देखो यहां पर हमें एक बॉक्स बनाना है और इस बॉक्स को पूरा कंप्लीट करना है। और बॉक्स कैसे बनता है, तो इसमें हमें पता है कि भाई पहले ऊपर x होता है और नीचे y होता है, और ये हमेशा ऐसा ही होता है, कभी आप इसको उल्टा नहीं लिख सकते, ऊपर x होगा और नीचे y होगा। ओके, अब देखो इसमें क्या करना है, आपको y का मान रखना है, y का कुछ भी मान रख लो जो आपको अच्छा लगे। ठीक है, जो आपको अच्छा लगे वो मान रखो, कोई दिक्कत नहीं है। तो जैसे कि मैंने y का मान रख दिया भाई, क्या सात, सात नहीं, हम y का मान चार रख देते हैं। तो भाई अगर मैं लिखूं y का मान चार, ठीक है भाई, आप जीरो एक दो तीन चार पाँच, माइनस में एक, माइनस में दो, माइनस में तीन, कुछ भी रख दो, हर कोई सही रहेगा। ठीक है, बस ऐसे नंबर रखना जो थोड़े छोटे हो ग्राफ में आ जाओ, आ जाए, ये नहीं कि आप रख रहे हो एक रख रहे हो पाँच, पाँच रख रहे हो और एक रख रहे हो एक सौ पाँच रख रहे हो, तो एक सौ पाँच तो बहुत ज़्यादा हो जाएगा, ग्राफ में बड़ा बड़ा ग्राफ बन जाएगा, तो उसमें थोड़ी दिक्कतें आएगी बनाने में, गलत वो भी नहीं होगा लेकिन वो दिक्कतें आएगी बनाने में। लेकिन फिलहाल क्या है, आप उसको थोड़ा सा छोटे नंबर लो, जैसे कि मैंने चार ले लिया, तो चार के अकॉर्डिंग क्या होगा, अगर वाई चार लिया हमने तो एक्स का मान कितना होगा, भाई हम लिखते हैं जब y बराबर चार है तो x बराबर आएगा सात माइनस चार यानी तीन है, यानी मैंने y को चार लिखा तो x तीन आ गया। ठीक है, और जब हम y को लेते हैं तीन, जब हम y को लेते हैं तीन तो x कितना आएगा, तो ये आएगा भाई सात माइनस तीन यानी चार, यानी अगर मैं y को तीन लेता हूं तो ये चार आएगा। ठीक है भाई, अगर हम y को ले लेते हैं, जब y का मान दो ले लेते हैं तो x कितना आएगा, तो x की बात करें तो सात माइनस दो यानी कि पांच आएगा। भाई यहां पर अगर मैं y को दो लेता हूं तो x का मान पांच आएगा। भाई ये चीज हमारे पास आ गई, डन। अब इसका हम बनाएंगे ग्राफ, और ग्राफ कैसे बनेगा, तो भाई एक रेखा हमने ये खींची और एक रेखा ये खींची, भाई ये दो रेखाएं खींच गई हमारे। ठीक है, इसमें हमें पता है कि ये होता है x अक्ष, ये x डैश कहा जाता है, इसे y अक्ष कहते हैं, जो y है और y डैश है, और जो डैश वाला है वो नेगेटिव होता है, ऋणात्मक होता है, और जो सिर्फ y और x है वो पॉजिटिव होता है। और वो कैसे, तो यहां पर हम इसको लिखते हैं एक दो तीन चार पांच और छह। इसकी बात करें तो यहां पर भी एक दो तीन चार पाँच। इसकी बात करें तो भाई माइनस एक, माइनस दो, माइनस तीन, माइनस चार, माइनस पाँच। यहाँ पे बात करें तो भाई माइनस एक, माइनस दो, माइनस तीन, माइनस चार और माइनस पाँच। भाई ये चीज हो गया हमारे पास, डन। अब भाई ये जो हमें पॉइंट्स दे रखे हैं, ये जो हमें सारे पॉइंट दे रखे हैं, निर्देशांक दे रखे हैं, उसको हम यहाँ पर दर्शाएंगे। और वो कैसे, तो पहला हमारे पास ये है तीन चार, एक्स का मान तीन है तो वाई का चार है, तो हम यहां से गए एक्स पर तो तीन गए और वाई पर गए तो चार गए। भाई देखो पहले क्या कर रहा है कि एक्स पर तीन चलना है, तो एक्स पर चलते गए भाई एक दो तीन, तीन पे आ गए, ठीक है। अब इसने कहा वाई पर चलो कितना चार, तो वाई किधर है, ऊपर चार है ना भाई, प्लस का चार है तो ऊपर होगा, अगर ये माइनस चार होता तो नीचे जाते हैं, लेकिन इसने प्लस का चार कहा है तो हम यहां से ऊपर चलेंगे, तो एक दो तीन चार, भाई जो ये चार है उस पर ही जाएगा यहाँ पे, तो ये हमने बिंदु यहाँ पर लगा दिया, जो कि कितना आ गया भाई हमारे पास, तो ये आ गया भाई एक्स तीन है और वाई चार है, भाई ये चीज आ गया, डन। उसके बाद आते हैं नेक्स्ट पे, तो अगला क्या है, तो एक्स चार है और वाई तीन है, भाई एक्स चार और वाई तीन, यानी एक्स पर चार, यहां से चलेंगे भाई एक, एक आ गया, दो आ गया, तीन आ गया, चार, एक्स चार आ गया, ठीक है। और वाई तीन मतलब ऊपर तीन जाएगा तो एक दो तीन, भाई ये तीन यहां जाएगा, ये आ गया हमारे पास, जिसको हम लिख सकते हैं चार तीन, भाई ये दूसरा बिंदु आ गया। अब तीसरे बिंदु की बात करें तो भाई क्या है, तो x पांच है तो y दो है, तो भाई यहां से चले x पे पांच पे और y पे कितना आएगा दो पे, मतलब ये बिंदु आ गया हमारे पास, जो कि कितना आ रहा है पांच और दो आ रहा है, भाई ये हमारे पास आ गया। अब इन तीनों को हम मिला देंगे, भाई तीनों को मिला देंगे तो भाई किस तरीके से होगा, तो यहां से हम कह सकते हैं भाई मैंने कुछ इस तरीके से पॉइंट को मिला दिया, भाई ये हमारे पास आ गया, डन। तो ये एक रेखा खींच गई यहाँ पे, भाई ये एक रेखा यहाँ पर खींच चुकी है, जहां पर हम देख रहे हैं भाई ये तीनों पॉइंट एक ही रेखा पर है। और ये चीज बिल्कुल ध्यान रखना, जब भी आप कोई रेखा खींचते हो, याद रखना, जब भी आप कोई रेखा खींचते हो तो उस रेखा पर जो भी बिंदु आपने लिए हैं वो सारे एक ही रेखा पर आएंगे, ठीक है। और इसमें कभी भी आप तीन पॉइंट लेना, ठीक है, जिससे कि अगर आपकी कहीं गलती है तो वो कंफर्म वहां पता चल जाएगी कि हाँ आप गलत कर रहे हो, फिर उसे ठीक कर लोगे, ठीक है। और अगर दो पॉइंट रहेंगे तो अगर आप सही हो तो, तो ठीक है, लेकिन अगर कोई से पॉइंट में आपने, आपने प्लस माइनस की गलती कर दी तो आप गलती पकड़ नहीं पाओगे। इसलिए आपको मैं सजेस्ट करूंगा कि आप ये ऐसे ही तीन बिंदु निकालना, एक दो तीन बिंदु निकालना, कोई ज़्यादा टाइम नहीं है, बस ये रहेगा कंफर्मेशन कि आपका आंसर ठीक ही रहेगा। तो यहाँ पर आप इस रेखा को खींचा, इसमें तीन बिंदु रखे और तीनों पॉइंट बिल्कुल एक ही रेखा पर आ रहे हैं, मतलब कि आपका आंसर ठीक है और आपने इस समीकरण का आलेख खींच दिया है। और अब तो कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए कि भाई इस समीकरण का आलेख कैसे खींचा जाता है, तो भाई अब तो कोई प्रॉब्लम नहीं। चलो भाई ठीक है, इसका स्क्रीनशॉट ले लो, फिर हम आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। और अगर कोई भी प्रॉब्लम होती है तो भाई कमेंट बॉक्स में बॉक्स में जरूर कमेंट करना कि भाई यहाँ पर इस पॉइंट पर इस टाइमिंग पे यहाँ पर हमें कोई दिक्कत आई है और क्या दिक्कत आई है वो लिख देना, उसको फिर सॉर्ट आउट किया जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, ठीक है। चलो भाई, और कुछ भी नया चीज़ चाहिए भाई, कुछ नया मिस है, मिस है कोई चीज़ नहीं बताई है तो वो भी आप सजेस्ट कर सकते हो। वैसे तो ऐसा कुछ मिलने वाला नहीं है, लेकिन फिर भी कोई बात नहीं, आप देख लेना। चलो उसके बाद क्या है, नेक्स्ट पे आते हैं। नेक्स्ट हमारे पास क्या है, प्रश्न नंबर पांच और पांच की बात करते हैं, जो कि प्रश्नावली चार दशमलव तीन का है, इसके भी सेकंड पार्ट में है। और यहाँ पर हम देख पा रहे हैं निम्नलिखित आलेखों में प्रत्येक आलेख के लिए दिए गए विकल्पों से सही समीकरण का चयन कीजिए, जो कि आकृति चार पॉइंट सात, ये आकृति चार पॉइंट सात है, ठीक है। अब इस आकृति में एक रेखा खींची हुई है। अब ये रेखा जो है वो इनमें से कोई एक रेखा है, मतलब इनमें से किसी एक रेखा का आलेख यहां पर खींचा हुआ है, ग्राफ ये खींचा हुआ है। अब आपको बताना है इनमें से किस रेखा का ग्राफ ये है, ठीक है। तो भाई ये कैसे बनाया जाएगा, बताया जाएगा। तो इसके लिए हमारे पास तीन बिंदु दिख रहे हैं भाई, एक दो तीन, मतलब पहला बिंदु क्या है तो माइनस एक तीन है, दूसरा बिंदु क्या है जीरो दो है, और तीसरा बिंदु क्या है दो जीरो है। भाई ये चीज हमारे पास है। ओके भाई ये तीन चीजें हमारे पास है, डन। अब भाई इन तीनों बिंदु को यहां पर हमें चेक करना है। चेक कैसे करेंगे, अगर मैं माइनस एक और तीन रखता हूं, मतलब एक्स की जगह माइनस एक रखता हूं और तीन रखता हूं, जैसे कि मैंने टेस्ट किया इसका वाला, इसमें कौन कौन से पास हो रहे हैं। पास होने का मतलब क्या है, तो x का मान माइनस एक रखोगे, y का तीन, तो y तीन रखा और x की जगह माइनस एक, क्या ये बराबर आ रहा है? तो भाई नहीं आ रहा भाई, माइनस एक और प्लस दो कितना होता है, प्लस का एक होता है, तीन एक के बराबर नहीं होता, तो ये टेस्ट फेल हो गया। तो ये तो पहले ही काट दो कि भाई तो गलत है, पहला वाला ही फेल हो गया। उसके बाद इसको सेकंड पे टेस्ट करेंगे तो भाई y कितना है, तो y को हमने रखा हुआ है तीन, बराबर में x कितना है तो माइनस एक और ये माइनस दो है। तो यहां से हम देख रहे हैं तीन बराबर में माइनस एक और माइनस दो कितना होता है तो माइनस तीन होता है। तो तीन क्या माइनस तीन के बराबर होगा? तो भाई बिल्कुल नहीं, नहीं होगा तो काट दो उसे, ये भी बराबर नहीं है, अब बराबर नहीं है तो ये भी कट गया। उसके बाद इस थर्ड पार्ट को चेक करते हैं। थर्ड पार्ट में हम देख पा रहे हैं भाई y क्या है तो तीन है, तीन लिखा, x की जगह भाई क्या है तो माइनस एक्स है तो भाई माइनस वन रखा, ठीक है भाई, एक मिनट, माइनस एक्स तो माइनस रखा और एक्स की जगह माइनस एक है और प्लस में दो ये आ गया। अब इसको अगर मैं सॉल्व करता हूं तो क्या आ रहा है ये भाई तीन तो ठीक है, माइनस माइनस प्लस होगा और प्लस दो आ रहा है, और ये हमने देखा तीन बराबर में तीन आ रहा है, यानी कि ये तो अभी तक सही चल रहा है, पहले वाला पॉइंट के लिए ठीक चल रहा है, ठीक है। अब क्या करते हैं भाई इसी पॉइंट को लास्ट वाले में भी चेक कर लेते हैं एक बार। तो भाई लास्ट में चेक करूंगा तब क्या आएगा, तो भाई लास्ट में मैंने चेक किया भाई ये तो आ रहा है तीन बराबर तीन आ रहा है। इसकी बात करें तो भाई x का मान रखा माइनस एक, ठीक है, y का मान रखा तीन, तो हमने रखा भाई दो गुने में तीन और बराबर में छः, ये आ रहा है भाई। इस पॉइंट पे इसको चेक किया, तीन दूनी छः में से एक गया पांच, और क्या पांच छः के बराबर होता है तो नहीं होता, मतलब ये भी गलत है। यानी इस पहले पॉइंट ने ही डिसाइड कर दिया कि ये तीनों के तीनों गलत हैं और थर्ड पार्ट सही है। भाई फर्स्ट सेकंड और फोर्थ गलत है और थर्ड पार्ट ठीक है। अब जो थर्ड पार्ट ठीक है उसको बाकियों पे भी टेस्ट कर लेते हैं। बाकी कौन से हैं तो जीरो दो और दो जीरो, क्या इन पे भी सेटिस्फाई कर रहा है? तो हम क्या करते हैं तो भाई थर्ड पार्ट को भाई पहले तो चेक किया हमने इस पे, तो ये तो ठीक था। सेकंड वाले पे चेक करेंगे तो y का मान कितना है दो, तो दो लिखा, ठीक है, y का मान दो है, x का मान जीरो तो जीरो लिखा, प्लस दो, क्या ये बराबर है? तो भाई बिल्कुल बराबर है, ये भी बराबर है, यानी ये भी सेटिस्फाई हो रहा है, चलो ठीक है। उसके बाद थर्ड की बात करते हैं, थर्ड क्या है, दो जीरो, तो दो जीरो रखेंगे तो x का मान दो है और y का मान जीरो, तो y जीरो रखा, x की जगह दो रखा, प्लस में दो है, ये घट के जीरो आ रहा है, मतलब ये भी ठीक है। यानी हमने यहाँ पर तीनों पॉइंटों को इस पर चेक कर लिया और तीनों बराबर आ रहे हैं, तो आ रहे हैं तो इसका मतलब थर्ड पॉइंट सही होगा। तो यहां पर हम इसमें थर्ड पॉइंट पॉइंट को चुन सकते हैं कि भाई ये थर्ड पॉइंट इस दिए हुए ग्राफ जो आलेख है उसका समीकरण है। ओके, चलो भाई इसको मैं इरेज करता हूं और आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन देखते हुए अगला मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कैसा है, चलो। ओके, तो नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं जो कि प्रश्न नंबर छह, और ये क्या कहता है, तो भाई ये कह रहा है कि एक अचर बल लगाने पर एक पिंड द्वारा किया गया कार्य जो है, मतलब क्या है, एक अचर बल आप एक पिंड पे लगा रहे हो, पिंड मतलब कोई भी वस्तु है उस पर आप लगा रहे हो, ठीक है। तो यहां पर हम कह रहे हैं एक अचर बल मतलब एक फिक्स बल लगाया जा रहा है एक पिंड पर, और पिंड द्वारा किया गया कार्य जो है पिंड द्वारा तय की गई दूरी के अनुक्रमानुपाती है, मतलब जो पिंड द्वारा कार्य किया जा रहा है वो उस पिंड द्वारा तय की गई दूरी के अनुक्रमानुपाती यानी समानुपाती है, ठीक है। चलो भाई इसको कैसे लिखा जाए, तो पहले हम इसमें मान लेते हैं भाई, क्या माना भाई यहां पर हल में, भाई यहां पर हमने पहले माना कार्य जो है, जो पिंड द्वारा कार्य हो रहा है, भाई मैंने लिख दिया पिंड द्वारा कार्य, पिंड द्वारा कार्य कितना हो रहा है, तो इसको हमने लिख दिया भाई x हो रहा है कार्य, ठीक है। और उसके बाद है भाई पिंड द्वारा तय की गई दूरी, तय की गई दूरी, भाई पिंड द्वारा तय की गई दूरी जो है वो y है, ठीक है भाई। यहां पर एक x हो गया और एक y हो गया, डन, चलो ठीक है। उसके बाद क्या है भाई, इसमें यह कहा गया है कि x जो है y के समानुपाती है, जैसा कि क्वेश्चन में कहा है कि भाई पिंड द्वारा तय की गई दूरी, पिंड द्वारा तय की गई, सॉरी पिंड द्वारा तय की गई दूरी है पिंड द्वारा किया गया कार्य के समानुपाती है। तो हमने यहां पर लिखा कि भाई x जो है, जो कार्य है वो समानुपाती है y के, भाई यही है, यानी कि अगर भाई कार्य बढ़ेगा तो दूरी भी बढ़ेगी, ठीक है, और अगर कार्य घटेगा तो दूरी भी घट जाएगी, भाई ये चीज बात हो रही है। ओके चलो अब इसके बाद क्या है, इसमें भाई समानुपाती का मतलब तो मैंने बता दिया आपको कि भाई एक बढ़ेगा तो दूसरा भी बढ़ेगा और एक घटेगा तो दूसरा भी घटेगा, दोनों आपस में एक ही अनुपात में है, समान अनुपात में है, या फिर कहें अनुक्रमानुपाती भी है, ठीक है। चलो अब इसमें क्या चीज है, जैसे इस समानुपाती को हटाते हो, क्योंकि हमें एक चीज तो पता चल रहा है कि भाई एक बढ़ेगा तो दूसरा ही बढ़ेगा, लेकिन कितना बढ़ेगा ये नहीं पता, ठीक है, ये नहीं पता। ये बताएगा क्या, तो जैसे ही आप समानुपाती हटाते हो तो इसके साथ इसकी वजह, वजह से आ जाएगा के, भाई ये के वाई हो जाएगा, ठीक है भाई, ये चीज आ जाएगा हमारे पास। अब यहां पर क्या चीज हो रहा है भाई, यहां पर हम देख पा रहे हैं एक्स क्या है, कार्य है, के क्या है, के ही आपका वो अचर बल है, यानी ये जो के है वो अचर बल है, ठीक है। यानी हम देखेंगे यहां पर भाई क्या अचर बल लिखा हमने, बल जो है वो के है, ठीक है। जैसे कि आपने साइंस में पढ़ा हुआ है, क्या पढ़ा हुआ है, वर्क जो होता है डब्ल्यू, कार्य जो होता है वो भाई बल और विस्थापन के गुणा के बराबर होता है। मतलब वर्क जो होता है फोर्स और डिस्प्लेसमेंट, यानी फोर्स क्या है आपका बल है, और जो कि बल यहाँ पर के से डिनोट हो रहा है, ठीक है, और जो वर्क जो है वो कार्य है, और जो कि एक्स से हो रहा है, और जो एस जो होता है वो दूरी या विस्थापन कह सकते हो, वो हमारा यहाँ पर वाई हो रहा है। डन। तो ये तीनों चीजें जो है वो इस साइंस के फॉर्मूले से ही बनी है, ठीक है। और इसी को एक, एक पूरे स्टेटमेंट के थ्रू यहाँ पर समझाया गया है, जो कि अगर आपको ये फॉर्मूला पता है तो आप डायरेक्ट लिखोगे, नहीं तो जो आपको दिया हुआ उसके अनुसार तो हमने बना ही दिया, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। चलो भाई, अब इसमें क्या रहा है, इस कथन को दो चरों वाले रैखिक समीकरण के रूप में व्यक्त कीजिए। भाई इसको दो चरों वाले रैखिक समीकरण के रूप में व्यक्त करना है। क्या आपको दिख रहा है दो चर? भाई एक्स और वाई दो चर दिख रहे हैं, ठीक है। क्या रैखिक है ये, मतलब इनकी घात एक है, तो भाई है, यानी दो चरों वाले रैखिक समीकरण तो बना दिया है, लेकिन इसने कहा है दो चरों वाले रैखिक समीकरण के रूप में व्यक्त कीजिए और अचर बल पांच मात्रक लेकर, भाई अचर बल जो है, अचर बल मतलब के का मान पांच लेकर इसका आलेख खींचिए, ठीक है। अब यहां पर लिखेंगे जब भाई अचर बल जो है, जब अचर बल जो कि के है, ये हमें दे दिया है पांच मात्रक दिया हुआ है, ठीक है भाई, पांच मात्रक है, पांच यूनिट कह सकते हैं या फिर मात्रक कह सकते हो भाई। ये चीज हो गया। जब अचर बल के है यानी पांच मात्रक है, तो उस कंडीशन से हमें बताना है कि भाई क्या होगा। तो भाई पांच मात्रक हो गया, पांच मात्रक लेकर इसका आलेख खींचना है, यानी कि हम के का मान पांच यहां पर रख देते हैं, तो x बराबर में पांच वाई हो गया। अब इसको देखते हुए हमें आलेख खींचना है, पहली बात तो है आलेख खींचना है। उसके बाद क्या है, उसके बाद क्वेश्चन में क्या क्या रखा है, यदि पिंड द्वारा तय की गई दूरी दो मात्रक है, यानी क्वेश्चन में कहा है अगर पिंड पिंड द्वारा तय की गई दूरी, दूरी को हमने क्या माना है y, यानी कि अगर y का मान दो है, ठीक है, अगर y का मान दो है तो उस कंडीशन में कार्य कितना होगा वो आपको बताना है, और जीरो है तो उस कंडीशन में भी कार्य कितना है वो हमें ज्ञात करना होगा। तो आलेख से किया हुआ किए किया हुआ कार्य ज्ञात कीजिए, यानी कि हमें कार्य ज्ञात करना है। तो भाई हम क्या करेंगे, सबसे पहले इससे आलेख खींचेंगे। तो भाई पहले तो हम आलेख खींच लेते हैं। तो भाई आलेख कैसे खींचेंगे, तो यहां पर आते हैं भाई। भाई सबसे पहले हमने लिखा भाई समीकरण क्या है, x बराबर में पांच वाई, तो यहां पर लिखा भाई x बराबर में पांच वाई हो गया, ठीक है भाई, ये चीज आ गया। अब इसके अनुसार हमें बॉक्स बनाना है यहाँ पे, भाई बॉक्स बनाना है यहाँ पे, ठीक है भाई, बॉक्स बना देते हैं यहाँ पे, कितना हो रहा है, तो यहाँ पर लिखा भाई x लिखा और ये y लिखा, और यहाँ पर हम y का मान कुछ रखेंगे, क्या रखें, कुछ भी रख देते हैं। मान लो कि मैंने जीरो रखा, भाई y का मान जीरो रखा, तो यहां हम लिख सकते हैं जब y ज़ीरो है। भाई जब y ज़ीरो है तब क्या होगा, तब x का मान कितना आएगा, पांच गुने में जीरो आएगा जो कि पांच आएगा। यानी जब y ज़ीरो है तो x सॉरी पांच गुने में जीरो कितना आएगा, तो जीरो ही आएगा। ठीक है भाई, यहाँ पर भाई x का मान जीरो आ गया और y का मान जीरो हमने रखा था, यानी हम कह सकते हैं दोनों जीरो आ गए। ठीक है भाई, ये आ गया। उसके बाद हम क्या करते हैं, तो उसके बाद अगर मैं रखता हूं x y का मान, भाई जब y का मान हम रखेंगे एक तो x का मान कितना होगा, तो ये हो जाएगा पांच गुने में एक यानी पांच हो जाएगा। ठीक है भाई, ये चीज आ गया। ओके, यानी कि अगर मैं रखता हूं y का मान एक तो x का मान पांच हो जाएगा। ठीक है भाई, अब उसके बाद हम देखते हैं जब y का मान मैं रख देता हूं माइनस एक, तब x का मान कितना होगा, तो ये हो जाएगा भाई पांच गुने में माइनस में एक आएगा और इसको गुना किया तो भाई माइनस पांच आ रहा है। तो यानी कि अगर मैं यहां पर y का मान माइनस एक रखता हूं तो ये माइनस पांच आ जाएगा। ये हमारा यहां पर बॉक्स बन गया। अब इसी के अनुसार हम यहां पर आलेख खींचेंगे, और आलेख कैसे खींचेगा, तो यहां देखिए भाई आलेख खींच देते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। यहां पर हमने ये खींचा y अक्ष और ये खींच दिया x अक्ष। ठीक है, इसमें हमने यहां पर एरोडा बना दिए। इसमें हमारी नंबरिंग हो जाएगी भाई एक दो तीन चार पाँच छः सात। इधर की बात करें तो भाई ये माइनस एक आएगा, माइनस दो, माइनस तीन, माइनस चार, माइनस पाँच, माइनस छः और माइनस सात। ठीक है, ऊपर देखें तो ये एक आएगा, दो आएगा, तीन आएगा, चार आएगा और पाँच आएगा। नीचे की बात करें तो भाई माइनस एक, माइनस दो, माइनस तीन, माइनस चार। भाई ये हमने बना दिया, डन। अब इसके अकॉर्डिंग भाई ये जो हमारे पास बन चुका है, जिसमें हम देख पा रहे हैं ये एक्स अक्ष है, ये एक्स डैश है, ये वाई है और ये वाई डैश है, ये आ चुका है हमारे पास। अब इस बॉक्स के अकॉर्डिंग यहाँ पर हम ग्राफ बनाने वाले हैं। ठीक है भाई, बना देते हैं, कोई दिक्कत नहीं। तो यहाँ पर हम देख पा रहे हैं भाई एक्स जीरो और वाई जीरो, यानी बिंदु कहाँ है, तो ये पॉइंट जो है वो है मूल बिंदु, जिसका बिंदु क्या होता है तो जीरो जीरो होता है। तो मैं इसको लिख सकता हूँ, ये जीरो जीरो आ गया। ठीक है भाई, ये पहला बिंदु आ गया। ओके, उसके बाद क्या है, x का मान पांच है और y का मान एक है। तो x का मान पांच की बात करें तो कहाँ आएगा, तो x पे चलेंगे पांच, तो एक दो तीन चार पांच, x पे पांच गए। और कहा है इसने y पे एक जाना है, मतलब एक कहाँ जाएंगे, ऊपर जाएंगे, तो एक बॉक्स ऊपर जाएंगे तो यहां आएंगे, ये आ गया हमारे पास। और ये बिंदु क्या आ गया हमारे पास, तो ये आ गया x पांच है और y एक है। याद रखना जब भी ये ऐसे ब्रैकेट में आप निर्देशांक निर्देशांक लिखते हो तो हमेशा पहले x और बाद में y आता है, हमेशा पहले x और बाद में y आएगा। डन, ठीक है भाई, दूसरा बिंदु हो गया। तीसरे की बात करते हैं, इसने कहा x का मान माइनस पांच है, माइनस पांच कहाँ जाएंगे, तो इसके लिए इधर जाना पड़ेगा, तो एक दो तीन चार पांच, भाई माइनस पांच आ गया। फिर कहा y का मान माइनस एक, मतलब वो ऊपर जाएगा कि नीचे, तो भाई ऊपर तो y प्लस होता है, नीचे y माइनस होता है, तो मतलब यहां से नीचे आएगा, तो ये बिंदु आ गया हमारे पास।
और जिसका मान कितना आ गया तो भाई माइनस पांच और माइनस एक आ गया, भाई ये चीज आ चुका है। डन। अब इसमें हम इसका आलेख खींचेंगे और आलेख किस तरीके से खींचा जाएगा, तो आलेख की बात की जाए तो यहां पर मैं इस तीनों बिंदुओं को मिला देता हूं। भाई ये तीनों बिंदु मिल चुके हैं, भाई ये हमने बना दिया यहाँ पे, ये पूरा आलेख बन गया, जो कि ये रेखा थी, मतलब ये जो हमारे पास आ, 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 समीकरण है, जो दो चरों वाला रैखिक समीकरण है, उसका आलेख यहाँ पर खिंच चुका है। और इसका हम यहाँ पर नाम भी लिख देंगे, जो कि है कितना, x बराबर में पांच वाई, भाई ये लिख दिया हमने, ये इस समीकरण का आलेख खींच चुका है। अब क्वेश्चन में जो कहा था, क्या कहा है भाई कि भाई जब y का मान दो है, जब y का मान दो है तो उस कंडीशन में हमारा कार्य कितना होगा। तो भाई y के मान दो की बात करें तो भाई यहां पर मैं इसके अकॉर्डिंग निकाल सकता हूं। जब y का मान दो है तो भाई मैं यहीं लिख देता हूं, जब y का मान हमारा दो आएगा तो x का मान कितना आएगा, तो भाई पांच गुने में दो आएगा, तो लिख देते हैं पांच गुने में दो यानी दस आएगा। यानी हम यहां पर कह सकते हैं जब y का मान भाई y दो है तो x का मान कितना आएगा, तो पांच गुने में दो यानी कि दस आ जाएगा। ठीक है भाई, और ये फर्स्ट वाला हो गया। सेकंड की बात करें, जब y का मान जीरो है तो उस कंडीशन में क्या होता है, x का मान होगा पांच गुने में जीरो यानी जीरो। यानी देख सकते हैं जब हमारे पास तय की गई दूरी जीरो है तब भाई आपने कार्य कितना किया है, तो जीरो किया है। भाई बोलोगे सर हमने तो बल लगाया ना, जैसे क्या होता है दीवार पर आप बल लगा रहे हो, भाई बहुत बल लगाया आपने, बहुत मेहनत की, ठीक है, क्या दीवार खिसक जाएगी? क्या खिसक जाएगी? तो नहीं खिसकेगी। जब दीवार खिसकी ही नहीं तो आपने कुछ काम किया, कोई बाहर से बंदा आके देखेगा भाई क्या काम कर रहा था, भाई बहुत मेहनत की हमने, हमने दीवार को बहुत धक्का दिया, तो भाई कहाँ धक्का दिया, हमें तो खिसका हुआ नहीं दिख रहा। जब कोई कार्य हुआ ही नहीं है, जब कार्य हुआ ही नहीं, मतलब कि जब कोई दूरी उसने तय की ही नहीं, जब दीवार खिसकी नहीं तो कोई कार्य होगा ही नहीं। यानी कि वही चीज यहां पर है, अगर यहां पर आपने कोई दूरी तय नहीं की इसका मतलब आपका कार्य जीरो है, तो यहां पर कार्य का मान जीरो आ गया, यानी एक्स का मान जीरो आ गया। डन। तो भाई फिलहाल ये तो साइंस के तरीके से हो गया और, और हमने गणित के तरीके से भी यहाँ पर निकाल दिया है कि भाई अगर y का मान दो है तो x दस होगा और y का मान जीरो तो x का मान जीरो होगा, और हमने इसका आलेख भी यहाँ पर खींच दिया है। तो आप इसका भी स्क्रीनशॉट ले सकते हो और इसका भी स्क्रीनशॉट ले सकते हो। ये क्वेश्चन यहाँ पर समाप्त होता है और ये भी एक मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये आपके एग्जाम में या टेस्ट में मोस्टली पूछा जाता है। ओके, तो इसकी प्रैक्टिस जरूर करनी है। ओके, तो अब आते हैं नेक्स्ट पे और अगले की बात करते हैं। भाई अगला क्वेश्चन किस टाइप का है वो भी देख लेते हैं। इसको मैं इरेज करता हूं।
हम्म ओके, तो आते हैं नेक्स्ट पे। तो हमारा नेक्स्ट हमारा प्रश्न नंबर आठ है और ये भी एक मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एनसीईआरटी का, क्योंकि एनसीईआरटी में एक ये भी क्वेश्चन एक सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जो मोस्टली आपके एग्जाम में उठकर आ ही जाता है। चलो भाई देखते हैं इसमें क्या है। तो यहाँ आपको दे रखा है कि अमेरिका और कनाडा जैसे देश में तापमान को फ़ारेनहाइट में मापा जाता है, ठीक है। जैसे कि आप लोगों को पता है हम इंडिया में टेम्परेचर को कैसे नापते हैं, तो भाई भाई डिग्री सेल्सियस में नापते हैं। और वो कैसे, तो भाई जैसे कि आप लोग कहते हैं भाई गर्मी है बहुत ज़्यादा, 40 डिग्री 40 डिग्री टेम्परेचर हो गया है, तो 40 डिग्री टेम्परेचर क्या होता है, तो 40 डिग्री सेल्सियस होता है, ठीक है भाई। अगर कहते हैं भाई बहुत ठंड हो गई है, पाँच डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर आया, तो पाँच भी क्या है डिग्री सेल्सियस में। तो भाई हमारे इंडिया में तो क्या होता है कि भाई डिग्री सेल्सियस में टेम्परेचर को नापा जाता है, मोस्टली इसी में नापा जाता है। अब देखो ये डिग्री सेल्सियस में नापते हो और कभी कभी आप बोलते हो भाई बुखार आ गया हमें और टेम्परेचर है एक सौ दो डिग्री, एक सौ दो डिग्री यानी बहुत ज़्यादा टेम्परेचर हो गया। और आप लोगों को पता है भाई पानी जो उबलता है वो सौ डिग्री पे उबल जाता है, तो क्या आपका तापमान सौ डिग्री के पानी से भी ज़्यादा हो जाता है? भाई सौ डिग्री सेल्सियस पे पानी उबलता है और उस पानी में अगर उंगली डाल दो तो कंफर्म है उंगली जल जाएगी आपकी, ठीक है। तो क्या जब बुखार आता है तो एक सौ दो डिग्री यानी वो बहुत ज़्यादा हो गया, तो क्या उस पानी से भी ज़्यादा गर्म होते हैं हम? तो भाई ऐसा तो नहीं होता कि भाई छूते आपका हाथ जल जाए, इतना तो नहीं होता। तो फिर क्या होता है वो, तो वो होता है आपका टेम्परेचर डिग्री फ़ारेनहाइट में होता है, वो डिग्री फ़ारेनहाइट में होता है, वो डिग्री सेल्सियस में नहीं होता। डिग्री सेल्सियस की बात की जाए तो वो अलग होता है, वो मुश्किल से वो 37 38 डिग्री सेल्सियस तक ही होता है वो, ठीक है, इतने डिग्री तक ही रहता है अगर डिग्री सेल्सियस में देखा जाए तो। और फ़ारेनहाइट में देखा जाए तो वो 102 तक पहुंच चुका है, यानी फ़ारेनहाइट एक अलग से मापक यंत्र है, मतलब मापक मापने का तरीका है, टेम्परेचर मेजर करने का तरीका है, जो कि मोस्टली अलग-अलग देशों में नापे जाते हैं। फॉर एग्जांपल अमेरिका या कनाडा या फिर कहा जाए और भी बहुत से देश हैं, बड़े-बड़े देश हैं जहां पर ये टेम्परेचर जो है फ़ारेनहाइट में नापा जाता है। हमारे इंडिया में डिग्री सेल्सियस में नापा जाता है, और भी बहुत से देश हैं, कहीं केल्विन में नापा जाता है, और भी बहुत सी चीज़ें हैं। लेकिन भाई इनका कुछ रिलेशन भी होता होगा। रिलेशन क्या कि भाई कितने फ़ारेनहाइट पे कितने डिग्री सेल्सियस हो जाता है, भाई आपस में कुछ रिलेशन होता है, तो वो बिल्कुल होता है। और वो क्या होता है तो यहाँ देखिए, तो यहाँ पर कह रखा है भाई अमेरिका और कनाडा जैसे देश में टेम्परेचर को, तापमान को फ़ारेनहाइट में मापा जाता है, ठीक है, जबकि भारत देश में तापमान को सेल्सियस में नापा जाता है, ठीक है भाई। अब ये कह रखा है यहां फ़ारेनहाइट को सेल्सियस में निरूपित करने वाले एक रैखिक समीकरण दिया हुआ है, यानी इस फ़ारेनहाइट को सेल्सियस में कन्वर्ट करना या सेल्सियस को फ़ारेनहाइट में कन्वर्ट करने के लिए एक रिलेशन यानी एक रैखिक समीकरण आपको दे रखा है, ठीक है। तो यहां आप देख सकते हो एफ बराबर होता है नौ बटे पांच सी प्लस में बत्तीस, यानी कि अगर टेम्परेचर मान लो जीरो डिग्री सेल्सियस है, जीरो मतलब बहुत ठंड हो गई भाई, बहुत ठंड, जीरो डिग्री सेल्सियस बर्फ पड़ जाएगी उतने में तो, चलो भाई। तो भाई टेम्परेचर अगर जीरो डिग्री पर आ गया तो उस कंडीशन में क्या होगा, तो जीरो डिग्री सेल्सियस मतलब सी का मान जीरो रखोगे, जीरो रखते ही पूरा जीरो हो जाएगा और एफ का मान सिर्फ बत्तीस बचेगा। यानी जब हमारे यहाँ पर जीरो डिग्री सेल्सियस होता है तो उस कंडीशन में उसी को अगर फ़ारेनहाइट में कहा जाए तो भाई बत्तीस डिग्री फ़ारेनहाइट आ जाएगा उसके अंदर, ठीक है। क्या हो जाएगा, बत्तीस डिग्री फ़ारेनहाइट हो जाएगा, एफ का मान कितना हो जाएगा, बत्तीस हो जाएगा।
ये आपका रिलेशन बन रहा है। उसी तरीके से सी के अलग अलग मान पर अलग अलग वैल्यूज हम निकाल सकते हैं। चलो भाई ठीक है। अब इसमें कहा गया है क्या, फर्स्ट जो इसमें पार्ट कहा गया है कि भाई सेल्सियस को एक्स अक्ष और फ़ारेनहाइट को वाई अक्ष मानकर ऊपर दिए गए रैखिक समीकरण का आलेख खींचिए। मतलब ये जो हमें दे रखा है इसमें हम क्या करेंगे, सेल्सियस को एक्स मानेंगे यानी सी को एक्स मानेंगे, फ़ारेनहाइट को वाई मतलब एफ को वाई मानेंगे और उससे हम एक रैखिक समीकरण खींचने वाले हैं। ठीक है, सॉरी आलेख खींचने वाला, पूरा रैखिक समीकरण तो बनाएंगे। तो भाई जैसे कि मैं अगर इसको एक्स और इसको इसको वाई मानता हूं तो भाई एफ का मान वाई हो जाएगा, बराबर में नौ बट्टे में पाँच एक्स हो जाएगा और प्लस में बत्तीस आ जाएगा। भाई ये एक रैखिक समीकरण बन चुकी है जो कि देख सकते हो। भाई दो चर हैं, ठीक है, और उनकी घात एक है, मतलब दो चर का रैखिक समीकरण है, ये बन चुका है। इससे हम इसका आलेख खींचेंगे। चलो भाई आलेख खींचते हैं, कोई दिक्कत नहीं। भाई यहां पर हमारे पास आ गया y बराबर में नौ बटे में पांच एक्स प्लस में बत्तीस, ठीक है, ये आ गया। और इसका एक बॉक्स बनाया हमने यहाँ पे, ठीक है, ये लिखा x और y लिख दिया। यहां पर हम क्या करते हैं भाई, इसमें इसके मान को रखना शुरू करते हैं। भाई कितना कितना मान आएगा, तो भाई इसमें हम क्या करते हैं, x का मान कुछ रखते हैं। क्या रखे पहले, तो भाई x का मान अगर मैं जीरो रखता हूं, <coughs> लिखा भाई जब x बराबर जीरो है, ठीक है, जब x का मान जीरो होगा तो उस कंडीशन में ये पूरा जीरो हो जाएगा और y का मान कितना आ गया, तो ये आ गया भाई नौ बटे में पांच गुने में जीरो प्लस में बत्तीस का आ जाए, ये पूरा जीरो जीरो मतलब सिर्फ बत्तीस बचा, ठीक है, y का मान बत्तीस, यानी जब x जीरो है तो y बत्तीस है, ठीक है। अब यहां पर हम क्या करते हैं, x का मान कुछ और रखते हैं, कुछ और क्या रखेंगे, तो x का मान मान लो मैंने रख दिया दस, ठीक है, जीरो के बाद दस, देखो ऐसा मान रखना जिससे दशमलव में ना आए। जैसे कि मान लो मैं एक रखता हूं यहाँ पे, तो भाई नौ बटे में पाँच, तो इसको भाग करोगे तो ये पाँच से भाग हो जाएगा, तो ये आ जाएगा वन पॉइंट एट आ जाएगा, और वन पॉइंट एट आएगा तो भाई वन पॉइंट एट को आपको आलेख में दिखाना थोड़ा मुश्किल हो जाएगा, इसलिए पॉइंट को अलग ही रखो, ऐसे नंबर रखो जिससे प्रॉपर कट जाए। तो भाई हम यहाँ पे रखेंगे जो पाँच से कट जाए, तो पाँच से क्या दस रख दें, दस से कट जाएगा, चलो भाई दस कर देते हैं, या फिर हम पाँच भी रख सकते हैं या फिर माइनस पाँच भी रख सकते हैं, तो वही कर सकते हैं। क्या करते हैं, माइनस पाँच रखते हैं, तो भाई माइनस पाँच रखा मैंने एक्स का मान, जब हमने x का मान माइनस पाँच रखा तो उस कंडीशन में क्या होगा, तो y बराबर कितना हो जाएगा, नौ बटे में पाँच गुने में माइनस पाँच और प्लस में बत्तीस आ रहा है। भाई पाँच से एक कटा एक पर भाई माइनस एक हो गया, नौ एकम नौ मतलब माइनस नौ प्लस में बत्तीस आ गया, और भाई बत्तीस में से नौ गया कितना बचेगा भाई, भाई बत्तीस में से नौ गया तो बचा तेईस, तो हम यहां पर कह सकते हैं यह आ गया तेईस, ठीक है भाई, यानी y का मान तेईस आ गया जब हमने x का मान रखा माइनस पाँच, यानी x का मान माइनस पाँच रखा तो y का मान तेईस आ गया, ठीक है भाई। अब जब हम x का मान रखते हैं भाई माइनस दस रख देते हैं, X का मान रख दिया हमने माइनस दस रख दिया, ठीक है। जब हम x का मान माइनस दस रखते हैं तो उस कंडीशन में क्या होगा, तो उस कंडीशन में भाई यहाँ पर हमने रखा y बराबर में नौ बटे में पाँच गुने में माइनस दस प्लस में बत्तीस, और भाई पाँच से काटा पाँच दूनी दस माइनस दो हो गया नौ दूनी अट्ठारह, यानी माइनस अट्ठारह प्लस में बत्तीस, भाई ये आ गया, ठीक है। भाई माइनस अट्ठारह प्लस में बत्तीस हो गया, भाई इसमें से देखा तो कितना आ रहा है, तो भाई ये आ रहा है हमारे पास चौदह, भाई ये रख दिया हमने चौदह आ गया, डन। तो भाई यहां पर हम देख सकते हैं भाई हमारे पास आ रहा है भाई अगर हमने माइनस दस रखा तो ये चौदह आ गया, ठीक है भाई ये चीज आ गई। अब इसका हम बनाते हैं आलेख, और आलेख कैसे खींचेगा, तो आलेख की बात करते हैं तो यहां पर हम बनाते हैं सबसे पहले ये बनाया हमने, इसमें हमारे पास हो जाएगा ये, ठीक है, एक मिनट, हम्म ये हमने यहाँ पर आलेख सा बना दिया जिसमें हम कह सकते हैं भाई आ, ये एरो भी बना दिया इसके अंदर, ये चीज आ गया, डन। अब इसमें क्या करते हैं, हमें जाना है बत्तीस तक। बत्तीस तक कैसे जाएंगे, तो बत्तीस तक जाने के लिए मैं दो दो का गैप लूंगा, तो दो चार छः आठ दस बारह चौदह सोलह, भाई बत्तीस तो नहीं आ रहा, चार चार का गैप लेना पड़ेगा। भाई आपको क्या करना है, ग्राफ में ऐसे मैनेज करना है भाई, ऐसे मैनेज करना है कि पूरे के पूरे नंबर इसमें आ जाए, ठीक है। तो भाई कैसे मैनेज होगा, तो भाई इसमें हम देख पा रहे हैं वाई बत्तीस तक जाना है, तो हमें इसका चार चार का गैप लेना पड़ेगा, यानी चार दूनी आठ, चार तिया बारह, चार चौक सोलह, चार पंचे बीस, चार छः चौबीस, चार सत्ते अट्ठाईस, चार अठे बत्तीस, चार निम छत्तीस और चार दाएं चालीस। भाई ये चीज़ हो गया, चार के पहाड़े में हो गया। उसके बाद भाई देखा जाए x का मान कहाँ तक जा रखा है, तो भाई दस तक जाना है। तो भाई इसमें भी एक चीज़ याद रखना, अगर आपने यहाँ चार का गैप लिया तो आपको हर जगह चार का ही गैप लेना पड़ेगा, कहीं आप अलग नहीं कर सकते, यानी कि इधर भी चार का ही गैप लेना पड़ेगा। ये नहीं इधर आपके अंक कम है तो दो दो का गैप ले लो, नो, इसमें फिर आपका गलत हो जाएगा। आपको सेम गैप लेना है, चार आठ बारह सोलह बीस और चौबीस और अट्ठाईस, इस तरह से जा रहा है। इधर की बात करें तो भाई माइनस चार माइनस आठ माइनस बारह माइनस सोलह, इस तरह से है। नीचे भाई माइनस चार और माइनस आठ, भाई ये चीज़ हमारा चल रहा है, डन। अब भाई आते हैं इसके आलेख को बनाने में, तो यहाँ पर हम क्या देख पा रहे हैं, x जीरो है और y बत्तीस है, यानी x पर नहीं चले और y पर बत्तीस तक चले गए, भाई ये बिंदु आ गया हमारे पास, ठीक है, यानी x है आपका जीरो और y है बत्तीस, ठीक है। सेकंड की बात करते हैं, x का मान माइनस पांच है और y का मान है तेईस, भाई x का मान कितना है माइनस पांच, मतलब माइनस चार से थोड़ा ज्यादा होगा, और भाई y कितना है तेईस, भाई इसको आगे लेके जाएंगे तो यहाँ पर तेईस, मतलब ये थोड़ा सा नीचे आएगा, भाई ये बिंदु आ गया हमारे पास, ठीक है। और इस बिंदु को हम लिख सकते हैं भाई माइनस पांच और तेईस आ गया, ठीक है भाई, दूसरा आ गया। उसके बाद नेक्स्ट भाई x का मान माइनस दस है और y चौदह, भाई माइनस दस कहाँ आएगा तो इन दोनों के बीच में आएगा, और चौदह की बात करें तो इन दोनों के बीच में चौदह आएगा, तो यहां पर लेके आ गया भाई, ये हमारे पास हो रहा है माइनस दस और चौदह आ गया। ठीक है, अब भाई इन तीनों को एक रेखा में ज्वाइन करेंगे, तो रेखा में ज्वाइन करेंगे तो कैसे होगा भाई, ये ज्वाइन कर दिया हमने, ठीक है, ये आ गया हमारे पास, हमने एक रेखा खींच दी है भाई, एक रेखा पूरी खींच दी, इसमें एक बिंदु, दो बिंदु और तीन बिंदु आ चुका है। डन, चलो ठीक है। अब भाई इसमें क्या करते हैं, यहां पर हम इसमें समीकरण का नाम लिखेंगे, क्योंकि उस समीकरण का ही तो यह आलेख खींचा है, तो हम यहां पर लिखेंगे समीकरण का नाम, जो कि है y बराबर में नौ बटे में पांच और x और प्लस में भाई बत्तीस, भाई ये चीज हो गया, y बराबर में नौ बटे में पांच प्लस में x प्लस में बत्तीस, सॉरी प्लस में x प्लस बत्तीस है। ठीक है भाई, अब इसके बाद भाई क्या है भाई, ये आलेख तो खींच चुका है, जैसा कि क्वेश्चन में कहा था कि इसका आलेख खींचे, भाई इसने कहा था x और y अक्ष मानकर ऊपर दिए गए रैखिक समीकरण का आलेख खींचे, और ये आलेख खींच चुका है, मतलब ये फर्स्ट पार्ट तो यहाँ पर कंप्लीट हो चुका है। तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो कि हमने इसका ग्राफ खींच दिया। डन, चलो ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट की बात करें तो नेक्स्ट क्या है हमारे पास, तो भाई अगले की बात करें तो नेक्स्ट हमारे पास है यदि तापमान 30 डिग्री सेल्सियस है, इसने कहा यदि तापमान 30 डिग्री सेल्सियस है तो फ़ारेनहाइट कितना होगा। अब देखो यहां पर क्या है भाई, समीकरण हमारे पास क्या थी, तो भाई ये है F बराबर में नौ बटे में पांच C प्लस में बत्तीस है। ठीक है, इसने कहा है जब तापमान 30 डिग्री, मतलब लिखेंगे जब C का मान है 30 डिग्री सेल्सियस, तो उस कंडीशन में फ़ारेनहाइट में तापमान कितना होगा, तो इसको यहां पर रखेंगे भाई, रखा तो ये आ रहा है नौ बटे में पांच गुने में तीस प्लस में बत्तीस आ रहा है, भाई इसको काटा तो भाई पांच छः तीस, छः निम चौवन आ रहा है और प्लस में बत्तीस कर दिया और इसको जोड़ा तो पाँच तीन आठ, ये छियासी डिग्री फ़ारेनहाइट ये आ चुका है एफ का मान। चलो भाई ठीक है, एफ का मान कितना आ गया, मतलब फ़ारेनहाइट में टेम्परेचर 86 डिग्री फ़ारेनहाइट आ चुका है जब 30 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर था। ओके भाई यहां पर की चीज क्या होगी कि अगर आपको टेम्परेचर 30 डिग्री सेल्सियस है तो उस कंडीशन में फ़ारेनहाइट में वो 86 डिग्री फ़ारेनहाइट हो चुका है। डन, कैसे कन्वर्ट करते हैं ये समझ में आ गया, चलो भाई ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट का है यदि तापमान 95 डिग्री फ़ारेनहाइट है, जो कि लगभग आपके बॉडी टेम्परेचर के अकॉर्डिंग होता है, जो कि लगभग 96 के आसपास होता है, तो इसने 95 पूछा हुआ है, कोई नहीं, तो उतने के आसपास आपका डिग्री सेल्सियस में टेम्परेचर निकलने वाला है। चलो भाई निकालते हैं कैसे निकलेगा, तो इसका आप स्क्रीनशॉट ले लो। फिर हम निकालते हैं सेकंड को, सॉरी थर्ड वाले को। तो यहां पर लिखा है भाई जब फ़ारेनहाइट आपको दे रखा है 95 डिग्री फ़ारेनहाइट, जब ये दे रखा है तो उस टेम्परेचर उस टाइम पे भाई ये हमारे पास इसका समीकरण दे रखा है। अब इस एफ के मान को यहाँ पर रखेंगे तो ये 95 आ गया, बराबर में 9 बटे में 5 सी प्लस में 32 आ गया। इस 32 को उठा के इधर लाएंगे तो 95 माइनस में 32 बराबर में 9 बटे में 5 सी, भाई ये चीज़ आ जाएगा। ओके, अब भाई 95 में से 32 को घटाएंगे कितना होगा, तो भाई पंचानवे में से 32 को घटाएंगे तो ये आ जाएगा 6 3 9, मतलब तिरसठ आ जाएगा। और इस साइड आ रहा है भाई 9 बटे में 5, इस 5 को ऊपर ले आते हैं तो ऊपर लाओगे तो 5 गुना में आएगा, 9 गुना में नीचे भाग में आएगा और बराबर में सी है, ठीक है। अब भाई नौ सत्ते तिरसठ आ चुका है और सात पंचे पैंतीस, मतलब ये आ गया 35 डिग्री सेल्सियस जो होता है ये सी होता है। यानी कि हम यहां पर देख पा रहे हैं कि अगर टेम्परेचर 95 डिग्री फ़ारेनहाइट है तो उस कंडीशन में सेल्सियस डिग्री कितना होता है, तो भाई 35 डिग्री सेल्सियस होता है। डन, चलो भाई ठीक है, ये भी यहां पर कंप्लीट होता है, हमने यहां पर देख लिया है। उसके बाद हम नेक्स्ट आते हैं, यदि तापमान जीरो डिग्री सेल्सियस है तो फ़ारेनहाइट में तापमान क्या होगा, और यदि फ़ारेनहाइट में जीरो डिग्री फ़ारेनहाइट है तो सेल्सियस तापमान कितना होगा, ये दोनों चीज देख लेते हैं। चलो भाई इसका आप स्क्रीनशॉट ले लो, ये तीसरा पार्ट हमारा कंप्लीट हो गया है। चौथे पार्ट की बात करते हैं, इसमें भी हमारे पास हो जाएगा F बराबर में है नौ बटे में पांच सी प्लस में बत्तीस है। इसमें कहा है जब भैया कितना आ गया, जब डिग्री सेल्सियस भाई कितना है टेम्परेचर C का मान भाई जीरो डिग्री सेल्सियस आ गया है, उस कंडीशन में क्या होगा भाई, उस कंडीशन में फ़ारेनहाइट कितना होगा, तो भाई F का मान हमने लिखा नौ बटे में पांच और C का मान जीरो प्लस में बत्तीस, ये आ रहा है। जीरो को जैसे इससे गुना करोगे तो कितना होगा, तो जीरो हो जाएगा। अब जीरो हो जाएगा तो बचा क्या, तो सिर्फ बत्तीस बचा, यानी बत्तीस डिग्री फ़ारेनहाइट आ गया। जब तापमान जीरो डिग्री सेल्सियस था तब फ़ारेनहाइट में तापमान जो था वो बत्तीस डिग्री है। ओके चलो भाई, उसके बाद नेक्स्ट का है, अगर तापमान फ़ारेनहाइट में जीरो है, यहां पर लिखेंगे जब F बराबर में जीरो फ़ारेनहाइट है तो उस कंडीशन में C निकालना है, तो इसको यहां पर रखेंगे, तो ये रखा जीरो बराबर में नौ बटे में पांच सी प्लस में बत्तीस है, ठीक है। इस बत्तीस को उठा के इधर ले आते हैं तो भाई माइनस बत्तीस बराबर में नौ बटे पांच नीचे नौ बटे पांच सी आ गया। इस पांच को ऊपर लेके जाएंगे तो माइनस बत्तीस गुने में पांच और ये नौ सॉरी पांच आएगा ऊपर और नौ नीचे बटे में आ जाएगा और ये सी आ गया। भाई इसको गुना करते हैं तो भाई बत्तीस पंचे एक सौ साठ हो जाएगा, भाई इसको गुना किया तो एक सौ साठ आ गया माइनस का और बटे में नौ है और ये आ गया सी। इसको हमने भाग किया तो कितना आ रहा है लगभग, तो ये आ रहा है नौ दाएं नब्बे, चलो ठीक है, और नौ अठे बहत्तर, ये लगभग अट्ठारह मतलब सत्रह, सत्रह पॉइंट समथिंग आ रहा है। <coughs> तो हम यहाँ पर लिखते हैं भाई नौ एकम नौ आ जाएगा, ठीक है, और हमें हमारे पास बचा सात मतलब सत्तर और नौ सत्ते तिरसठ आ गया, दशमलव में, और नौ सत्ते तिरसठ आ गया, ठीक है, लगभग सेवन सेवन इतने डिग्री सेल्सियस आ रहा है माइनस का, जब तापमान जीरो डिग्री फ़ारेनहाइट था। याद रखना जब तापमान जीरो डिग्री फ़ारेनहाइट है तब सेल्सियस में तापमान सत्रह पॉइंट सात सात डिग्री सेल्सियस आ गया। ओके, तो भाई इसका भी आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो। ये चौथा क्वेश्चन भी यहाँ पर समाप्त होता है। उसके बाद आते हैं हम पांचवें पे। भाई पांचवें पार्ट में देखते हैं भाई ये क्या कह रहा है, ठीक है। चलो इसको, इसको स्क्रीनशॉट ले लो। पांचवें में कह रहा है क्या ऐसा भी कोई तापमान है जो फ़ारेनहाइट और सेल्सियस दोनों के दोनों, दोनों के लिए संख्यात्मक समान होता है, यानी जब टेम्परेचर जितना डिग्री सेल्सियस होता है उतना ही फ़ारेनहाइट भी होता है। क्या कोई ऐसा टेम्परेचर है जिस पर दोनों समान हो जाए? तो उसके लिए क्या होगा, तो उसके लिए हम निकालेंगे कि भाई <clears throat> हमने लिखा जब F बराबर में C हो जाए, ये कौन सा लॉ, मतलब ये कौन सा टेम्परेचर है जब एफ सी के बराबर होगा, इसको हम निकाल लेते हैं। निकलेगा कैसे, तो यहाँ पर F लिखा बराबर में नौ बटे में पाँच सी प्लस में बत्तीस है, ठीक है। लेकिन इससे कहा है F और C बराबर है, यानी मैं इसको भी C लिख सकता हूँ, भाई इसको भी C लिख दिया, F तो C के बराबर है, ठीक है। अब हम क्या करते हैं, <clears throat> इस C को इधर ले आते हैं, बत्तीस को इधर, माइनस बत्तीस बराबर में नौ बटे में पाँच सी माइनस में सी आ गया। इसमें हमने क्या किया भाई, एलसीएम ले लिया तो पाँच आएगा और ये पाँच इससे गुना होगा तो नौ सी माइनस में पाँच सी बराबर में माइनस बत्तीस। इस पाँच को इधर गुना करेंगे तो भाई माइनस बत्तीस गुने में पाँच आएगा, बराबर में नौ में से पाँच गया तो चार सी आ गया। इस चार को नीचे ले आते हैं तो माइनस बत्तीस गुने में पाँच बटे में चार आ गया, बराबर में सी आ गया, चार अट्ठे बत्तीस आ गया, माइनस आठ बचा आठ पंचे चालीस, मतलब माइनस चालीस डिग्री सेल्सियस ये आ गया। यानी कि जब सेल्सियस माइनस चालीस डिग्री है तब फ़ारेनहाइट भी माइनस चालीस होगा। चेक कर लें क्या भाई, चेक कर लेते हैं। भाई हमें पता है एफ बराबर होता है नौ बटे में पांच सी प्लस बत्तीस, भाई यही होता है। सी का मान जब माइनस चालीस तब फ़ारेनहाइट भी बराबर होना चाहिए, यानी हम इस सी की जगह रखेंगे क्या भाई, माइनस चालीस डिग्री प्लस में बत्तीस आ गया और ये एफ आ चुका है। अब इससे हम काटते हैं, एफ से इसको काट दिया, पांच अट्ठे चालीस, ये आ गया नौ अट्ठे बहत्तर, यानी माइनस बहत्तर प्लस में बत्तीस आ गया है। इसको जब मैंने घटाया भाई माइनस बहत्तर प्लस बत्तीस कितना आएगा, तो भाई ये माइनस चालीस आएगा, डिग्री सेल्सियस आ गया, सॉरी फ़ारेनहाइट आ गया। तो यहां पर हम देख सकते हैं F का मान कितना आ चुका है, तो भाई F का मान 40 डिग्री माइनस में और C का मान 40 डिग्री माइनस में, यानी कि दोनों संख्यात्मक बराबर हैं। यानी इसमें जो पूछा था ऐसा कोई तापमान है, तो भाई हाँ है, ऐसा एक तापमान है माइनस फोर्टी डिग्री, इस पर सेल्सियस और फ़ारेनहाइट दोनों के दोनों आपस में बराबर होते हैं। तो ये आपका कौन सा भाई पांचवा कंसेप्ट भी क्लियर होता है कि भाई C माइनस फोर्टी है तब जाकर तब F भी माइनस फोर्टी होगा। तो इसको मैं यहीं पर लिख देता हूं, इसी टाइम पे F भी माइनस फोर्टी होगा, ये दोनों चीजें सेम आएगी। ओके, तो इसका भी आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो। ये भी पांचवा पार्ट खत्म होता है। उसके बाद हम आते हैं नेक्स्ट पे और नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं भाई अगला क्वेश्चन कैसा मोस्ट इंपॉर्टेंट वाला है। चलो भाई हाँ जी, अगले की बात करें तो अगला हमारा उदाहरण का क्वेश्चन है जिसमें लिखा है समीकरण ये दो एक्स प्लस में एक बराबर में एक्स माइनस तीन को हल कीजिए और हल को संख्या रेखा और कार्तीय तल पर निरूपित कीजिए। मतलब दो जगह अलग अलग निरूपित करने हैं कि भाई इसको इस कोई भी हमारे पास ऐसी समीकरण होती है उसको हम संख्या रेखा पर कैसे निरूपित करते हैं और उसको हम कार्तीय तल पर कैसे निरूपित करते हैं, इन दोनों के बारे में चर्चा करेंगे। और तुम्हें बता दूं ये क्वेश्चन भी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, मोस्टली आपके टेस्ट में या एग्जाम में ऐसे क्वेश्चन पूछे ही जाते हैं कि भाई एक समीकरण दिया जाएगा और उसको आपको संख्या रेखा पर और कार्तीय तल पर दोनों पर अलग अलग निरूपित करना होगा। चलो भाई इसको हल करते हैं। तो यहां पर सबसे पहले भाई हल में आते हैं, यहां दे रखा है भाई दो एक्स प्लस में एक बराबर में एक्स माइनस में तीन। तो इसको पहले समीकरण को सॉल्व करेंगे कैसे, तो x को एक तरफ ले आते हैं, इस x को उठा के इधर लाए तो भाई दो एक्स माइनस में x आएगा, एक को इधर लेके चले गए तो माइनस तीन और माइनस एक आ गया, ये बच्चा भाई सिर्फ x और ये हो गया माइनस चार, यानी x का मान माइनस चार आ चुका है। चलो भाई ये आ गया। अब इसको दर्शाना है फर्स्ट किस पे, तो संख्या रेखा पर। भाई पहला है संख्या रेखा। संख्या रेखा कैसी होती है, तो भाई ये एक रेखा होती है संख्या रेखा, जिसके अंदर हम देखते हैं भाई बीच में कहीं जीरो है, इधर होता है भाई एक दो तीन, इस साइड की बात करें तो माइनस एक माइनस दो माइनस तीन माइनस चार और माइनस पाँच, इस तरह से चलता रहता है। ठीक है, इसमें कहा गया भाई संख्या रेखा पर दर्शाना है, तो संख्या रेखा पर ये जब दर्शाएंगे किसको, x बराबर में माइनस चार को, तो भाई माइनस चार एक्स, देखो एक चीज याद रखना, जब भी x आए तो आपको ऐसे रेखा खींचनी है, संख्या रेखा की बात कर रहा हूं मैं, संख्या रेखा जब भी खींच रहे हैं, जब भी x आए तो ऐसे खींचनी है। अगर यही क्वेश्चन में y होता है यहां पर तो आप ऐसे ना खींचकर ऐसे खींचते, भाई ये हमारा वर्टिकल ही खींचा जाता। ठीक है, तो भाई ऐसे खींचा जाता y में, लेकिन अभी फिलहाल x है तो हम ऐसे ही खींचेंगे। अब इसने कहा है x का मान माइनस चार है, यानी हम इसमें क्या कर रहे हैं भाई, माइनस चार पर यहां पर गोला लगाएंगे। ठीक है, एक एरो बनाएंगे ऐसे, और यहां पर लिख दिया x बराबर में माइनस चार। ये हमारा संख्या रेखा का आंसर आ चुका है कि जब भी अगर हमें किसी समीकरण को संख्या रेखा पर दर्शाना है तो यहां पर हम इसका मान इस तरीके से रखेंगे। डन, चलो ठीक है, ये आप इसको नोट कर लीजिए। उसके बाद हम आते हैं नेक्स्ट सेकंड पार्ट पर, कार्तीय तल पर कैसे दर्शाया जाता है। तो कार्तीय तल की बात की जाए तो मैं इसको इरेज करता हूं, इसको ही इरेज करते हैं, इसका तो आपने स्क्रीनशॉट ले लिया होगा। सीधे अब सेकंड पार्ट पर आते हैं। तो सेकंड पार्ट की बात की जाए तो यहां पर मैं इसको थोड़ा सा इरेज कर देता हूं। हम्म, यहां पर यह बनाया, सेकंड पार्ट की बात कर रहे हैं यहां पर, इसमें मैंने एक ये बना दिया, ये क्या हो गया, ये आपका y अक्ष हो गया, ये आपका x अक्ष हो गया। जैसा कि हमने थोड़ी देर पहले भी पढ़ा था कि भाई इस तरीके से y और x होता है हमारे पास, जिसमें हम ऊपर भी एक दो तीन इस तरह से लाइन लिखते हैं, नीचे माइनस एक माइनस दो माइनस तीन माइनस चार माइनस पाँच, ऐसे ही ना ग्राफ बनता है, ग्राफ ऐसे बनता है। क्वेश्चन में कहा है x बराबर माइनस चार, माइनस चार मतलब x पर हम यहाँ माइनस चार पर आएंगे, तो भाई x पर हम आ गए माइनस चार पर। और आपको जैसा कि मैंने पहले भी कॉन्सेप्ट में भी बताया था कि जब सिर्फ x दिया रहे, जब सिर्फ x दिया रहे उस कंडीशन में जब आप ग्राफ बनाते हो तो वो ग्राफ y अक्ष के समांतर होता है। यानी कि x बराबर माइनस चार यहां लिया, ये एक रेखा इस तरीके से खींची जाएगी जो कि हमारी भाई इस तरीके से खींची जाएगी जो कि हमारी y अक्ष के समांतर हो गया, इसका समीकरण का नाम हो जाएगा x बराबर माइनस चार। ये आपका कार्तीय तल था, उस पर हमने ये रेखा दर्शा दी है कि ये रेखा इसके समांतर आ गई है। वही अगर ये y होता तो हम y पर खींचते और वो x के समांतर होता। ओके चलो, तो यहाँ पर ये क्वेश्चन ये कंप्लीट हो चुका है, सेकंड पार्ट भी हमने बना दिया है। ये भी फिर बता रहा हूँ कि ये भी आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ऐसे क्वेश्चन बनते ही बनते हैं। ओके चलो भाई, ये क्वेश्चन यहाँ पर समाप्त होता है। फिर हम आते हैं नेक्स्ट पे और अगले क्वेश्चन को देखते हुए अगला किस टाइप का क्वेश्चन है। हाँ जी, अगले की बात करते हैं तो यहाँ हमें दे रखा है एक चर वाले और दो चर वाले रैखिक समीकरण, जो ये हमें दे आ, ये समीकरण एक दे रखा है। तो इसमें क्या रखा है, एक चर और दो चर के समीकरण के रूप में इसको का ज्यामिति निरूपित कीजिए। भाई इसको ज्यामिति निरूपित करने का मतलब क्या है, ग्राफिकली आपको दर्शाना है। तो इसमें भी कहा गया है एक चर और दो चर की बात कर रहे हैं। तो एक चर और दो चर की बात की जाए तो ये वही है जो हमने पिछले क्वेश्चन में पढ़ा था। इसमें संख्या रेखा ये एक चर होता है, कार्तीय तल ये क्या होता है, दो चर होता है। अब इसी के अकॉर्डिंग होता है, तो यही हम सेम इसमें करने वाले हैं, तो यहां पर भी करने वाले हैं, जो कि हमें दे रखा है कितना, दो एक्स प्लस में नौ दे रखा है। यहां पर हल लिखा हमने और लिखा भाई दो एक्स प्लस में नौ लिख दिया। यहां से हम x का मान निकालेंगे तो भाई ये नौ उस साइड जाएगा तो भाई माइनस नौ आ गया, ठीक है। और भाई दो गुना में है तो नीचे भाग में आ जाएगा, ये आ गया x का मान क्या आ गया, माइनस नौ बट्टे दो आ गया। डन, चलो ठीक है। इसको हम पहले एक चर की बात करें, एक चर मैंने जैसा बताया था कि भाई एक चर का मतलब संख्या रेखा, संख्या रेखा पर कैसे दर्शा रहे हैं, तो भाई ये हमने संख्या रेखा लिखी जिसमें हम ये देख पा रहे हैं भाई संख्या रेखा है। और इसको अगर मैं भाग करता हूं तो भाग करके कितना आएगा, तो इसको अगर हम भाग करेंगे तो माइनस चार दशमलव पांच आ रहा है। तो यहां पर भी लिखते हैं, यहां पर जैसे कि हमने एक जीरो लिखा, यहां पर एक आ रहा है, दो आ रहा है, तीन आ रहा है। इधर की बात करें तो भाई एक आ रहा है माइनस का, फिर माइनस दो है, फिर माइनस तीन है, माइनस चार है और माइनस पाँच है और माइनस छः है। भाई ये चीज चल रही है। उसके बाद इसमें कहा गया है कि भाई एक चर में दर्शाना है तो कैसे दर्शाया जाएगा, तो फिर से वही चीज हमारी क्या भाई, इन दोनों के बीच में 4.5, तो यहां पर लिखा हमने, इस पर ये एरो डाला और x का मान कितना आ रहा है भाई माइनस नौ बटे में पांच, पांच नहीं दो है।
माइनस नौ बटे में दो, ये आ चुका है। डन। तो भाई इसको हमने, ये जो हमें समीकरण दे रखी है, इसको हमने एक चर वाले रैखिक समीकरण, एक चर वाले ज्यामिति के रूप में निरूपित कर दिया है। डन। तो ये भी क्वेश्चन यहाँ पर समाप्त होता है, यानी फर्स्ट पार्ट हमने यहाँ पर कंप्लीट किया। उसके बाद हम आते हैं सेकंड पार्ट पर, दूसरे पार्ट को देखते हैं भाई कैसे होगा। तो दूसरे पार्ट के लिए ज्यादा कुछ नहीं करना, इसमें ही थोड़ा सा बदलाव करता हूँ जिससे चीजें और आराम से हो जाएगी, कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पर यहाँ पर इसी को सेकंड पार्ट के अकॉर्डिंग देखा जाए तो भाई x का मान तो इतना ही रहेगा, लेकिन सेकंड पार्ट में हमें कहा है क्या कि दो चर, दो चर मतलब x और y दोनों चाहिए। दोनों का मतलब यहां पर इस तरीके से ग्राफ पूरा बनेगा, जिसे हमने कहा था भाई क्या, कार्तीय तल के अकॉर्डिंग बनाया जाएगा, जो कि हमने ये बनाया, जो कि y है और y डैश है, ये x है, ये x डैश है। और यहाँ की बात की जाए तो इसमें भी लिखेंगे भाई एक दो तीन चार, नीचे भी भाई माइनस एक माइनस दो माइनस तीन माइनस चार, ये बढ़ता जाएगा। ओके, अब इसमें देखते हैं भाई क्या होगा। तो यहां से हम बढ़ते हुए, जैसा कि कहा है भाई x का मान माइनस चार पॉइंट पांच है, यानी हम यहां से देख सकते हैं भाई ये बिंदु यहां पर आ जाएगा, ये बिंदु यहां पर आ गया, जो कि क्या है भाई माइनस चार दशमलव पांच है, वो यहां पर आ जाएगा। ठीक है, अब इसमें रेखा कैसी होगी, तो भाई जैसा कि पिछले में भी देखा था, x का मान अगर है यानी x बराबर माइनस पांच है तो वो y अक्ष के समांतर खींचेगी और रेखा खींचेगी कुछ इस तरीके से। ये रेखा हमारी खींच गई है, जो कि क्या है भाई x का मान कितना है, x बराबर में आ गया माइनस चार दशमलव पांच, और ये समीकरण यहां पर बन चुकी है। यानी इसको, इस समीकरण को हमने दो चर के निर्देशांक, दो चर के ज्यामितीय रूप में हमने दर्शा दिया है और यही इसका आंसर है। आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो। ओके, तो ये भी क्वेश्चन यहां पर समाप्त होता है। फिर हम आते हैं नेक्स्ट पे और देखते हैं अगला मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कैसा है भाई। चलो भाई, हाँ जी, अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे प्रश्न नंबर एक जो है एक्स्ट्रा क्वेश्चंस में यहाँ पर से स्टार्ट होते हैं, जहाँ पर हम देख रहे हैं भाई प्रश्न नंबर एक में कहा जा रहा है समीकरण रूट दो एक्स है और माइनस चार है बराबर पांच वाई है, इसको A X B Y C के रूप में व्यक्त कीजिए और उसके बाद ए बी सी का मान भी हमें ज्ञात करना है। जैसा कि इस क्वेश्चन में हम देख पा रहे हैं भाई, यहाँ पर मैंने लिखा हल, क्वेश्चन हमारे पास है भाई रूट दो एक्स माइनस में चार बराबर में पांच वाई है, इसको इस रूप में दर्शाना है तो उसके लिए क्या करेंगे, हम यहां से y को उठा के इधर लाएंगे क्योंकि इधर बराबर में जीरो है और सारी चीजें लेफ्ट में है, और पहले x है फिर y है फिर कोई अचर संख्या जो कि इसमें तो चार है, तो यहां से पांच वाई को उठा के इधर लाएं तो भैया आ रहे हैं रूट दो एक्स प्लस माइनस में पांच वाई, क्योंकि ये प्लस था इधर आके माइनस होगा, और माइनस चार बराबर में शून्य आ गया। चलो भाई ठीक है, ये चीज आ गया। अब यहां पर क्या चीज हो रहा है भाई, इसमें हम ए बी सी का मान देखेंगे तो ए बी सी का मान क्या आ रहा है, तो यहां पर हम कह सकते हैं भाई x का गुणांक होता है a, यानी a का मान कितना आ गया तो रूट दो आ गया।
भाई y का गुणांक होता है b, तो y का गुणांक माइनस चार है, यानी b का मान आ गया माइनस पांच आ गया, ठीक है भाई। और c जो होता है अचर संख्या, c जो आ गया वो माइनस चार आ गया। ये तीनों चीजें यहां पर आ चुकी है, डन। चलो ठीक है, ये चीज आ गया। उसके बाद भाई क्या हमें यही ज्ञात करना था? तो हाँ, ए बी सी ही ज्ञात करना था और ये ज्ञात हो चुका है भाई, ये ज्ञात बिल्कुल हो चुका है। तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए भाई, ये क्वेश्चन कंप्लीट होता है। फिर हम आते हैं नेक्स्ट पे और अगले क्वेश्चन को देखते हैं अगला मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कैसा है। चलो यहां पर अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो इसमें दिखा है भाई तीन एक्स प्लस चार वाई बराबर सात में x का मान y के रूप में निरूपित कीजिए, भाई y के रूप में व्यक्त कीजिए। भाई कैसे व्यक्त होगा? तो भाई यहां पर की बात की जाए तो मैंने ये हल लिखा और समीकरण है तीन एक्स प्लस में चार वाई बराबर में सात। इसने कहा है x का मान निकालना है और y के रूप में निकालना है, कैसे निकलेगा? तो भाई यहां पर x का मान निकालना है तो तीन एक्स को यहीं रखा, बाकी को उठा के दूसरी तरफ, मतलब सात माइनस में चार वाई आ गया, ठीक है। x की बात की जाए तो कितना आएगा? तो सात माइनस चार वाई और बटे में तीन आ जाएगा, भाई ये भी आ गया। यानी हम यहां से देखते हैं x का मान निकल चुका है और पूछा था क्या, x का मान y के रूप में निकालना था, तो x का मान y के रूप में आ गया, तो बिल्कुल आ गया। तो इस तरह के क्वेश्चंस भी पूछे जाते हैं और आप कंफ्यूज हो जाओगे क्योंकि आपने ऐसे क्वेश्चन किए ही नहीं होंगे, और अब कर लिया तो अब कोई दिक्कत नहीं आएगी, क्योंकि दिक्कत तो मतलब कहा जाए तो मुश्किल तो क्वेश्चन था ही नहीं, बट आपने इस टाइप का क्वेश्चन नहीं किया था, अब तो दिक्कत नहीं आएगी। डन। तो आते हैं नेक्स्ट पर, अगला देखते हैं अगला मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन किस टाइप का है। चलो हाँ जी, अगले की बात करते हैं तो यहां पर लिखा है बिंदु ए जीरो किस अक्ष पर स्थित है, ये कौन से अक्ष पर स्थित है? तो भाई इसकी बात करें, ये मैंने लिखा, ठीक है, ये हमारे पास आ गया जिसमें ये x है, ये x डैश है, ये y है और ये y डैश है, ठीक है। इसके अकॉर्डिंग हम यहां पर देख रहे हैं भाई x तो a है और y जीरो है, भाई x a है और y जीरो है, तो ये कहां पर होगा? जैसे कि मैं यहां लिखता हूं एक दो, यहां लिखा भाई एक और दो, और यहां लिखा माइनस एक और माइनस दो, भाई लिखा माइनस एक और माइनस दो लिखा, यहां पर माइनस एक और माइनस दो लिखा, ठीक है। क्वेश्चन में कहा है एक ए जीरो कहां पर होगा, तो ए तो हमें पता ही नहीं भाई, ए तो कुछ भी हो सकता है, एक दो तीन चार दस बीस सौ पचास कुछ भी हो सकता है। क्या करा जाए, कहां पर स्थित होगा? तो भाई इस ए से नहीं डिसाइड करेंगे, हम डिसाइड करेंगे यहां पर जो जीरो है उससे। यानी एक छोटा सा एग्जांपल लेते हैं, इसकी जगह मैं ले लेता हूं एक जीरो, ये कहां पर है, यानी x का मान एक है और y का मान जीरो है, तो x पर चले एक और y पर नहीं चले क्योंकि y जीरो था। भाई x पर एक चले y पर नहीं चलेंगे, तो भाई x पर एक चले और y पर नहीं चले, मतलब ये बिंदु जो है वो एक और जीरो है, ठीक है भाई। ऐसे ही अगर a तक चला जाए तो सिर्फ x पर ही चलेगा, y पर तो नहीं चलेगा, और y पर जब नहीं चलेगा तो वो x x को छोड़ेगा ही नहीं, यानी कि ये जो बिंदु है वो x पर ही निर्धारित रहेगा हमेशा। यानी हम इसमें कह सकते हैं बिंदु एक्स अक्ष पर, एक्स अक्ष पर स्थित रहेगा। ठीक है भाई, ये जो बिंदु है एक्स अक्ष पर स्थित रहेगा और ये आंसर यहाँ पर कंप्लीट होता है, जो कि मैंने इसका लिख दिया हल। ठीक है, तो ये इसका उत्तर आ चुका है। ओके, तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो। ये क्वेश्चन यहाँ पर समाप्त होता है। फिर हम आते हैं नेक्स्ट पे और अगले क्वेश्चन को देखते हैं भाई अगला मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन क्या है। ओके, चलो हाँ जी, अगले में हमारे पास दे रखा है x प्लस पांच, एक्स प्लस वाई बराबर पांच है का एक हल ज्ञात कीजिए जो y अक्ष पर स्थित होता है। अब देखिए क्या चीज है, जैसा कि हम अभी देखें तो ये हमारे पास, मैं इसको इरेज कर देता हूं, नहीं तो दोबारा ही बनाना पड़ जाएगा हमें। ये हमारे पास है, ठीक है भाई, एक हमने यहाँ पर देख लिया, ये आ गया। इसने कहा है भाई x प्लस वाई बराबर में पांच है, ठीक है, तो भाई इसका एक हल हमें ज्ञात करना है जो y अक्ष पर स्थित हो। भाई किस पर भाई, y अक्ष पर स्थित हो। और y अक्ष पर स्थित मतलब इस अक्ष पर कोई भी बिंदु स्थित होता है। मान लो कि ये बिंदु यहां पर स्थित है, ठीक है, ये बिंदु यहां पर स्थित है, ये y अक्ष पर स्थित है, इसके बिंदु क्या है, इसके निर्देशांक क्या है। तो भाई इसमें देखा जाए तो y तो एक है, लेकिन x पर तो चला ही नहीं। x पर चलने के लिए वो इधर होता या इधर होता, लेकिन वो तो लाइन पर ही है, यानी x पे तो कोई चला ही नहीं। तो यहां पर x जीरो है और y का मान कुछ है जो कि एक है। यानी अगर कोई भी बिंदु y अक्ष पर होता है, अगर कोई भी बिंदु y अक्ष पर होता है तो उस कंडीशन में x जीरो होगा। डन, ये बात समझ में आ गई बिल्कुल। तो यहां पर हम इस चीज को लिखेंगे, भाई इसमें क्या लिख रहे हैं भाई, यहां पर लिखेंगे जब कोई बिंदु बिंदु y अक्ष पर स्थित होगा, भाई जब कोई बिंदु y अक्ष पर स्थित होगा तब x का मान शून्य होगा, x बराबर जीरो होगा। ये चीज याद रखोगे। चलो भाई यहां से हम समझ चुके हैं कि जब कोई भी बिंदु y पर रहेगा तो x का मान शून्य होगा, और जब कोई बिंदु x पर रहेगा तो उस कंडीशन में y का मान शून्य रहेगा, जैसे कि पिछले क्वेश्चन में था। ओके, तो यहां से दोनों कंसेप्ट क्लियर। अब हमने देख लिया कि इसमें हमें एक हल ज्ञात करना है जिसमें कि y, जो कि y x पर है, मतलब x का मान शून्य है, यानी एक पॉइंट आपको दिया हुआ है, क्या x का मान शून्य है। इसको हम यहां पर रखेंगे और y का मान निकाल लेंगे। तो यहां पर हम लिखेंगे जब x बराबर शून्य है तो लिखेंगे तब ये हो जाएगा जीरो प्लस में शून्य प्लस में y बराबर में पांच होगा, और जिससे देखा हमने y बराबर में पांच है तो ये आ गया। तो हम लिख सकते हैं क्या, तो भाई बिंदु y अक्ष पर स्थित, वह भाई बिंदु जो y अक्ष पर स्थित है वह कौन सा है, तो x जीरो और y पांच, यानी कि जीरो और पांच है। चलो भाई ये भी यहां पर कंप्लीट होता है, आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो। डन। अब इसके बाद आते हैं नेक्स्ट पर और अगले को देखते हैं भाई अगला किस टाइप का क्वेश्चन है। ओके चलो भाई इसको हम करते हैं इरेज। हाँ जी, अगला क्वेश्चन हमें दे रखा है समीकरण पांच वाई बराबर में नौ दे रखा है। ठीक है भाई, दो चर वाले रैखिक समीकरण के रूप में निरूपित करना है, वो क्या है हमारे पास ये, तो इसको मैंने यहां लिखा हल। यहां पर हमारे पास है पांच वाई बराबर में नौ है और इसे हमें जैसा कि हम पढ़ पा रहे हैं, जैसा हमने पढ़ा कि भाई दो चर वाले रैखिक समीकरण के रूप में लिखना है इसे, तो भाई दो चर वाला रैखिक समीकरण कैसा होता है, तो वो होता है हमारे पास ए एक्स प्लस में बी वाई बराबर प्लस में सी बराबर में शून्य। भाई ये होता है उसका भाई दो चर वाले रैखिक समीकरण को इस तरह से दर्शाया जाता है, ये उसका व्यापक रूप है जिसे हम जनरल फॉर्म कह सकते हैं। डन। अब भाई इसको हमें वैसे ही लिखना है, तो कैसे लिखेंगे, तो हम क्या करते हैं इस नौ को उठा के इधर लाते हैं, तो ये आ गया पांच वाई माइनस नौ बराबर में शून्य। अब बोलोगे सर उसमें एक्स था इसमें एक्स नहीं है, भाई कैसे होगा, भाई अब तो नहीं होगा, कैसे क्या होगा, तो भाई उसको करने के लिए हम लिख सकते हैं क्या, तो मैं यहां लिख देता हूं जीरो एक्स लिख देता हूं और प्लस में ये आ गया भाई जीरो एक्स प्लस में पांच वाई और बराबर माइनस नौ बराबर जीरो। अब क्या आपको इसमें दो चर दिख रहे हैं, तो भाई एक्स और वाई दो चर दिख रहे हैं मेरे को, क्या वो रैखिक में है, यानी घात एक है इनकी, तो भाई बिल्कुल घात एक है, तो दो चर वाले रैखिक समीकरण बन रहे हैं, तो भाई बिल्कुल बन रहे हैं। तो वही चीज यहाँ कहा गया है कि भाई दो चर वाले रैखिक समीकरण के रूप में निरूपित करना है और ये निरूपित हो चुका है। डन। चलो भाई ठीक है, इसका आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, क्वेश्चन यहीं समाप्त होता है। फिर हम आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हाँ जी, तो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पर एक्स अक्ष के समांतर तथा मूल बिंदु से दो इकाई ऊपर स्थित एक रेखा का समीकरण लिखिए। भाई इसने क्या कहा है, इसने इसमें कहा है कि एक्स अक्ष के समांतर, एक्स अक्ष के समांतर की बात की जाए तो ये दो रेखाएं हैं, ठीक है। इसमें कहा है भाई एक्स अक्ष के समांतर, भाई समांतर और मूल बिंदु से दो इकाई ऊपर, मूल बिंदु से दो इकाई ऊपर एक एक्स अक्ष के समांतर रेखा खींचनी है। तो ये हमने रेखा खींच दी, ये हमारा एक्स अक्ष था, ठीक है, ये वाई है, ये वाई डैश आ गया, ठीक है। तो इस ये जो इसके समांतर है तो इसका हमें समीकरण लिखना है, तो क्या समीकरण होगा, तो ये हम देख पा रहे हैं इससे दो ऊपर है, कितना, तो भाई दो ऊपर है, भाई दो ऊपर है तो इसके अकॉर्डिंग जब ये x के समांतर है तो y बराबर दो और ये इसका आंसर हो गया, यानी इसमें हमारा समीकरण आ गया y बराबर दो और ये इसका आंसर हो गया। डन। तो भाई इसका आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो, ये भी आपके एक नंबर के क्वेश्चन में पूछा जा सकता है। और फिर आते हैं नेक्स्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पे। ओके चलो।
ओके, तो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। हमारा अगला प्रश्न नंबर सात है और इसमें हम देख पा रहे हैं क्या, तो यहाँ भाई समीकरण y बराबर पांच एक्स प्लस में दो दे रखा है। अब कहा इसके कितने हल हो सकते हैं भाई, इसके कितने हल हो सकते हैं, तो भाई हल निकालें क्या, तो भाई हल निकालने की बात की जाए तो यहाँ मैंने लिखा हल, और ये हमारे पास है y बराबर में पांच एक्स प्लस में दो, ये आ गया। अब अगर मैं x का मान जीरो लेता हूं भाई, जब x जीरो है तो y का मान कितना होगा, तो भाई पांच गुने में जीरो प्लस में दो, और पांच को जीरो से गुना के जीरो, जीरो और दो, दो ही आएगा। यानी अगर x का मान जीरो लिया तो y दो आ गया, भाई ये आ गया इसका हल। ठीक है, सेकंड की बात करते हैं, जब x का मान रखोगे एक तो y का मान कितना आएगा, तो ये पांच गुने में एक प्लस में दो यानी पांच कम पांच दो सात, यानी सात आ गया, यानी इसका हल आ गया एक और सात, ये आ गया। अब वैसे ही अगर इसमें दो रखोगे तो पांच दूनी दस, दो बारह आएगा, तीन रखोगे तो पांच या पंद्रह दो सत्रह आएगा, चार रखोगे तो पांच चौक बीस दो बाईस आएगा। अब बताइए क्या आप इसमें फाइंड कर सकते हो कि कितने हल निकल सकते हैं, तो भाई जितने मान रखोगे उतने हल निकलेंगे। और इसके बारे में स्टार्टिंग में ही बताया था कि भाई कोई भी जो रैखिक समीकरण होती है आपकी, कोई भी अगर दो चर वाले रैखिक समीकरण होता है तो उसके कितने हल निकलेंगे, तो अनंत हल निकलेंगे। तो हम इसमें इतना सॉल्यूशन ना करके सीधे हम क्या लिखेंगे, सीधे इसके अंदर लिखेंगे कि भाई इसका इसके अनंत हल हैं। तो भाई y बराबर पांच एक्स प्लस में दो के अनंत हल है, डन। तो ये आंसर यहां पर कंप्लीट होता है। और वही अगर क्वेश्चन में होता कि भाई y बराबर में पांच होता, बस बस ये एक चर वाला रैखिक समीकरण होता, इसके कितने हल होते हैं, तो याद रखना इसके सिर्फ एक हल होते हैं, ये एक हल है, यानी इसके अलावा y का मान नहीं हो सकता, y बराबर पांच ही होगा। डन, चलो भाई ठीक है। उसके बाद हम आते हैं नेक्स्ट पे। भाई ये तो हमारा क्वेश्चन यहां पर समाप्त होता है और फिर हम आते हैं नेक्स्ट पे। हाँ जी, अगला हमारे पास है यदि समीकरण दो एक्स प्लस में के वाई बराबर में दस के हैं, भाई ये चीजें ठीक है। अब इसमें कहा है ये जो है का ग्राफ एक्स अक्ष पर पांच जीरो पर काटता है, यानी कि बात की जाए कि ऐसे रहे, कोई रेखा मान लो ऐसे ही हो सकती है, मान लो ये रेखा इस तरह से जा रही है जो कि ये काट रही है, यहां पर इसका मान है पांच और जीरो, ठीक है भाई पांच जीरो है। अब इसने ये कहा है कि के का मान ज्ञात कीजिए। अब एक चीज याद रखना भाई, ये बिंदु क्या है, ये बिंदु इसी रेखा पर है ना भाई, ये जो रेखा है वो ये वाली रेखा है, ठीक है, और इसी रेखा पर ये बिंदु है, और हमें पता है किसी भी रेखा पर अगर कोई बिंदु होता है तो वो बिंदु उस रेखा का हल होता है, भाई होगा ही होगा, क्योंकि उस बिंदु वो बिंदु उस रेखा पर लाई कर रहा है, भाई है उस पर, तो भाई उसी का हल होगा। यानी यहां से इस क्वेश्चन के कहने का मतलब ये है कि इस समीकरण का जो हल है वो पांच जीरो है, ठीक है, और उस अनुसार हमें निकालना है के का मान, तो भाई बिल्कुल निकालेंगे। तो यहां पर आएंगे हल में, ठीक है, यहां पर हम समीकरण लिखेंगे दो एक्स प्लस के वाई बराबर में दस के का हल।
क्या है भाई, पांच जीरो है भाई, का हल कितना है, पांच जीरो है। चलो भाई ठीक है, ये आ गया। अब इसी के अनुसार हम k का मान निकालेंगे तो इसको यहां पर रखेंगे तो दो गुने में x की जगह पांच, क्योंकि पहला x होता है दूसरा y होता है, तो भाई यहाँ पांच रखा प्लस k गुने में जीरो रखा क्योंकि ये y था, और बराबर में दस के है। ठीक है, यहाँ पर ये पांच दूनी दस आ रहा है, ये तो जीरो हो गया और ये बच गया दस के। इस दस से ये दस कटा, एक पर दस एकम दस हो गया, यानी एक बराबर के हो गया और के का मान एक आ चुका है। डन। तो भाई के का मान एक आ गया और ये हमने के का मान निकाल लिया और यही चीज हमें ज्ञात करनी थी। तो यहां पर कॉन्सेप्ट ये सीखना था आपको कि अगर आपको कहा जाए कि कोई बिंदु, कोई बिंदु इस रेखा पर है, इसका मतलब वो बिंदु इसका हल होगा, और हल होगा तो हम इस बिंदु को जब इसमें रखेंगे तो वो उस समीकरण को सेटिस्फाई करेगा, करेगा, संतुष्ट करेगा, यानी कि लेफ्ट और राइट बराबर होगा। तो हमने पांच जीरो को इसमें रखा और लेफ्ट राइट बराबर किया तो वहां से के का मान हमें ज्ञात हो गया। डन। चलो भाई ठीक है, उसके बाद हम आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगले क्वेश्चन को देखते हैं, अगला मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कैसा है। चलो हाँ जी, अगले की बात करें तो यहां पर प्रश्न नंबर नौ है। नौ की बात करें तो इसमें लिखा हुआ है समीकरण। समीकरण क्या है, दो एक्स माइनस वाई बराबर में छह है। ठीक है भाई, भाई एक समीकरण है दो एक्स माइनस वाई बराबर छह है, का आलेख खींचना है। भाई इसका आलेख मतलब ग्राफ खींचना है। अब इसमें कहा है एक्स अक्ष के किस बिंदु पर काटता है। भाई आलेख में अच्छा खींचना नहीं है, इसमें बोला है समीकरण ये जो है का आलेख, जो इसका आलेख बनेगा वो एक्स अक्ष को किस बिंदु पर काटेगा। देखो एक्स अक्ष पर अगर कोई भी बिंदु कटता है, कोई भी रेखा अगर एक्स पर कटती है तो उस कंडीशन में एक्स तो कुछ होता है लेकिन वाई जीरो होता है, ये तो हमें पता है। भाई x का मान कुछ होगा लेकिन y कंपलसरी जीरो होगा, क्योंकि इस बिंदु की बात करें तो यहां ये बिंदु जो है वो इस रेखा x अक्ष ना ऊपर है ना नीचे है, उसी पर है, मतलब ये बिंदु क्या होता है जीरो, यानी y का मान जीरो है। भाई y का मान कुछ होता अगर तो कुछ ना कुछ ऊपर चलता या नीचे चलता, लेकिन ये नहीं चला, क्यों? क्योंकि y का मान जीरो था। डन। तो एक चीज याद रखना, दोबारा से बता रहा हूं, कई बार बता भी चुका हूं कि x अक्ष पर अगर कोई बिंदु होता है तो वह बिंदु का y जो निर्देशांक होंगे वो जीरो होगा, तो इसका y निर्देशांक जीरो होगा। डन। चलो ठीक है, तो इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग भाई ये क्या कह रहा है कि भाई ये जो रेखा है वो x अक्ष को किस बिंदु पर काटती है, यानी कि हम बताएंगे कि x अक्ष पर जो बिंदु होगा वो x जीरो होगा, यानी y का मान जीरो होगा। डन। चलो ठीक है, इसके हल पे आते हैं। ठीक है, यहां पर लिखेंगे x अक्ष पर काटने वाला बिंदु, भाई x अक्ष पर काटने वाला बिंदु क्या होगा, तो x जीरो होगा। भाई ये हमेशा यही होता है, x अक्ष पर काटने वाला बिंदु x जीरो होगा। ठीक है, अब यहां पर हो गया, क्या लिखा जाएगा भाई, तब x जीरो समीकरण का हल है। भाई x जीरो है समीकरण का हल है।
ठीक है भाई, x zero जो है वो समीकरण का हल है। अब इस x zero को उठाकर हम इसके अंदर रखेंगे तो भाई x का मान तो x ही रहने दो, मतलब दो एक्स आ गया, ठीक है, माइनस में y है, y का मान जीरो आ गया, बराबर में छः आ गया, और ये आ गया दो एक्स बराबर में छः हो गया, और यहां से x का मान कितना आएगा तो छः बटे दो आएगा, और जिसको मैं काटता हूं दो तिया छः हो जाएगा, और x का मान तीन आ गया। भाई x का मान तीन आ गया। और हमें क्या चाहिए था, तो हमें वह बिंदु चाहिए था जो x अक्ष पर काटता है, तो x का मान तीन आते ही हम लिख सकते हैं क्या कि तब x अक्ष पर बिंदु, x अक्ष पर बिंदु कितना आ रहा है, तो x zero होता है, मतलब तीन है तो तीन जीरो होगा। डन, तो ये आंसर यहां पर कंप्लीट होता है। ओके, तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो और फिर हम आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगले क्वेश्चन को देखते हैं भाई किस टाइप का क्वेश्चन होगा। ओके चलो, हाँ जी, अगले क्वेश्चन की बात करते हैं तो यहां पर हमें देखा प्रश्न नंबर 10 और 10 की बात कर रहा है कि जांचिए, क्या जांच रहा है कि भाई जीरो जीरो किसी आलेख पर स्थित है। भाई कोई आपका आलेख है उस पर जीरो जीरो स्थित है, और जीरो जीरो के बारे में आपको पता ही है भाई जीरो जीरो कहाँ होता है, तो इस मूल बिंदु को जीरो जीरो कहा जाता है। भाई ये मूल बिंदु जो है वो जीरो जीरो है, तो ये हमने लिख दिया, ठीक है। अब क्वेश्चन में कह रहा है कि जांचिए जो जीरो जीरो होता है किसी आलेख पर स्थित y equal to m x plus c या y equal to m x, इन दोनों में किस पर स्थित है, मतलब जीरो जीरो इस रेखा में है कि इस रेखा में है, भाई कौन सी रेखा में जीरो जीरो आएगा। तो यहां पर देखिए क्या होने वाला है, तो मैं इसमें हल पे आता हूं, ठीक है ना, बिंदु जीरो जीरो इसको मैं लिख देता हूं यहां पर जीरो जीरो को y बराबर mx प्लस सी में रखने पर, देखो याद रखना अगर ये बिंदु इस पर आ रहा है तो ये इसको संतुष्ट करेगा, मतलब लेफ्ट और राइट बराबर होगा, ठीक है भाई ये तो होना चाहिए। तो वो चीज हम रख के देखते हैं, इसको इस पर रखेंगे तो x का मान जीरो रखा और y का मान भी जीरो रखा, तो जीरो बराबर में m जीरो प्लस सी, ये जीरो आ रहा है, ये गुना किया तो जीरो आ गया और ये प्लस में सी आ गया। क्या सी जीरो के बराबर है? तो भाई सी तो कुछ भी हो सकता है, जरूरी तो नहीं है जीरो के बराबर हो, तो ये तो हो गया गलत, यहां पर गलत हो गया। अब ये चीज जब गलत हो गई यानी कि हम कह सकते हैं इस पर तो जीरो जीरो नहीं है, ठीक है। अब आते हैं सेकंड वाले पे, तो हम यहां लिखेंगे बिंदु लिखा भाई जीरो जीरो को y equal to m x पर रखने पर, ठीक है भाई, यहां पर रखते हैं तो हमारे पास आ रहा है भाई y equal to m x में x का मान जीरो और y का मान जीरो यहां पर रखते हैं तो y zero और m के साथ जीरो। अब इसमें देखा तो जीरो बराबर में जीरो आ गया, क्योंकि ये गुना होगा तो जीरो ही आएगा और ये बिल्कुल करेक्ट आ रहा है। इसका मतलब हम कह सकते हैं कि भाई y इक्वल टू वाई बराबर mx, y m बराबर mx पर जीरो जीरो स्थित है। डन। तो यही चीज हमें जांचना था, जांचिए कि ये बिंदु किस आलेख पर स्थित है। तो भाई zero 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 y equal to m x पर स्थित है। डन। तो ये आंसर भी यहां पर कंप्लीट होता है, आप इसका भी स्क्रीनशॉट ले सकते हो। फिर हम आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे और देखते हैं भाई अगला मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन किस टाइप का है। चलो भाई, हाँ जी, अगले क्वेश्चन की बात करें तो प्रश्न नंबर 11 है। इसमें दे रखा है समीकरण x प्लस में तीन जो है बराबर में शून्य दे रखा है, का आलेख y अक्ष के किस ओर स्थित है, यानी कि हमें इसमें बताना है भाई इसका हल आ गया x प्लस में तीन बराबर में शून्य, यानी x का मान कितना आएगा तो भाई माइनस तीन आएगा, ये चीज आएगा। अब यहां की बात करें तो ये भाई अक्ष होता है हमारे पास, भाई ये हमारे पास x है, ठीक है, और ये है y, ये आ गया y। अब इसने कहा है क्वेश्चन में कि समीकरण जो ये हमारे पास है ये y अक्ष के किस ओर स्थित है, किस ओर स्थित का मतलब क्या है, तो भाई ये कहाँ होगा, तो पहले तो हम देखते हैं भाई ये होगा कहाँ। तो ये x बराबर माइनस तीन यानी कि कहें भाई एक माइनस का माइनस दो और माइनस तीन हो जाएगा, भाई ये हो गया। इधर एक दो तीन होगा, इधर भाई एक दो तीन होगा, इधर माइनस एक माइनस दो और माइनस तीन होगा। भाई ये हमने बना दिया। क्वेश्चन में कहा है x बराबर माइनस तीन, मतलब कि ये रेखा हमेशा y के समांतर खींची जाएगी क्योंकि इसमें y नहीं है, ठीक है। x बराबर माइनस तीन जो कि यहां पर है, यानी कि हम इसमें कह सकते हैं कि इसकी रेखा कुछ इस तरीके की खींच जाएगी, ये खींच गई है जो कि हमारे पास है क्या, इस समीकरण से बनी है, मतलब x प्लस में तीन बराबर में शून्य से बना हुआ है, ठीक है भाई, इससे बनाइए। अब यहां पर इसने क्वेश्चन में कहा है ये y अक्ष के किस ओर स्थित है, तो किस ओर स्थित है, दाईं ओर या बाईं ओर है, तो भाई बाईं ओर है, भाई लेफ्ट साइड में है, ठीक है। तो ये लेफ्ट साइड में स्थित है, बाईं ओर स्थित है, तो हम इसको लिखेंगे कि भाई x बराबर माइनस तीन, या फिर सीधे हम लिख सकते हैं किस तरीके से, x प्लस तीन बराबर शून्य का आलेख, इसका आलेख जो है वो y अक्ष के बाईं ओर स्थित है। ठीक है भाई, यहां पर हो गया x प्लस तीन बराबर शून्य जो है का आलेख जो है वो y अक्ष के बाईं ओर स्थित है, मतलब लेफ्ट साइड आपको दिख रहा है। डन। तो यही चीज हमें ज्ञात करना था, वो हमने बता दिया है। आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो। फिर हम आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे और देखते हैं भाई अगला मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कौन सा होने वाला है। चलो भाई ठीक, हाँ जी, अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ हमारे पास है प्रश्न नंबर 12 और 12 में हम देख रहे हैं कि भाई एक बिंदु ये है और एक बिंदु ये है, भाई दो बिंदु हो गई। ये दोनों बिंदु रेखा इसके आलेख ग्राफ पर स्थित है, मतलब ये कहना चाह रहा है कि ये दोनों बिंदु इस पर तो स्थित हैं। ठीक है भाई, अब ये कहा है कि ए का मान ज्ञात कीजिए। भाई ये जो ए हमें दिख रहा है इसका मान हमें ज्ञात करना है, तो भाई कैसे ज्ञात होगा? तो यहां पर हमें एक चीज पता है कि ये बिंदु जब इस पे स्थित है और ये बिंदु भी इस पे स्थित है, मतलब ये बिंदु इसको संतुष्ट करेगा ही करेगा, तो बिल्कुल करेगा। तो हम यहां पर हल में आते हैं, ठीक है, और यहां पर लिखेंगे प्रश्न के अनुसार। भाई प्रश्न के अनुसार हम कह सकते हैं ए जो है तीन पांच तथा बी एक चार समीकरण a x plus b y बराबर सात का हल है। भाई प्रश्न कहता है कि ये दोनों बिंदु इस पर स्थित है, इसका मतलब ये दोनों इसके हल भी होंगे। डन। अब इसको जब जब ये इसके हल हैं इसका मतलब इसको संतुष्ट भी करेंगे, तो उस अकॉर्डिंग हम कहते हैं भाई ए के अकॉर्डिंग, भाई ए को रखा तीन और पांच से, इससे हम देख रहे हैं तो भाई एक ठीक है, और x की जगह क्या रखा तो तीन रखा, ठीक है, और y की जगह क्या रखा तो भाई पांच रखा, अब बराबर में सात है, यानी हम देख पा रहे हैं भाई ये आ गया तीन ए प्लस में पांच बी और बराबर में सात, ये तो पहली समीकरण बन गई, ठीक है। और दूसरे की बात करते हैं, जब ये जो ए तो था, ये बी वाला हमारे पास है एक चार से, इसको जब मैं रखता हूं समीकरण के अंदर तो ए की जगह क्या आएगा, ए गुने में एक आएगा, क्योंकि यहां पर x था तो इसकी जगह एक आएगा, और b की जगह b के साथ क्या आएगा, y, y कितना है चार है, और बराबर में कितना है तो सात है, ये आ गया। इसको थोड़ा सा और सही से लिखा जाए तो ये हमारे पास आ रहा है a प्लस में चार बी बराबर में सात आ गया, ठीक है। ये आगे समीकरण दो, हम क्या करते हैं यहां से ए का मान निकालते हैं और उठाकर इसमें रख देते हैं, अपने आप आंसर आएगा, या फिर यहां से बी का मान निकालते हैं और इसमें रख देंगे बी का मान, और हमें ज्ञात करना है तो ए ज्ञात करना है, जब ए ज्ञात करना है तो हम बी का मान निकालेंगे, ठीक है, और उसको रखेंगे तभी ए का मान निकलेगा। तो यहां पर हम क्या करते हैं, चार बी को ये रखा, बराबर में सात माइनस में ए कर दिया, और बी का मान कितना आ गया तो सात माइनस ए बराबर में चार आ गया, ठीक है भाई। अब हम रखेंगे भाई बी का मान जो आ गया उसको समीकरण एक में, तो हम यहां पर रखेंगे भाई बी का मान समीकरण एक में रखने पर, ठीक है भाई, भाई बी के मान को समीकरण एक में रखने पर क्या होने वाला है। तो भाई मैं यहां पर जैसे ही रखा, भाई यहां पर हम देखते हैं बी का मान क्या आया है भाई, सात माइनस ए बटे में चार, उसको यहां पर उठाकर रखेंगे तो हमने रखा भाई तीन ए, चलो ठीक है पांच, और बी की जगह आ रहा है सात माइनस में ए बटे में चार, और बराबर में हमारे पास कितना है तो सात है। भाई ये चीज हो गया। भाई यहां पर हमारे पास हो गया तीन ए प्लस में पांच बी बराबर में सात, तीन ए प्लस में पांच बी बराबर में सात, ये चीज आ चुका है। अब यहां पर हम देखते हैं भाई इसको अंदर गुना करके या फिर इसका एलसीएम लेंगे तो एलसीएम चार आएगा और चार इससे गुना होगा तो चार तीन बारह आए। पांच को अंदर गुना किया तो सात पंचे पैंतीस और पांच एकम पांच, ये आ गया बराबर में सात आ गया, ठीक है। इस चार को उठा के इस साइड गुना करेंगे और बारह में से पांच गया तो कितना बचेगा भाई सात ए, ठीक है, प्लस में पैंतीस और ये चार इस साइड जाएगा तो सात चौक अट्ठाईस आ गया, ठीक है भाई, ये चीज आ गई हमारे पास। अब क्या करते हैं, इस अड़तीस को उठा के इस साइड घटाएंगे तो भाई सात ए तो ठीक है, ये अट्ठाईस माइनस में पैंतीस आएगा, ठीक है भाई, सात चौक अट्ठाईस और इस पैंतीस को उठा के इस साइड गुना भाग माइनस करेंगे तो कितना आ रहा है तो माइनस सात आ रहा है और ये ए आ रहा है और सात है तो सात नीचे भाग में आ जाएगा क्योंकि ए के साथ सात गुना में था तो वो दूसरी साइड भाग में जाएगा। इसको जैसे ही मैंने काटा तो भाई एक पर कट गया और ए का मान कितना आ गया भाई माइनस एक आ चुका है। डन, तो भाई ए का मान माइनस एक आ चुका है। तो एक बार दोबारा समझ लो क्या क्या चीजें हुई है यहाँ पे। तो यहाँ पर क्या है भाई, ए और बी ये दोनों इस रेखा पर स्थित हैं। भाई इसने कहा है क्वेश्चन में यदि बिंदु ए और बी इस आलेख ग्राफ पर स्थित हैं तो ए का मान ज्ञात कीजिए, यानी कि ये जब इस पे स्थित हैं तो ये दोनों बिंदु इसके हल हैं, ठीक है, जो कि हमने यहां पर लिखा ये दोनों बिंदु समीकरण इसका हल है। तो इसमें के बाद हम पहले समीकरण को इसमें रखते हैं तो भाई पहला तीन पांच है उसको उठा के यहां रखा तो तीन है और पांच भी बराबर सात आ गया। दूसरे की बात करें एक चार है तो भाई यहां पर रखा क्या तो भाई इसकी जगह एक आएगा, इसकी जगह चार भी आएगा, बराबर सात आ गया। यहां से बी का मान निकाला भाई, एक उठा के उस साइड भेजेंगे और बी का मान आ गया सात माइनस ए बटे में चार, ठीक है। और इसको उठा के जब मैं यहां रखता हूं इसके अंदर, ठीक है, इस समीकरण एक में, तो तीन ए तो ठीक है, पांच के साथ बी और बी का मान सात माइनस ए बटे चार था वो लिख दिया है, और यहां पर सात पंचे पैंतीस और पांच एकम पांच और ये चार इसके साथ गुना होकर ये आ गया। अब भाई बारह में से पांच गया तो सात बचा, डन, ठीक है, सात आ गया, पैंतीस का पैंतीस है और चार सत्ते अट्ठाईस वो हमने लिख दिया। यहां से पैंतीस को दूसरी साइड और ए का मान हमारे सामने आ गया, कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं है, बड़े इजी तरीके से क्वेश्चन सॉल्व हो गया है। ओके, तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो, ये भी क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है। और फिर हम आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे और अगले क्वेश्चन को देखते हैं भाई अगला मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन किस टाइप का है। चलो हाँ जी, अगले क्वेश्चन की बात करें यहाँ तो हमें प्रश्न नंबर तेरह दे रखा है, बिना आलेख बनाए किस उस बिंदु के निर्देशांक ज्ञात कीजिए जहाँ समीकरण ये का आलेख दोनों अक्ष को काटता है। भाई हमें क्या देखना है, हमें देखना है कि भाई ये जो है वो दोनों अक्ष को काटता है, ऐसे आलेख ऐसे बिंदु बताने हैं भाई, यही है भाई बिना आलेख बनाए, देखिए नहीं हमें आलेख ग्राफ नहीं बनाना, और बिना आलेख बनाए हमें निर्देशांक ज्ञात करना है जहां समीकरण ये जो आलेख को दोनों अक्षों पर काटता है। ठीक है, दोनों अक्षों पर काटने का मतलब क्या है कि भाई इस तरीके से ग्राफ ऐसे काट रहा होगा, एक यहां काट रहा है और एक यहां काट रहा है। ठीक है, तो ये हमें इसके निर्देशांक ज्ञात करने हैं, मतलब इसके निर्देशांक ज्ञात करने हैं और इसके निर्देशांक ज्ञात करने हैं। डन। और एक चीज याद रखना, जब ये x को काटेगा, जब भी x को काटेगा तो यहां पर आएगा भाई x और जीरो आएगा। भाई जब भी x अक्ष को काटते हैं तो x और जीरो आता है, और जब वो y को काटता है तो भाई जीरो और y होता है। भाई ये पॉइंट तो हमें पता है कि भाई जब x को काटेगा तो x zero और y को काटेगा तो जीरो y, ये चीज आएगा। तो इसी को यूज करते हुए हम यहाँ पर वो बिंदु जो है वो ज्ञात कर पाएंगे, क्योंकि हमें पता है ये दोनों बिंदु इसके हल तो होंगे क्योंकि ये दोनों अक्ष को काट तो रहा है। डन। चलो भाई ठीक है, कैसे काटता है तो वो देखते हैं यहाँ पे। तो यहाँ पर आते हैं हल पे। ठीक है, हल की बात करें तो यहां पर हम देखते हैं भाई जब समीकरण x अक्ष को काटता है, भाई जब समीकरण जो है x अक्ष को काटता है तो यहां पर लिख देता हूं तब बिंदु x zero होगा, भाई x zero होगा, जो कि समीकरण का हल होगा, जो समीकरण का हल होगा। ठीक है भाई, तो देखो यहां पर वही बात होगी कि x अक्ष पर अगर कोई भी समीकरण काटता है तो वो बिंदु x zero होगा, और अगर वो x को काट रहा है तो वो इसी रेखा पर है, यानी ये इसका हल भी होगा। तो वही चीज यहां पर लिख दे दिया, हल होगा। तो अब ये हल होगा मतलब इस बिंदु पे ये संतुष्ट भी होगा। तो हम लिखते हैं जब x zero है, ठीक है ना, तो समीकरण में क्या होगा, तो पांच है और x की जगह x ही आएगा और y की जगह दो गुने में जीरो आ जाएगा और बराबर में दस है। यहाँ पर पाँच एक्स बराबर में दस आ गया और यहाँ पर x का मान कितना आ गया, तो दस बटे में पाँच यानी पाँच दूनी दस और x का मान दो आ गया। ठीक है, ये आ गया। अब उस अकॉर्डिंग हम लिख सकते हैं क्या कि भाई तब x अक्ष पर बिंदु जो है एक्स अक्ष पर जो बिंदु है वो आ रही है दो और जीरो। भाई एक्स अक्ष पर बिंदु क्या आ रहा है, दो और जीरो आ रहा है। डन, ठीक है भाई। उसके बाद नेक्स्ट की बात करते हैं भाई, इसी तरीके से क्या भाई, जब समीकरण जब समीकरण y अक्ष को काटता है काटता है तब बिंदु क्या होगा, तब बिंदु ये होगा जीरो और y होगा, जो कि समीकरण का हल होगा। और समीकरण का हल होगा इसका मतलब क्या होगा, तो जीरो वाई इस समीकरण को संतुष्ट करेगा। तो हम यहां पर लिख सकते हैं समीकरण हमारे पास था पांच एक्स, ठीक है, और प्लस में दो वाई और बराबर में दस है। भाई ये है, भाई ये बिंदु इसको संतुष्ट करेगा, यानी x का मान हम जीरो रख सकते हैं और y की जगह y ही रखना होगा। तो मैं यहां पर रख देता हूं, x का मान जीरो रखा, ठीक है, और ये पांच गुने जीरो क्या होगा, तो जीरो ही होगा। तो यहां पर हमने देखा दो वाई बराबर में दस आ गया है और y का मान कितना आ गया, तो दस बटे में दो आ गया है। इसको हमने काट दिया तो पांच पर कट गया और y का मान पांच आ चुका है, ठीक है भाई, y का मान पांच आ चुका है। और इसके बाद हम फाइनली लिख सकते हैं तब y अक्ष पर बिंदु, भाई y अक्ष पर जो बिंदु है वो कितना आएगा, तो भाई जीरो और y होगा, जीरो और पांच होगा। डन। तो भाई y अक्ष पर जो बिंदु है वो जीरो और पांच होगा, जो कि हमने यहां पर लिख दिया है। क्वेश्चन यहां पर समाप्त होता है और फिर हम आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। भाई यहां पर चीजें तो हम बिल्कुल कंप्लीट कर चुके हैं कि हमने शुरू में ही देख लिया कि भाई x अक्ष को काटता है तो x zero होगा, y अक्ष को काटता है तो जीरो वाई होगा। और इन दोनों को जब हमने इस समीकरण में रखा तो यहां से हमें हमें प्रॉपर बिंदु निकल मिल गया है, जो कि हमें ज्ञात करना था दो जीरो और जीरो पांच। डन। तो भाई आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो, जो कि ले चुके होंगे शायद। और फिर हम आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगले क्वेश्चन को देखते हैं भाई, अगला मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कौन सा होने वाला है। चलो हाँ जी, तो अगला हमारे पास है प्रश्न नंबर चौदह। इसमें कह रहा है एक रंगीन कागज का मूल्य एक सफेद कागज के मूल्य के एक तिहाई से सात अधिक है। भाई यहाँ पर फुल स्टेटमेंट से एक समीकरण आपको बनाना है। अब वो कैसे बनाएंगे, तो यहाँ पर देखिए जो जो इसने कहा है उस चीज को गौर करते जाते हैं। तो इसने ये क्या कहा है, एक रंगीन कागज का मूल्य एक सफेद कागज के मूल्य से, मतलब रंगीन कागज का मूल्य अलग होगा, सफेद कागज का मूल्य अलग होगा, भाई दोनों का मूल्य में अंतर होगा। तो हम पहले मान लेते हैं, क्या भाई माना, माना रंगीन कागज का मूल्य, भाई माना रंगीन कागज का जो मूल्य है वो कितना होगा, उसको हमने मान लिया रुपीज एक्स, ठीक है। उसके बाद क्या है भाई, सफेद कागज का, भाई लिखा है यहां पर सफेद, सफेद कागज का मूल्य ये कितना है, तो ये आ गया भाई रुपीज वाई, ठीक है भाई। भाई माना रंगीन कागज का मूल्य एक्स रुपए है, सफेद कागज का मूल्य वाई रुपए, इतनी बात हो गई है। अब क्वेश्चन को पढ़ना शुरू करते हैं भाई। एक रंगीन कागज का मूल्य एक सफेद कागज के मूल्य का एक तिहाई से सात अधिक है, यानी कि मैंने लिखा रंगीन कागज एक्स है और सफेद कागज वाई है, ठीक है। इसने कहा है रंगीन कागज का जो मूल्य है वो सफेद कागज के मूल्य के एक तिहाई, एक तिहाई मतलब एक बटे तीन कर दिया इसको, ठीक है, से सात अधिक है भाई, इसके एक तिहाई से सात अधिक है भाई, ये बात कंफर्म होती है। अब इसने कहा इस कथन को दो चर के रैखिक समीकरण के रूप में व्यक्त कीजिए, और ये रैखिक समीकरण आपके पास आ चुका है। इसको हम यहाँ पर थोड़ा सा ढंग से लिखें तो कैसे लिखा जाएगा, तो भाई यहाँ पर मैं लिख सकता हूँ ये x आ गया, ये y एकम y ही होगा, बट्टे में तीन है और प्लस में सात है, यानी कि मैं अगर इसका एलसीएम लेता हूँ, यानी देखो इसी में इसी में कर देता हूँ, नेक्स्ट स्टेप करने की जरूरत है नहीं भाई, y एकम y है लेकिन नीचे तो तीन है तो तीन एलसीएम आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ तो y आ रहा है और ये तीन इससे गुना होगा तो सात तीन इक्कीस आएगा और ये तीन आ चुका है, इस तीन को x से गुना करेंगे तो ये तीन एक्स आ गया, ठीक है, बराबर में y है प्लस में 21 है, इनको उठा के इधर ले आते हैं तो तीन एक्स माइनस वाई माइनस इक्कीस बराबर शून्य आ गया है। और क्या ये आपको दो चरों वाला रैखिक समीकरण दिख रहा है? क्या ये दिख रहा है? तो भाई बिल्कुल दिख रहा है। तो यहां पर आपको ऐसे स्टेटमेंट जो आपको जो लिखित रूप में क्वेश्चंस मिलते हैं, इसे देख के डरना नहीं है, इसे आपको देख के थोड़ा समझना है कह क्या रहा है भाई, कोई दिक्कत वाली बात थी ही नहीं। इसने बस ये कहा था एक रंगीन कागज का मूल्य जो है एक सफेद कागज के मूल्य के एक तिहाई से सात अधिक है। तो भाई इसी बात को हमने गौर किया और लिखा, भाई रंगीन कागज को एक्स माना, सफेद कागज को वाई, क्योंकि दोनों का मूल्य अलग अलग है, तो भाई एक को एक्स एक को वाई मान रहे हैं। इसने कहा रंगीन कागज का जो मूल्य है वो सफेद कागज के मूल्य का एक तिहाई मतलब एक बटे तीन, तो एक तिहाई का मतलब क्या होता है एक बटे तीन से सात ज्यादा है, मतलब कि उसमें सात जोड़ दिया और इसको जब एलसीएम लेके सॉल्व किया तो ये आंसर आ चुका है, यानी कि हमें दो चर वाला रैखिक समीकरण मिल चुका है। ओके, चलो भाई आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो और फिर हम आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अगले क्वेश्चन को देखते हैं अगला मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कौन सा है। चलो भाई ठीक, हाँ जी, तो अगला हमारा प्रश्न नंबर पंद्रह है और पंद्रह की बात करते हैं। इसमें दे रखा है दो एक्स माइनस वाई बराबर छह है का आलेख किन चतुर्थांश से गुजरता है। चतुर्थांश कौन सा है? तो चतुर्थांश की बात जैसे कि हमने पढ़ा था, पहले भी पढ़ा था हमने, तीसरे चैप्टर में भी पढ़ा था कि भाई यहां पर देखा जाए तो ये x है, ये x डैश है, ये y है और ये y डैश होता है, ठीक है। और ये होता है पहला चतुर्थांश, ये होता है दूसरा, और ये है तीसरा, और ये होता है चौथा। ये चार चतुर्थांश होते हैं हमारे पास, ठीक है। चतुर्थांश मतलब चार हिस्से, तो ये चारों हिस्से आपको दिख गए हैं भाई, पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा हो चुका है, ठीक है। और हमें पता है ये पॉजिटिव होता है, ये पॉजिटिव होता है, तो यहां पर ये दोनों पॉजिटिव वाले साइन होते हैं। इधर की बात करें तो इधर x नेगेटिव है और y पॉजिटिव है, तो भाई एक नेगेटिव और एक पॉजिटिव होगा, भाई x नेगेटिव और y पॉजिटिव। इधर भाई x भी नेगेटिव और y भी नेगेटिव, मतलब दोनों चीजें नेगेटिव होती है। इधर की बात करें तो क्या होगा, x पॉजिटिव है और y नेगेटिव है, यानी ये x पॉजिटिव है और y नेगेटिव है, ये कुछ होता है भाई। ये चीजें थी हमारे पास, डन। अब इसमें क्वेश्चन में कहा गया है कि ये जो समीकरण है किस चतुर्थांश से होकर गुजरता है, तो भाई इसमें पॉजिटिव नेगेटिव को देखते हैं क्या हो, जरूरत पड़ेगी कि नहीं पड़ेगी। फिलहाल हम पहले तो इसको देखते हैं इसका ग्राफ कहाँ बनेगा। तो यहां पर पहले लिखा हल, ठीक है, और लिखा दो एक्स माइनस वाई बराबर में छः आ गया, ठीक है। यहां से क्या करते हैं, y का मान निकाला तो कितना आएगा, इस छः को इधर ले आते हैं और y इधर आ जाएगा, भाई ये आ गया। अब हम x का मान इसमें रखते जाते हैं, y का मान अपने आप आता जाएगा। तो क्या रखें, तो भाई मैंने एक बॉक्स बनाया साइड में, ठीक है, ये बॉक्स बना दिया, x हो गया और y हो गया। अगर मैं x का मान क्या रखूं भाई, जब x का मान हमने रख दिया भाई तीन रख दिया, जब x का मान हमने तीन रख दिया, ठीक है, तो क्या हो जाएगा, दो गुने में तीन माइनस में छः बराबर में y, यानी ये आ रहा है भाई छः माइनस छः जीरो, यानी y जीरो आ रहा है, यानी x को तीन रखा तो y जीरो आ गया। चलो भाई ये बात हो गई है, ओके। अब उसके बाद देखा जाए तो क्या होगा भाई, अगर मैं रखता हूं क्या चीज, तो फिर x का मान क्या करते हैं, तीन की जगह चार रख देते हैं। अब तो भाई अगर मैं जब x का मान हम चार रखते हैं तो उस कंडीशन में दो गुने में चार माइनस में छः बराबर में y आएगा, यानी चार दूनी आठ में छः गया दो बचेगा, दो y आ गया, ठीक है भाई, y का मान दो आ चुका है। तो यहां पर मैंने देखा भाई कि y का मान, सॉरी x का मान जब चार रखा तो y का मान दो आ गया है। अब इसको हम यहां पर रखते हैं ग्राफ में कहां बन सकता है, तो भाई इसमें देखो क्या चीज है भाई, एक दो तीन चार, एक दो तीन चार लिख दिया यहां भाई, एक दो तीन चार माइनस एक माइनस दो माइनस तीन माइनस चार माइनस एक माइनस दो माइनस तीन माइनस चार, डन। चलो ठीक है भाई, कहा है x तीन और y जीरो, यानी x पर तो तीन चले और y पर नहीं चले, मतलब यही बिंदु आ गया। चलो ठीक है, दूसरा x चार और y दो, भाई x पे चार गए और y पे दो गए, भाई ये चीज आ गया हमारे पास, ठीक है, ये चीज हमारे पास आ रहा है। अब भाई ये कहां से जा रहा है, तो इसकी बात की जाए तो ये एक रेखा खींच रही है, ये इस तरह से जाता जाएगा। डन। तो भाई ये इस तरह से देखा जा रहा है कौन से चतुर्थांश से जा रहा है, क्योंकि इस क्वेश्चन में कहा है समीकरण ये का आलेख किन चतुर्थांशों से गुजरता है। तो यहां की बात की जाए तो ये इन दोनों इस पूरे पार्ट से गुजर रहा है, ठीक है भाई यहां तो दो बिंदु है लेकिन इस पार्ट से गुजर रहा है, और इसमें कहा जाए तो ये एक तीन एक चार और तीन तीनों पार्ट में है भाई, तीनों पार्ट में है। तो इसमें बोला है किन चतुर्थांशों से गुजरता है, यानी चतुर्थांशों कहा है, मतलब कौन कौन से चतुर्थांश से होकर गुजर रहा है। तो यहां आप देख पा रहे हो कि इसमें तो प्रॉपर है, इसमें भी है और इसमें भी है, यानी पहला, चौथा और तीसरा, इन तीनों चतुर्थांशों से गुजर रहा है। तो हम यहां पर लिख सकते हैं क्या कि भाई दो एक्स माइनस वाई बराबर छह चतुर्थांश जो आपका है, पहला, तीसरा तथा चौथे से गुजरता है। ठीक है भाई, चतुर्थांश एक, तीन और चार जो है वो ये तीनों जो आपके चतुर्थांश है इससे ही ये समीकरण गुजर रहा है, जो कि हम यहाँ देख भी पा रहे हैं। ओके, तो ये क्वेश्चन भी यहाँ पर समाप्त होता है। ये भी एक आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था जो कि जिसमें हम डिसाइड कर पा रहे हैं कि भाई ये रेखा जो है वो कितने किस किस चतुर्थांशों से गुजर रहा है। तो हमने देख लिया कि ये एक, चार और तीन इन तीनों चतुर्थांश से गुजर रहा है, सिर्फ ये दूसरे चतुर्थांश में नहीं स्थित है। डन, चलो ठीक है, आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो। फिर हम आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे और अगले क्वेश्चन को देखते हैं भाई अगला मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कौन सा है। चलो भाई ठीक है, हाँ जी, अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। तो यहां दिया हुआ है उन समीकरण को ज्ञात कीजिए जहां समीकरण का आलेख ऐसी रेखा पर मिलते हैं जो x अक्ष के समांतर हो, मूल बिंदु से तीन इकाई धनात्मक y अक्ष की ओर हो। दूसरा क्या रखा है, y अक्ष के समांतर हो, मूल बिंदु के बाईं और दो इकाई दूर हो। भाई इन दोनों के क्या कर रहे हैं, उनके समीकरण ज्ञात कीजिए। भाई समीकरण ज्ञात कीजिए जहां समीकरण का आलेख इस तरह से खींचा गया है। तो भाई यहां पर जब मैं ग्राफ बनाता हूं एक ऐसा, भाई ये बना दिया हमने, इसमें हम देख पा रहे हैं भाई एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, भाई ये चीज आ गया, माइनस एक, माइनस दो, माइनस तीन, माइनस चार। यहां देखा भाई माइनस एक, माइनस दो, माइनस तीन और माइनस चार, भाई ये चीज हो गया हमारे पास। ओके, इसमें कहा है भाई पहला पार्ट क्या x अक्ष के समांतर होना चाहिए। भाई x के समांतर यानी इस x के, ये जो x हमारे पास है ये x है, इस x के समांतर होना चाहिए, ये हमारा y है, ठीक है भाई, क्वेश्चन में कहा है एक्स के समांतर होना चाहिए और मूल बिंदु से तीन इकाई धनात्मक वाई अक्ष पर, धनात्मक बोले तो पॉजिटिव यानी ऊपर की तरफ, और कितना तीन यानी तीन, इस बिंदु से होकर गुजरना चाहिए और एक्स के समांतर होना चाहिए, यानी रेखा कुछ ऐसी खींची जा सकती है भाई, ऐसे खींची जा सकती है। तो ये रेखा हमारे पास आ गई है। ठीक है, इसको मैं दूसरे कलर से खींचता हूं क्योंकि इससे फिर आपको थोड़ा सा अच्छा समझ में आएगा। तो यहां पर मैंने लिखा भाई इस तरह से, ठीक है भाई, ये हमने खींच दिया। भाई पहले पार्ट में कह रहा है कि ऐसी रेखा खींचनी है जो x के समांतर हो और साथ में तीन इकाई पॉजिटिव धनात्मक ऊपर की तरफ हो जो कि y अक्ष पर, x पर काट रही हो। तो ये हमने देख लिया। अब हमें बताना है इसका समीकरण क्या है। तो आपको जैसा कि मैंने बताया था, अगर x के समांतर कोई रेखा खींची गई है, क्या चीज, x के समांतर कोई रेखा खींची गई है तो उसमें x नहीं होगा और y कितना होगा, तो y आपका सिर्फ तीन होगा जो यहां पर काट रहा है। तो ये आपका समीकरण हो गया, यानी कि मैं कह सकता हूं फर्स्ट पार्ट का आंसर है y बराबर में तीन। डन, चलो भाई ठीक है। सेकंड पार्ट की बात करते हैं तो इसने कहा है y अक्ष के समांतर, यानी इस y के समांतर होना चाहिए और साथ में मूल बिंदु के बाईं, बाईं मतलब भाई ये लेफ्ट साइड में जाएगा, बाईं और दो इकाई दूर है भाई, बाईं और दो इकाई मतलब यहां पर है भाई, ये बाईं और दो इकाई यही है, ठीक है, और यहां से गुजर रहा है और y के समांतर है, मतलब मैं कुछ ऐसा बना सकता हूं भाई, ये बना दिया। अब इस रेखा की समीकरण क्या होगी, तो ये है y के समांतर, यानी इसमें y नहीं होगा, क्या होगा तो सिर्फ x होगा, तो हम लिखेंगे x बराबर में माइनस टू, ठीक है। तो यानी इसमें यहां पर सेकंड पार्ट का आंसर लिखा हमने x बराबर में माइनस टू, ये हमारा सेकंड का आंसर हो गया। यहां से हम बिल्कुल सीख चुके हैं कि भाई x अक्ष जो होता है उसके समांतर अगर कोई रेखा खींची जाए, अगर y के समांतर है तो उसमें y नहीं होगा और x का मान वही होगा जहां पर x को काटा जा रहा है। अगर कोई अक्ष जो है x के समांतर होता है, ठीक है, तो उसमें x नहीं होगा और y बराबर में वही होगा जो y को काट रहा होगा। डन। तो ये दोनों समीकरण हम ज्ञात कर पा रहे हैं और ये क्वेश्चन भी यहां पर समाप्त होता है। और इसी क्वेश्चन के साथ आज का सेशन भी समाप्त होता है। और आज हमने पूरे चैप्टर को बिल्कुल बारीकियों से कंप्लीट कर दिया है, यानी जिसने भी इसको आखिरी तक देख लिया उसको अब कुछ देखने की जरूरत नहीं है। अब सारे कॉन्सेप्ट बिल्कुल बारीकियों से समझ में आ गए होंगे और हर चीज को बिल्कुल बारीकियों से वो समझ पा रहा होगा। और क्वेश्चन चाहे अब जितने भी घुमा के दे दिए जाएं, हर चीज वो बेस्ट तरीके से कर देगा और नंबर आधा नहीं कटेगा, है ना, आधा भी नहीं कटेगा। यानी कि हमें चाहिए पूरे नंबर, यानी हमें सब कुछ पढ़ना होगा। तो हमने हर चीज बिल्कुल बेहतरीन तरीके से यहाँ पर आपको करवा दी है। ओके, तो भाई इस चीज, इस सेशन को आप अपने फ्रेंड सर्कल में भी शेयर जरूर कर देना, जिससे भाई उनको भी इसका फायदा मिल पाए, क्योंकि ये सेशन बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, कहते हैं ना, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। बस एक बार आपने इसको पढ़ लिया, उसके बाद आपका हाथ कोई नहीं पकड़ने वाला। डन, चलो भाई ठीक है। इसके बाद हम फाइनली बताना चाहते हैं कि भाई मैग्नेट ब्रेन के बारे में। तो मैग्नेट ब्रेन एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो आपको प्रोवाइड करता है केजी से लेकर ट्वेल्थ क्लास तक के सभी विषयों के कंप्लीट Video Course, और वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। और भाई आप लोगों की सुविधाओं के लिए मैग्नेट ब्रेन ने लॉन्च किया है मैग्नेट ब्रेन की वेबसाइट, जो कि है W W W dot magnet डॉट कॉम। और भाई इस वेबसाइट की क्या खास बात है भाई, आप लोगों की सुविधाओं के लिए क्या है, तो यहाँ पे बताया जाए भाई आप लोगों की सुविधाओं के आधार पर, तो यहाँ पर आपको पूरा कोर्स बिल्कुल अरेंज फॉर्म में, बिल्कुल सिस्टमेटिक तरीके से मिलता है। और वो कैसे, तो यहाँ देखिए भाई, यहाँ पे आप देख सकते हो भाई इंग्लिश मीडियम सेक्शन अलग है, हिंदी मीडियम अलग है, एनटीएससी ओलंपियाड और इसी तरह से और भी बहुत से सेक्शन अवेलेबल हैं। यानी यहां पर अब जब बहुत से सेक्शंस अवेलेबल हैं तो आपको कोई भी कोर्स स्टडी करना है तो उस कोर्स पर क्लिक कीजिए और वो पूरा कोर्स आपके सामने, यानी अब आपको कोई भी वीडियोस कहीं ढूंढने की जरूरत नहीं पड़ेगी। डन, चलो ठीक है। अब इसमें क्या चीज है भाई, ये कैसे पढ़ा जाए, कैसे क्या किया जाए, तो इसमें करना ये है कि जैसे कि आप लोग हिंदी मीडियम है तो आप हिंदी पर क्लिक करोगे, आप हो कक्षा नौवीं में तो नौवीं पर क्लिक करोगे, और जैसे ही कक्षा नौवीं पर क्लिक करोगे कक्षा नौवीं के सभी टीचर्स आपके सामने विजुअल हो जाएंगे। अब आपको किसी भी विषय में कोई भी दिक्कत होती है तो उस विषय के टीचर के सामने वॉच नाउ लिखा हुआ है, वॉच नाउ पे क्लिक कीजिए और पूरा कंप्लीट कोर्स आपके सामने। फॉर एग्जाम्पल जैसे कि मान लो कि भाई गणित विषय का आ, मैं गणित विषय का पूरा कोर्स स्टडी करना है, तो भाई मेरे सामने यहाँ वॉच नाउ पे क्लिक करोगे और क्लिक करते ही आपको मिलता है कुछ इस तरह का इंटरफेस, जिसमें आप देखोगे पाठ्यक्रम परिचय, संख्या पद्धति और उसके बाद और भी बहुत से चैप्टर्स अवेलेबल हैं। अब यहां पर है क्या इन चैप्टर्स में, तो कोई भी चैप्टर को क्लिक करते हो, मान लो आपने संख्या पद्धति को ही क्लिक किया, तो जैसे इसको क्लिक करोगे इसमें एक वीडियो की पूरी लिस्ट खुल जाएगी और लिस्ट में आपको मिलता क्या है, तो सबसे पहले मिलता है उस पूरे चैप्टर का कॉन्सेप्ट वीडियो। भाई कॉन्सेप्ट है क्या, उस चैप्टर में कौन कौन से मेन मेन पॉइंट है, हर चीज को बिल्कुल बेहतरीन तरीके से समझाया गया है। उसके बाद क्या चीज है भाई, उसके बाद मिलता है पूरे एनसीईआरटी का सॉल्यूशन, जिसमें उसके उदाहरण हो गए, उसके प्रश्नावली हो गए, उसके परिमेय है तो परिमेय को भी बहुत अच्छी तरह समझाया गया, ठीक है। उसके बाद आपको मिलते हैं एमसीक्यूज की पूरी सीरीज, जो कि आपको पता है आजकल बहुविकल्पीय प्रश्न आने लगे हैं, तो बहुविकल्पीय प्रश्न के भी पूरी सीरीज आपको मिलती है। उसके बाद आपको मिलता है मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की पूरी सीरीज। उसके बाद मिलता है आपको चैप्टर का वन शॉट रिवीजन, और उसके बाद बहुत कुछ मिलने वाला है। यानी अब आपको कहीं बाहर जाने की जरूरत नहीं, कोई भी वीडियो कोर्स परचेज करने की जरूरत नहीं, हर चीज बिल्कुल बेस्ट क्वालिटी में हम आपको प्रोवाइड करवा रहे हैं। तो भाई आप इसका फायदा उठाइए। तो करना बस यही है, आपको जस्ट यहां पर किसी भी चैप्टर पर क्लिक करना है, जो भी वीडियो की लिस्ट खुलेगी उसमें जो भी वीडियो आपको देखनी है उस वीडियो पर क्लिक कीजिए और क्लिक करते इस तरह से वीडियो प्ले हो जाएगी और आप इसका फायदा उठा पाओगे। डन, चलो भाई ठीक है। उसके बाद मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ भाई मैग्नेट ब्रेन के हिंदी मीडियम चैनल पे छठी से बारहवीं कक्षा तक के सभी वीडियो कोर्स यहाँ पर अवेलेबल है। तो इनको आप अपने फ्रेंड सर्कल में, रिलेटिव में या फिर आपके कोई भी जान पहचान में जो इन कक्षाओं में पढ़ते हैं उनको ये चीज़ें सजेस्ट कीजिए, जिससे भाई उनको भी इसका फायदा मिल पाए। ओके, तो इसी के साथ कहना चाहता हूँ अगर वीडियो आपको अच्छी लगती है तो इसको लाइक कीजिए, न्यू है तो सब्सक्राइब कीजिए और शेयर तो आप करते ही रहिए। Okay bye, thank you.